Hey everyone, this is Chandni Nani and I welcome you all to Magnet Brains Hindi, एक ऐसा चैनल जहां आपको मिलती है स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। साथ ही साथ अगर आप डिफरेंट कोर्सेज जैसे कि Spoken English course, अगर आप अपनी इंग्लिश जो है वो सुधारना चाहते हैं, आपको लगता है कि मुझे इंग्लिश एज अ लैंग्वेज बहुत अच्छी लगती है बट मैं थोड़ा कॉन्फिडेंस you know नहीं गेन कर पा रहा हूँ और मुझे कॉन्फिडेंट बनना है इंग्लिश में, तो डेफिनेटली आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा कोर्स है, वो है Spoken English course. साथ ही साथ अगर आप एन टी एस सी ओलंपियाड जैसे वीडियोस देखेंगे तो आपका जो ज्ञान है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक से रिलेटेड, तो डेफिनेटली आप एन टी एस सी और ओलंपियाड के वीडियोस भी देख सकते हो। इन एडिशन टू दिस, आप जिस भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए एक you know dream बना के बैठे हो, एक गोल बना के बैठे हो कि मैं I I T J E crack करूंगा, मैं नीट क्रैक करूंगा, मुझे S S C bank competitive exams, R R B या यू पी एस सी ये सब क्रैक करने हैं और मैं इसकी पढ़ाई डेफिनेटली स्टार्ट कर दूंगा, तो स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि पूरे कोर्सेज जो हैं वो मैग्नेट ब्रेन्स पे अवेलेबल हैं और ये सारे वीडियोस अगेन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। आपको कोई पेमेंट, कोई सब्सक्रिप्शन, ये सब चीज़ों में पड़ना ही नहीं है। आपको क्या करना है, सीधे जाना है और वीडियोस देखना है। तो अगर आप चाहते हो कि 24/7 आप अपने घर पे बैठ के जब चाहें तब अपनी पढ़ाई कर सकें, वो भी बिल्कुल बेस्ट कंटेंट के साथ, तो प्लीज़ आप मैग्नेट ब्रेन्स की वेबसाइट ज़रूर विजिट कीजिए। अब कैसे विजिट करते हैं वेबसाइट, कैसे करते हैं वीडियोस को एक्सेस, सब बताऊंगी इन डिटेल, बट इस वीडियो के अंत में फिलहाल के लिए बात कर सकते हैं आज के टॉपिक की। तो आप सब जानते हैं कि हमने चैप्टर नंबर 7 को अभी फिलहाल ही खत्म किया है, जहां हमने द ट्रीज पोएम को बहुत अच्छे से पढ़ा, राइट। तो हमने चैप्टर बहुत बड़ा था वो चैप्टर 7, तो हम बहुत देर से वो पढ़े जा रहे थे, बट अब हम स्टार्ट करेंगे एक नया पार्ट, एक नया चैप्टर जो होने वाला है चैप्टर नंबर 8। ये जो चैप्टर है इसका टाइटल है Mijbil the Otter और इसका हम पार्ट 1 देखेंगे। अब देखो कंफ्यूज नहीं हो रहा है पार्ट 1 से। Mijbil the Otter में आपको 4 सेक्शंस दिए हुए हैं, ठीक है, ऐसे करके ना सेक्शंस दिए हुए हैं आपको, तो कंफ्यूज नहीं होना है कि क्या सिर्फ इतना ही पढ़ेंगे आज के वीडियो में, नहीं। पार्ट 1 में हम कवर करेंगे the first like part of the story, like in the sense कि पहले क्या हुआ, ठीक है ना, मतलब एक जर्नी जो है वो स्टार्टिंग की वो हम पढ़ने वाले हैं, तो उसमें हम ये दोनों पार्ट्स को डिस्कस करेंगे। तो आज के वीडियो में आपकी बुक में दिए हुए पहले और सेकंड हिस्से को हम इस वीडियो में पढ़ेंगे, जैसे हमने कंप्लीट चैप्टर रिवीजन में पढ़ा हुआ है, और जो तीसरा और चौथा पार्ट है उसे हम कंटिन्यू करेंगे अगले वीडियो में, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको अभी दोनों पार्ट्स को अच्छे से क्लियरली समझ जाना है, पहले और दूसरे को, जो पार्ट 1 के अंतर्गत है, यानी ये वीडियो का पार्ट 1 है, चैप्टर का पार्ट 1 नहीं, वीडियो का पार्ट 1 है, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्लियर हो गई आपको। तो देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे मिजबिल, जो कि एक ऑटर है। ऑटर क्या है? ऐसा कुछ दिखने वाला जानवर। कई लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है क्या ये सील है, क्या ये नेवला है, तो कई कंफ्यूजन होते हैं और चैप्टर में भी ये बात की जाएगी, बट एक्चुअली ये एक ऑटर है जिसे हिंदी में उदबिलाव कहा जाता है।
अब ऑटर के बारे में हम एक रियल कहानी पढ़ेंगे जो कि हमारे ऑथर मैक्सवेल जो हैं वो हमसे शेयर करेंगे। तो जो मैक्सवेल हैं वो जाने जाते हैं कि उनके पास एक पेट था ऑटर, जिसे उन्होंने पाला है, और उससे रिलेटेड वो कई चीज़ें आपसे शेयर करेंगे, जिसको पढ़ने के बाद लाइक जब हम दूसरा वीडियो भी देख लेंगे आपको समझ आएगा कि एक इंसान और एक जानवर के बीच का ये जो प्यारा सा बॉन्ड है वो कितना ब्यूटीफुल है, कितना खूबसूरत है, और वही हम पढ़ने वाले हैं। सेम चीज़ आपके घर में भी आपने देखी होगी अगर आपके पास कोई पेट है तो। जो भी डॉग लवर्स हैं, कैट्स लवर्स हैं, और आपको लगता है आपके घर में ना किसी ने एक डॉगी को रखा है, पाला है, या किसी ने एक बिल्ली को पाला है, तो बहुत ही ज़्यादा एक अटैचमेंट हो जाती है, राइट। फिर हम ना बहुत ऐसे ट्रीट करते हैं उसको एज अ फैमिली मेम्बर, और वही चीज़ आपको यहाँ ऑटर के केस में दिखेगी। बट होता क्या है ना, अक्सर लोग सिर्फ इसलिए जानवर पाल लेते हैं क्योंकि उनको लगता है ओ ये तो कितना क्यूट है, इसको तो घर पर रखना पड़ेगा, बट ये गलत बात है, ठीक है। क्योंकि आपको जब तक पूरी कहानी नहीं पता कि कैसे एक जानवर का ध्यान रखा जाता है। अगर फॉर, फॉर इंस्टेंस अगर हम मान लिया आपने एक डॉगी रखा है अपने घर पे, क्यूट सा पपी पाला या फिर, तो आप सिर्फ उसको क्यूट क्यूट करके नहीं पाल सकते हो, राइट। आपको पूरा ध्यान देना पड़ेगा उसकी क्लीनिंग का, उसकी ग्रूमिंग का, उसके वैक्सीनेशंस का, देन उसके डॉक्टर के रूटीन चेकअप्स का, उसके खाने का, उसके टाइम टेबल का, वॉक पे ले जाने का, उसका जो भी डेली का एक्टिविटी है उसका, राइट। तो आपको सारी चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेंगी, जैसे कि एक छोटे ह्यूमन बेबी का रखा जाता है। तो उसी पे बेस्ड आपको कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें दी गई हैं। वैसे वो ना आपके एग्जाम में आएगा नहीं, बट क्योंकि मुझे लगता है कि मैक्सिमम लोग पेट रखते हैं घर पे, तो उनको पता होना चाहिए, उनकी आंखें खुल जानी चाहिए कि अगर ध्यान नहीं दे रहे हो अपने पेट पे तो इस तरीके से चीज़ों को फॉलो करो। फिर हम इस कहानी के आगे बढ़ने वाले हैं, लाइक जो मेन पैराग्राफ है उस पर फिर हम धीरे से आएंगे। क्लियर? ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं विथ अ लॉट, यू नो छोटा मोटा नहीं, बहुत ही बड़ा सा introduction. So let's read it and find out कि एग्जैक्टली ये चैप्टर किस बारे में बात कर रहा है, ऑल्सो क्या क्या चीज़ें हैं जो एक पेट ओनर को ध्यान में रखना चाहिए। तो सबसे पहले दिया है before you read, Mijbil the Otter is written by Gavin Maxwell. सबसे पहले ये जो चैप्टर है वो किसने लिखा है, गेविन मैक्सवेल पे। कृपया करके इस क्यूट से, अ, पपी की तरफ बस मत देखते रहो, यहाँ पर ध्यान लगाओ अपना, ठीक है। I know it's very cute और डिस्ट्रैक्ट कर रहा है वो आपको, बट कोशिश करो कि यहाँ पे ध्यान दो और इस चीज़ को पढ़ो, ठीक है। तो ये जो चैप्टर है वो किसने लिखा है, गेविन मैक्सवेल ने, अ, जो कि एक अपना ही इंसिडेंट बता रहे हैं related to otter. Gavin Maxwell lives in a cottage in Camusfearna in the West Highlands in Scotland. कहाँ रहते हैं वो, वो बताया गया है। तो गेविन मैक्सवेल जो हैं वो एक कॉटेज में रहते हैं। कॉटेज ना एक अलग तरीके का बंगला टाइप का बना रहता है, छोटा सा घर होता है बट बंगले टाइप का लुक होता है, बट छोटा बंगला होता है, ठीक है, उसे कॉटेज कहते हैं। और ये जहाँ रहते हैं उस जगह का नाम है कैमसफियर्ना, जो कि वेस्ट हाईलैंड्स स्कॉटलैंड में पड़ता है, ठीक है।
When his dog Johnny died, तो मैक्सवेल का एक पेट था जो कि एक डॉग था और उसका नाम था जॉनी, ठीक है। तो उनके डॉग की अनफॉर्चुनेटली डेथ हो जाती है और अगर कोई पेट लवर है जिसने कभी भी किसी पेट को खोया है तो वो बहुत दुखदाई होता है, किसी को भी खोना बहुत दुखदाई होता है और पेट के साथ भी एक अलग ही बॉन्ड फॉर्म्ड हो जाता है, राइट। तो वही चीज़ यहाँ पे हुई है कि जब से उन्होंने अपने डॉग जॉनी को खोया है, Maxwell was too sad to think of keeping a dog again. वो इतने दुखी हो गए थे कि उनको लग रहा था कि अगर मैंने एक और बार दूसरे डॉग को पाला तो वो नहीं कर पाएंगे वो सारी चीज़ें मैनेज, क्योंकि उनको ना सिर्फ फिर अपने जॉनी की याद आएगी, जो जॉनी उनका डॉग था, ठीक है। तो वो बहुत बहुत दुखी हो गए थे और इसीलिए उन्होंने एक और बार एक डॉग को पालना सही नहीं समझा। But life without a pet was lonely. But कई लोग हैं, आपने देखा होगा कि कई ऐसे लोग होते हैं जो फैमिली से दूर रहते हैं या शायद उनकी फैमिली में ज़्यादा कोई होता नहीं है, तो वो पेट को पालते हैं ताकि उनके घर में ना कोई हो, लाइक ऐसे अकेले अकेले ना रहे वो। और ऐसे कई केसेस हैं, ठीक है, फॉरेन कंट्रीज में तो बहुत केसेस आपको दिख जाएंगे ऐसे। तो यहाँ पर ये जो ऑथर है उनको लग रहा था कि बिना पेट के रहना बहुत ही अकेलेपन जैसा हो जाएगा और पेट तो चाहिए बट डॉग नहीं पाल सकते वो। तो फिर उन्होंने क्या सोचा, Read what happened then in Maxwell's own words. और अब हम पढ़ेंगे गेविन मैक्सवेल के शब्दों में ही कि एग्जैक्टली क्या हुआ। तो वो हमें पूरी कहानी बताएंगे कि क्या हुआ, कैसे उन्होंने नेक्स्ट जो पेट है वो पाला और क्या चीज़ें हैं। बट पहले इसको हिंदी में पढ़ लेते हैं, ठीक है। Mijbil the Otter Gavin Maxwell द्वारा लिखा गया है। तो आपको ये नाम पता है, ध्यान क्यों रखने में इजी हो जाएगा, बिकॉज हम इनका नाम बार बार पढ़ेंगे, हम मैक्सवेल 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 बहुत बार पढ़ने वाले हैं, ठीक है। गेविन मैक्सवेल स्कॉटलैंड के वेस्ट हाईलैंड्स में कैमसफियरना में एक छोटे मकान में रहते हैं। कैमसफियरना, ठीक है, छोटा मकान बोला है मैंने, मैंने ये नहीं बोला कि वो बंगले में रहते, बंगले जैसा लुक होता है, एक छोटा सा झोपड़ी टाइप का भी बोल सकते हो, बट इतना भी नहीं कि जो यू नो आपके दिमाग में आ जाए झोपड़ी सोचने से। छोटे से घर में रहते हैं, बस इतना दिमाग में रख लो, ठीक है। कैमसफियरना जगह का नाम ध्यान रखना है बिकॉज इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन भी आएगा आपको NCERT में, ठीक है। जब उनके डॉग जॉनी की मौत हो गई, मैक्सवेल फिर से एक डॉग रखने के बारे में सोचकर बहुत दुखी हुए, लेकिन पालतू जानवर के बिना उनका जीवन अकेला था। मैक्सवेल के ही शब्दों में पढ़िए फिर क्या हुआ। तो उनको बहुत अकेला फील हो रहा था, अकेलापन महसूस हो रहा था जब उनके पास कोई पेट नहीं था। तो फिर उन्होंने कुछ तो सोचा, कुछ तो विचार विमर्श किया और उसी के बारे में हम पढ़ेंगे। बट फिलहाल के लिए पहले वो एक एक्टिविटी पढ़ लेते हैं, एक इन्फॉर्मेशन पढ़ लेते हैं जो बहुत बहुत ज़रूरी है, ठीक है। एक्टिविटी कहती है, do you have a pet? क्या आपके पास कोई पालतू जानवर है? If you do, you perhaps know what a pet is, is serious responsibility. अगर आपके पास पेट है तो आपको ये पता होना चाहिए कि पेट रखना, उसका यू नो पालन पोषण करना कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी सीरियस रिस्पॉन्सिबिलिटी है, राइट। सपोज अगर मैं बोलूँ आपको कि मैं एक ह्यूमन बेबी जो है वो आपके यहाँ पर दस पंद्रह दिन के लिए छोड़कर जाऊंगी, आपको ध्यान रखना है उसका, आपको पता है कितनी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, राइट। आपको उसके खाने का, ग्रूमिंग का, टाइम से यू नो एक्टिविटीज़ का, उसके साथ खेलने का, सब ध्यान रखना पड़ता है। वही सेम चीज़ एक पेट के केस में होती है, राइट। तो ये बहुत बड़ी सीरियस रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Read in the box below what the SPCA, क्या है SPCA, The Society for the Prevention of Cruelty to Animals. ये एक सोसाइटी है जो कि जानवरों के प्रति जो लोग बहुत बेरहमी से बहुत ही गलत व्यवहार करते हैं ना, क्रूअल होते हैं, कठोर होते हैं, क्रूर होते हैं, उनके प्रति ये एक्शंस लेते हैं, ठीक है। तो ये प्रिवेंट करते हैं कि वो क्रूअलिटी फेस ना करनी पड़े जानवरों को, क्लियर। तो ये जो सोसाइटी है दैट इज SPCA, उनका कुछ कहना है वो हम पढ़ेंगे अभी। Has to say about how to care for a pet, कि एक पालतू जानवर का कैसे ध्यान रखा जाता है वो आपको अच्छे से बताने वाले हैं, ठीक है। चलिए इसी को हिंदी में पढ़ते हैं। क्या आपके पास एक पालतू जानवर है? यदि है तो आप शायद जानते हैं कि एक पालतू जानवर एक गंभीर जिम्मेदारी है। नीचे दिए गए बॉक्स में पढ़ें कि SPCA यानी कि Society for the Prevention of Cruelty to Animals का पालतू जानवरों की देखभाल के बारे में क्या कहना है। तो बहुत ही प्यारा सा एक बॉक्स है, मुझे लगता है कि जो पेट ओनर्स हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा एक डिस्क्रिप्टिव सा पैराग्राफ है, तो डेफिनेटली इसको ध्यान से सुनना है। भले आपके घर में पेट है या नहीं है, क्या पता फ्यूचर में आप किसी पेट को ओन करें, तो कैसे ध्यान रखना है वो अभी से सीख लो, क्लियर। चलिए पढ़ते हैं इस पूरे बॉक्स को। Owning a pet is a lifetime of commitment, up to 10 years or more if you own a dog or a cat. एक पालतू जानवर रखना घर पे, ये आपके लिए ना बहुत लंबे समय का कमिटमेंट हो जाता है। अगर आप एक डॉग को या आप एक कैट को एज अ पालतू जानवर रखते हो तो आप कम से कम मान लीजिए कि 10 साल तक तो आपको उसका ध्यान रखना ही पड़ेगा। इन्वॉल्विंग कंसिडरेबल रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो सिर्फ ध्यान नहीं रखना होता, उसके साथ प्यार से खेलना नहीं होता, ऐसे नहीं करना होता मतलब क्यूटू ऐसे करना की जरूरत नहीं होती सिर्फ, बल्कि इसके अलावा आपके पास बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं जो आपको फॉलो करनी पड़ती हैं। The decision to acquire one, therefore, should not be made by the whole, should be made by the whole family. और इसीलिए एक पालतू जानवर रखने का डिसीजन पूरे परिवार का होना चाहिए। जैसे कि अगर आपने कभी नोटिस किया हो, कई बार ऐसा होता है जब हम छोटे होते हैं ना, तो हम अपने पेरेंट्स को जब भी बोलते हैं मम्मा मैं पपी घर ले आऊँ क्या, मम्मा मुझे किटन को घर लेकर आना है, तो मम्मा कहती है बेटा तुम ही ध्यान रखना, फिर मैं तो ध्यान नहीं रख पाऊंगी, राइट। और उस चक्कर में फिर क्या होता है कि नहीं रख पाते हम एक पालतू जानवर को घर पे, क्योंकि डेफिनेटली मम्मा सही है कि उसका ध्यान रखना पड़ेगा, आप ऐसे ही नहीं उसको छोड़ सकते हो, आपको हर एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है, उसे टाइम देना पड़ता है। इसीलिए जब भी, भी कोई भी किसी पेट को रखने का विचार ला रहा है दिमाग में, तो उसे पूरे परिवार की जो सहमति है वो लेनी चाहिए। Without full agreement by everyone, the pet could end up unwanted. क्योंकि क्या होगा ना, अगर पूरा परिवार सहमति नहीं देगा तो हो सकता है वो जानवर अनवांटेड यू नो फील करे, या फिर वो जब आ तो जाएगा जानवर घर में, बट आप उसका इतना ध्यान नहीं रख पाओगे, या सिर्फ आप रखोगे बाकी नहीं रख पाएंगे, ये बिल्कुल भी यू नो ऐसे कुछ बन जाएगा जो अनवांटेड है, जो कोई नहीं चाहता। Puppies and kittens are so adorable, it is easy to understand why adults and children alike would be attracted to them. भाई जब आप एक छोटे से पपी को देखते हो, जैसे अभी हमने एक इमेज देखी, या आप कभी किटन को देखो, बिल्ली के बच्चे को देखो, oh my god they are so cute, वो इतने अडोरेबल होते हैं ना कि ऑटोमेटिकली कोई बड़ा हो या कोई बच्चा हो, एक जैसा उनका रिएक्शन होता है कि वो बहुत ज़्यादा आकर्षित हो जाते हैं और उन्हें बहुत प्यारे लगते हैं वो क्यूट से पपीज एंड क्यूट सी किटन्स, राइट।
बट क्या सिर्फ इतना ही चाहिए होता है किसी को पालने के लिए? नहीं। तो वही चीज़ वो क्लियर कर रहे हैं, just because you find a animal cute, आप वो रीजन सिर्फ नहीं फॉलो कर सकते हो एक पेट को ओन करने के लिए। डन। चलिए वर्ड्स देख लीजिए, एक्वायर और alike. Acquire means to own, ठीक है, किसी को रखना, सो रखना या अर्जित करना। अलाइक मतलब एक जैसा, इन द सेम वे यानी समान रूप से। डन। चलिए इसी को हिंदी में पढ़ते हैं। एक पालतू जानवर का मालिक होना जीवन भर की प्रतिबद्धता है। यदि आप डॉग या बिल्ली के मालिक हैं तो 10 साल या उससे अधिक तक, जिसमें काफी जिम्मेदारी शामिल है। मैंने आपको बता दिया भैया बहुत जिम्मेदारियां शामिल हैं, इसीलिए एक का अधिग्रहण करने से पहले या उसका निर्णय जो है वो पूरे परिवार द्वारा लिया जाना चाहिए। सभी के द्वारा पूर्ण सहमति के बिना पालतू अवांछित समाप्त हो सकता है, यानी कि you know बिल्कुल तरीके से अनवांटेड हो सकता है कि नहीं चाहिए ये, ठीक है। डॉग का बच्चा और बिल्ली के बच्चे इतने प्यारे होते हैं, यह समझना आसान है कि वयस्क और बच्चे यानी अडल्ट्स और बच्चे समान रूप से उनकी ओर आकर्षित क्यों होंगे। लाइक वो इतने खूबसूरत होते हैं, इतने क्यूट होते हैं, अडोरेबल होते हैं कि आप डेफिनेटली ऐसे हो जाते हो कि हमको तो इसको पालना है। डन, ओके, आगे बढ़ते हैं। Unfortunately, their cute looks are often a disadvantage because people purchase them without consideration and the knowledge on how to take proper care of them. But ये बदकिस्मती से ना जो क्यूट होना है जानवरों का वो उनके लिए बहुत ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट हो जाता है, डिसएडवांटेज हो जाता है। क्यों? क्योंकि क्या करते हैं ना लोग, जस्ट बिकॉज उनको क्यूट लगता है कोई एनिमल, उसको ले तो आते हैं घर, बट पता ही नहीं होता उनको कि कैसे उसका ध्यान रखना है या क्या इतना ध्यान रखना पड़ता है, वो चीज़ें पता नहीं होती। और इसीलिए फिर ना क्या होता है, आगे जाके वो जानवर का ध्यान नहीं रखा जाता, या तो फिर वो समय से बहुत पहले दुनिया छोड़ के चला जाता है, या फिर ये लोग ही उसको कहीं पे छोड़ देते हैं या उसका ध्यान नहीं रखते, जो गलत है, राइट? क्योंकि वो बोल नहीं सकता तो आप उसके साथ ऐसा ट्रीटमेंट नहीं कर सकते हो। तो वही चीज़ वो बोल रहे हैं कि जस्ट बिकॉज आपको लगता है कि ये जानवर क्यूट है इसीलिए मुझे पालना है, तो वो गलत है। आपके दिमाग में होना चाहिए कि भाई क्या-क्या चीज़ें हैं जो मुझे पता होनी चाहिए इससे पहले कि मैं एक पेट ओनर बनूं। The basic points you should keep in mind before adopting a puppy are, suppose for example आपको एक पपी को, एक डॉग के बच्चे को पालना है, तो आप क्या चीजें हैं जो ध्यान में रखेंगे। An annual dog license in accordance with government regulations. हर साल का ना एक एनुअल, हर साल मतलब एनुअल होता है, एक लाइसेंस बनता है, डॉग लाइसेंस, ठीक है, जो गवर्नमेंट के रेगुलेशंस के हिसाब से बनता है। अगर आपके पास वो नहीं है तो गलत बात है। अगर आप एक पेट ओनर बनना चाहते हो, आपके पास एक डॉग लाइसेंस होना चाहिए। It's annual vaccination against major diseases. Vaccination के बारे में मुझे बताने की ज़्यादा ज़रूरत है नहीं, बिकॉज बहुत फेमस है वैक्सीनेशन वर्ड अब, राइट, फैशन में आ गया है ये वर्ड, तो सबको पता है कि क्या होता है वैक्सीनेशन, राइट। तो डॉग्स का भी क्या होता है ना, हर साल एक वैक्सीनेशन होता है जो बहुत बड़ी बीमारियां होती हैं उसके खिलाफ। टॉयलेट ट्रेनिंग, अब आपने देखा होगा कि कई पपीज को, डॉग्स को ना बहुत टाइम तक ट्रेन करते हैं, जो भी ओनर्स होते हैं उनको बाहर ले जाते हैं वॉक पे, ताकि जो भी उनका बिजनेस है वो कर ले, राइट। तो टॉयलेट ट्रेनिंग देना बहुत ज़रूरी होती है, अदरवाइज हर जगह घर में आप क्लीन करते नहीं बैठोगे। तो ये चीज़ जो है वो आपके दिमाग में होना चाहिए कि आप ये सब कर पाओगे और फिर ही एक पपी को या किसी भी एनिमल को अडॉप्ट करना चाहिए। डन, ओके, चलिए इसी को हिंदी में पढ़ते हैं।
दुर्भाग्य से उनका प्यारा रूप अक्सर एक नुकसान होता है, क्योंकि लोग उन्हें बिना विचार किए और उनकी उचित देखभाल करने के ज्ञान के बिना खरीद लेते हैं। डॉग का बच्चा अपनाने से पहले आपको जिन बुनियादी बातों का ध्यान रखना चाहिए वे निम्न हैं। सरकारी नियमों के अनुसार एक वार्षिक डॉग लाइसेंस बनता है जो आपके पास होना चाहिए। प्रमुख रोगों के खिलाफ इसका वार्षिक टीकाकरण होता है, वो होना चाहिए। और शौच प्रशिक्षण यानी कि टॉयलेट ट्रेनिंग भी देनी होती है एनिमल्स को, वो भी आपको पता होना चाहिए। तो आपको लगता है कि मुझे ये तीनों चीज़ें पता हैं और भी अभी लिस्ट खत्म नहीं हुई है, अगर वो सब पता है तो ही किसी पेट को ओन करो। क्लियर? चलिए, रेगुलर ग्रूमिंग एंड बेथिंग। आपको डेली ना ग्रूम करना पड़ता है अपने जो भी पेट है, यानी उसको अच्छे से नहलाना, बेथ कराना, देन यू नो उसका प्रॉपरली ध्यान रखना, ड्राई करना, उसके बाल कुछ कुछ ना डॉगीज होते हैं, मुझे नहीं पता, मतलब शायद शिटजू बोलते हैं उस डॉगी को, उनके ना बाल ग्रो करते रहते हैं, आंखों में आते हैं, तो आपको रेगुलर कट कराने पड़ते हैं उनके बाल। तो ये सब चीज़ें बड़ी सुंदर लगती है, सुनने में बड़ी क्यूट सी लगती हैं, बट ये सब जब ध्यान देने की बात आती है ना, कई लोग मिस कर देते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। दूसरा ओबीडियंस ट्रेनिंग, कि भैया कैसे यू नो डिसिप्लिन में रहना है, वो भी ट्रेनिंग आप देते हो डॉग्स को। Don't forget you should feed your pet a balance diet. आप सिर्फ कुछ भी कभी भी नहीं खिला सकते हो। जैसे अभी ना आप 10th में आपको सेकंड बुक मिलेगी ना पढ़ने के लिए, फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, काफी बच्चों ने कंप्लीट चैप्टर रिवीजन देखा होगा तो उनको पता होगा। अ ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी करके एक चैप्टर है, ठीक है, उसमें ना ट्रिकी नाम का डॉग है जिसकी ओनर मिसेस पंफरे उसे इतना कुछ खिलाती हैं कि बेचारा खा खा के इतना मोटा हो जाता है और उस वजह से वो बीमार हो जाता है। कैसे फिर उसको ठीक करते हैं, क्या समझदारी है, सब आपको पता चलती है उस स्टोरी में। बट वही चीज़ यहाँ पर है कि प्रॉपर बैलेंस डाइट होना चाहिए भाई, उसको सारे न्यूट्रिएंट्स मिलने चाहिए। सिर्फ खाने के लिए आपने ये खिला दिया, एक ही चीज़ खिलाए जा रहे हो या कभी भी खिलाए जा रहे हो, वो गलत बात है। Socialization, Many dogs are kept confined in cages or tied up to stop them from dirtying the garden or from chewing on shoes. This is wrong and socializing is very important. Socializing एक समाजीकरण सिखाना डॉग्स को बहुत ज़रूरी है कि भाई लोग आए तो आप बाहर ले जाओ उनको, लोगों के सामने उनको लेकर आओ। तो इससे क्या होता है ना कि उनको पता चलता है कि हाँ भाई ये बाकी के इंसान है, मुझे कैसे बैठना है, क्या करना है। बट कई लोग क्या करते हैं ना, उनको अकेले छोड़ देते हैं, बांध देते हैं उनको, या फिर एक पिंजरे में बंद करके रखते हैं घर में, ताकि यू नो आपके जूते ना चबा जाएं आपके डॉग्स, या फिर गार्डन गंदा ना कर दें। तो उन सब चीज़ों की वजह से आप क्या करते हो, उनको बाहर आने नहीं देते, उन्हें सोशलाइज करने नहीं देते हो। A daily dose of exercise, affection and play. रोज उनको प्यार से यू नो डील करना, अफेक्शन दिखाना और रोज उनके साथ खेलना, उनकी एक्सरसाइज हो जाती है उससे, ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी। सिर्फ खिला खिला के बिठा दोगे एक जगह डॉग को तो उससे बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इतनी सारी बातें हैं जो दिमाग में होनी चाहिए इसके पहले कि आप एक पेट को या स्पेसिफिकली एक डॉग को पालो। तो या ये सब चीज़ें ज़रूर ध्यान में रखना अगर कभी भी पेट ओनर बनते हो। और अगर पेट ओनर हो तो ध्यान रखो कि क्या ये चीज़ें फॉलो कर रहे हो। चलिए वर्ड्स देख लीजिए फटाफट से, ग्रूमिंग और सोशलाइजेशन। ग्रूमिंग यानी क्लीनिंग, जिसको हम साज सवार कहते हैं, यानी बहुत प्रॉपरली टिप टॉप रहना। सोशलाइजेशन है the process of training animals so that they can be kept in a place और अ क्लोज रिलेशनशिप विद अदर्स, बाकियों के साथ घुल मिल सके डॉगीज, उसे कहा जाता है सोशलाइजेशन, समाजीकरण। डन, ओके। इसी को हिंदी में पढ़ेंगे।
नियमित रूप से साथ सवार और स्नान कराना, आज्ञाकारिता प्रशिक्षण। यह न भूलें कि आपको अपने पालतू जानवरों को संतुलित आहार खिलाना चाहिए। समाजीकरण बहुत महत्वपूर्ण है। क्या होता है समाजीकरण? कई डॉग्स को पिंजरों में बंद कर दिया जाता है या उन्हें बगीचे को गंदा करने या जूते चबाने से रोकने के लिए बांध के रखा जाता है और ये बहुत गलत बात है। व्यायाम, स्नेह और खेल की दैनिक खुराक आपको देनी खुराक है ये, ठीक है, ये इतना ज़्यादा ज़रूरी है। तो जैसे एक मेडिसिन ज़रूरी नहीं होती सबके लिए, अगर वो बीमार हैं तो वैसे ही जो भी आपके पेट हैं उनके लिए प्यार, एक्सरसाइज, खेल बहुत ज़रूरी होता है हर दिन। Done, okay. Reading up on the subject beforehand is another important requirement and will guide you towards being a responsible pet owner. Selected pet shops and major bookstores provide books on the care of various breeds of pets. क्या दिया हुआ है कि अगर आप ना एक पेट को कैसे पालते हैं उस सब्जेक्ट पे थोड़ा ध्यान से पढ़ाई कर लो या पहले से ही सब कुछ पढ़ लो, रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, कैसे ध्यान रखा जाता है, वो बहुत ज़रूरी है। मेरा मानना है आप किसी भी चीज़ में जाओ ना, सपोज अगर मैं आपको ये बोलूँ कि आगे जाके अभी आप 10th में, आप 11th में सब्जेक्ट चूज़ करने वाले हो, राइट, तो आप वेट मत करो उस एक महीने का या 15 दिन का जो आपको मिलेंगे जब आप सब्जेक्ट चूज करोगे, हाँ ठीक है, मतलब मुझे बायो अच्छी नहीं लगती, फिर मेरे पास ये बच रहा है, मुझे ये नहीं पसंद तो मैं ये ले लेता हूँ, ऐसे नहीं होना चाहिए, ठीक है। आपको अभी पूरा ये जो साल भर है ना अपने आप को इवेलुएट करते रहना है। कई वीडियोस हैं चैनल पे, टीचर्स ने ये तक बताया कि आपको क्या सब्जेक्ट चूज करना चाहिए, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, क्या स्ट्रीम्स हैं, आगे जाके क्या फ्यूचर हो सकता है, ये सब चीज़ें ध्यान में रख के ही सब्जेक्ट चूज करना चाहिए। सिर्फ एक चीज़ फॉलो करके कि मुझे ये सब्जेक्ट अच्छा लगता है, आप फिर बाद में ये ना सोचे कि यार इससे तो मुझे कुछ प्राप्ति नहीं हुआ, ठीक है। तो आपको जो भी डिसीजन लेना होता है लाइफ में, वो छोटे से छोटा डिसीजन हो या वो कोई भी डिसीजन हो, उसके बारे में पहले से ही जानकारी हासिल करना बहुत ज़रूरी है। कभी भी एकदम से ना डिसीजन मत लिया करो, हमेशा सोचा करो, उसके बारे में रिसर्च किया करो, and then you should come to one conclusion. Clear? Okay. Selected pet shops and major book stores. कई you know, um, जो जानवर होते हैं उनकी दुकानें होती हैं, उनकी चीज़ें वगैरह की दुकानें होती है। कई ऐसी दुकानें होती हैं जहाँ पे पेट के बारे में बुक्स होती हैं, तो आप ये सारी चीज़ें पढ़ सकते हो, अलग-अलग ब्रीड के बारे में पढ़ सकते हो, डॉग्स के अलग-अलग पेट्स के बारे में पढ़ सकते हो कि क्या पेट है जिसकी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी, मैं क्या-क्या ध्यान रख पाऊंगा, वही चीज़ें आप फॉलो करके जो भी पेट है उसको ओन कीजिए। डन? ओके, चलिए ब्रीड वर्ड देख लो क्या होता है। Breeds mean specific group of animals, एक समूह जो प्रॉपर होगा, that is जानवरों का विशिष्ट समूह कि भैया ये ऐसा, um, you know Labrador है, ये शिटजू है, तो ऐसे ब्रीड्स वगैरह हो जाती हैं। डन? ओके, चलिए अब इसी को पढ़ते हैं हिंदी में। विषय पर पहले से पढ़ना एक और महत्वपूर्ण आवश्यकता है और एक जिम्मेदार पालतू मालिक होने की दिशा में आपको मार्गदर्शन करेगा, यानी पालतू जानवर के मालिक होने का। चुनिंदा पालतू जानवरों की दुकानें और प्रमुख किताबों की दुकानें विभिन्न नस्लों यानी ब्रीड और पालतू जानवरों की देखभाल पर किताबें उपलब्ध कराते हैं। तो आप चाहें तो ये किताबें पढ़िए और फिर इससे आपको क्लियर होगा कि क्या हमें करना चाहिए और क्या नहीं। डन? ओके।
अब फाइनली हम आएंगे स्टोरी पे। तो इस तरीके से स्टार्टिंग में आपको कुछ कुछ दिया हुआ है इंट्रोडक्शन। मुझे लगता है ज़रूरी है बताना, um, सिर्फ वो क्यों पढ़ना जो आपके सिलेबस में है, कुछ एक्स्ट्रा पढ़ना अच्छी बात है, राइट। तो I hope ये सब चीज़ें आपको क्लियर हैं, और अगर किसी को जानते हो जो पेट ओनर है तो प्लीज़ उसको इतना part of the video share करना ताकि वो जाने कि कैसे उन्हें अपने डॉग या कैट या जो भी पेट है उसका ध्यान रखना है। डन, ओके। अब स्टार्ट करेंगे स्टोरी। यहाँ से हमें बताएंगे मैक्सवेल कि एग्जैक्टली क्या हुआ, उनका डिसीजन क्या था आफ्टर जब जॉनी जो है उनका डॉग वो चला गया, बट उनको पेट चाहिए था बट डॉग नहीं चाहिए था, तो क्या डिसीजन लिया उन्होंने। Early in the new year of 1956 I travel to southern Iraq. जहां भी आए आएगा खुद हमसे जो गैविन मैक्सवेल है वो बात कर रहे हैं, तो वो कहते हैं कि उन्नीस सौ पैंसठ, सॉरी, छप्पन का जो नया साल है उसकी स्टार्टिंग में ही वो कहाँ गए हुए थे, सदर्न इराक गए हुए थे। By then, it had crossed my mind that I should like to keep an otter instead of a dog. तब तक इनके दिमाग में आ चुका था कि मुझे एक ऑटर को एज अ जानवर रखना है, एज अ पेट रखना है, ना कि एक डॉग को। और ये चीज़ तब तक उनके दिमाग में आ चुकी थी। क्रॉस माई माइंड मतलब कोई बात आपके दिमाग में आके गुजर चुकी हो, that is crossed my mind. And that Camus Fianna ringed my water or stone throws from its door would be an eminently suitable spot, spot for this experiment. क्या दिया हुआ है? ऑल्सो कैमस फियाना वही जगह जो मैंने आपको बताई थोड़ी देर पहले जहां पर केविन मैक्सवेल रहते हैं, वो ऐसी जगह है जो चारों तरफ पानी से घिरी हुई है, रिंग्ड बाय वाटर, ठीक है। A stone's throw from its door, यानी कैमस फियाना में जिनका घर है उस दरवाजे से अगर आप एक पत्थर फेंकोगे कितनी दूरी कवर होगी, थोड़ी सी दूरी कवर होगी, राइट, उतनी दूरी पे पानी है, यानी कि बहुत छोटी सी दूरी पे, कम दूरी पे पानी भी है। तो ये बहुत अच्छी बात है। Would be an eminently suitable spot for this experiment, और इसीलिए ये जगह कैमस फियना एक बेहतरीन जगह होगी इस एक्सपेरिमेंट के लिए। एक्सपेरिमेंट क्या है? ऑटर को पालने का। क्यों है भाई ये बेहतरीन जगह? क्योंकि ऑटर को चाहिए होता है पानी, वो पानी वाली जगहों पर रहते हैं और यहाँ पे खूब पानी है। डन, ओके। चलिए अब सारे शब्द देख लेते हैं। सबसे पहले क्रॉस्ड माय माइंड, इसका मतलब है a thought came into my mind. कोई भी विचार जब आपके दिमाग में आता है ना, एक विचार जो मेरे मन से गुजरा, ऐसे कहना है अगर आपको, तो आप कह सकते हो this thing crossed my mind. Clear? Otter का मतलब है a mammal with four legs, चार पैर होते हैं, एंड शॉर्ट ब्राउन फर, छोटा सा ब्राउनिश कलर का फर होता है, that swims well and eats fish, जो अच्छी खासी स्विमिंग कर लेता है, पानी में रहता है ऑब्वियसली, और, अ, मछली खाता है। इसको हिंदी में उदबिलाव बोलते हैं। क्लियर? ओके, चलिए अब इसी के आगे वर्ड देखते हैं जो कि है a stone's throw, a very short distance, एक पत्थर की दूरी पे। तो अगर मैं पत्थर फेंकूंगी तो जितनी भी दूर जाएगा, बहुत ज्यादा दूर नहीं होगा, वो छोटा सा डिस्टेंस होगा। तो एक छोटी दूरी या थोड़ा दूर को कहते हैं अ स्टोन्स थ्रो। एमिनेंटली मतलब बहुत ज्यादा, वेरी हाईली यानी कि अत्यंत। तो ये अत्यंत बढ़िया जगह थी किसके लिए? ऑटर को पालने का एक्सपेरिमेंट करने के लिए। डन, ओके। अब इसी को हिंदी में पढ़ते हैं।
1956 के नए साल की शुरुआत में मैंने दक्षिणी इराक की यात्रा की। तब तक मेरे दिमाग में यह बात आ गई थी कि मैं डॉग के बजाय एक उदबिलाव को रखना चाहता हूँ और यह कि कैमस फियरना जहाँ पानी घर की एक छोटी सी दूरी पर है, इस प्रयोग के लिए एक विशेष रूप से उपयुक्त स्थान होगा। तो उनको ये लग रहा था ये सबसे बेस्ट जगह रहेगी कैमस फियरना, तो मैं यहीं पे उदबिलाव या ऑटर को जो है पालूंगा। डन। चलिए आगे बढ़ते हैं कहानी में। When I casually mentioned this to a friend, he as casually replied that I had better get one in the Tigris marshes. अब होता क्या है कि इन्होंने ना ऐसे ही, मतलब कैजुअली का मतलब ऐसे ही बस बात करते करते बात निकल गई, ठीक है। तो उन्होंने बोला अपने दोस्त को कि मुझे ना एक ऑटर को पालने का मन है, मैं सोच रहा हूँ कि एक ऑटर को पालूं। और उनके दोस्त ने भी उतना ही नॉर्मली, उतना ही कैजुअली बोला कि तुम ना एक ऑटर कहाँ से ले आओ, तुम टिग्रिस मार्शेस जो एक जगह है वहां से क्यों नहीं, ऐसा दिखता है टिग्रिस मार्शेस, वहां से तुम जाके एक ऑटर को ला सकते हो। For there, for there they were as common as mosquitoes. कई जगह है ना जहाँ पे मच्छर तो बड़े कॉमन है। लाइक अगर हम बात करें किसी भी जगह की, अगर मैं इंडिया की बात करूँ, आपको ये बात करनी है कि तुम्हें पता है यहाँ पे ना मच्छर पाए जाते हैं, तो आप बोलोगे हाँ तो कौन सी बड़ी बात है, मच्छर हर जगह होते हैं, राइट। बट कुछ जगह हैं जहां पर मच्छरों जैसे कई और जानवर हैं जो ज्यादा पाए जाते हैं, और इसीलिए इस जगह पे ना, जैसे हमारे यहाँ मच्छर बड़े आम होते हैं, बहुत ज्यादा क्वांटिटी में होते हैं, वैसे ही यहाँ पर उदबिलाव या ऑटर्स बहुत ज्यादा पाए जाते हैं। And were often tamed by the Arabs. We are going to Basra to the Consulate General to collect and answer our mail from Europe. अब होता क्या है कि इनके दोस्त ने बोला कि भाई ये जो जगह है ना टिग्रिस मार्शेस, तो वहीं से एक ऑटर ले आना, क्योंकि यहाँ पर अरब्स जो हैं वो अरबी लोग जो हैं वो जाने जाते हैं ऑटर को पालने के लिए। टेम मतलब उनको पालतू जानवर की तरह ट्रीट करना। अब ये लोग कहाँ जा रहे थे? ये जा रहे थे बसरा नाम की जगह पे, जहां पर ये काउंसलेट जनरल जाने वाले थे। यहाँ इनके लिए यूरोप से एक मेल, एक डाक आने वाला था, जिसका इनको डाक कलेक्ट करना था, पढ़ना था और उसका आंसर भी भेजना था। At the Consulate General, we found that my friend's mail had arrived, but that mine had not. तो गेविन मैक्सवेल कहते हैं कि जब मैं पहुंचे हम दोनों, अ, काउंसलेट जनरल, हमें पता चला कि मेरे दोस्त का डाक तो आ गया है, बट मेरा अभी तक नहीं आया है। क्लियर? चलिए अब वर्ड देखते हैं Tigris marshes. This means marshes along river Tigris in Iraq. तो ये नदी है, अ, टिग्रिस, यहाँ पर मार्शेस जो एरिया है, जो दलदल का एरिया है इराक में, उसे कहा जाता है टिग्रिस मार्शेस। सो इसे कहोगे टिग्रिस दलदल। क्लियर? ओके। जब मैंने अपने एक दोस्त को यूं ही, मतलब ऐसे ही होता है ना, मतलब बता दिया बस, तो वो कैजुअल होता है। सो यूं ही इसके बारे में बताया तो उसने भी यूं ही जवाब दिया। किस बारे में बताया कि मुझे एक ऑटर को, एक उदबिलाव को पालना है, कि मुझे टाइग्रिस मार्शेस से उदबिलाव लेना चाहिए क्योंकि वहां वे मच्छरों की तरह आम थे और अक्सर अरबों द्वारा वे पाले जाते थे। हम यूरोप से आया हमारा डाक लेने और उसका जवाब देने बसरा में महावाणिज्य दूत यानी कि काउंसलेट जनरल के यहाँ जा रहे थे।
महावाणिज्य दूत में हमने पाया कि मेरे मित्र का डाक आ गया था लेकिन मेरा नहीं आया था, और इस वजह से ये जो हमारे ऑथर हैं इन्हें वहाँ पर कुछ टाइम के लिए वेट करना पड़ेगा ताकि इनका मेल आ जाए। Clear? Okay. I cabled to England and when 3 days later nothing had happened, I tried to telephone. तो इन्होंने क्या किया ना, इन्हें केबल करने की कोशिश की। केबल का मतलब होता है एक तरीके का, अ, यू नो, टेलीग्राम टाइप का होता है जिससे आप अपना संदेश भेजते हो। तो इन्होंने संदेश भेजा इंग्लैंड में और 3 दिन हो गए, 3 दिन तक कोई जवाब नहीं आया। तो फिर इन्होंने क्या किया, इन्होंने फ़ोन करने की कोशिश की, इन्होंने फ़ोन पे बात करने की कोशिश की। The call had to be booked 24 hours in advance, और आपको 24 घंटे पहले ही इस फ़ोन को बुक करना होता था तब के टाइम पे, यानी अगर आपको कल बात करनी है तो उस फ़ोन को करने के 24 घंटे पहले बुकिंग करनी पड़ती है। On the first day the line was out of order. सबसे पहले उन्होंने बात करने की कोशिश की तो उस दिन टेलीफोन जो सिस्टम है वो काम ही नहीं कर रहा था, लाइन आउट ऑफ ऑर्डर थी। On the second the exchange was close for a religious holiday. दूसरे दिन कोई रिलीजियस छुट्टी थी, उस वजह से बात नहीं हो पा रही थी क्योंकि बंद था, ऑफ था। On the third day there was another breakdown. तीसरे दिन और खराबी आ गई थी कोई, तो उस वजह से बात नहीं हो पाई। माय फ्रेंड लेफ्ट, और अब बहुत टाइम हो गया था तो इनके दोस्त को वापस जाना पड़ा। And I arrange to meet him in a week's time. और यहाँ पर ऑथर ने उनको यू नो बताया कि मैं तुमसे एक हफ्ते के करीबन मिलूंगा। 5 days later my mail arrive. Finally 5 दिनों बाद उनका मेल आ गया। ठीक है, चलिए मेल में क्या लिखा है पढ़ेंगे, पहले केबल का मीनिंग देखें। तो ये जो वर्ड है केबल, इसका मीनिंग है sent a message by telegraph. Telegraph का कोई सिस्टम होता है जिससे मैसेज भेजते हैं, टेलीग्राफ द्वारा संदेश भेजना। तो इन्होंने संदेश भेजा, 3 दिन तक कुछ नहीं हुआ। फिर इन्होंने फ़ोन कॉल ट्राई किया, फ़ोन कॉल 24 घंटे पहले बुक करना पड़ता है, बट बुक कर ही नहीं पा रहे क्योंकि पहले दिन जो है वो काम ही नहीं करी लाइन, दूसरे दिन छुट्टी थी, तीसरे दिन फिर कुछ ब्रेकडाउन खराबी आ गई, और इस तरीके से फाइनली उनके दोस्त को जाना पड़ा बिकॉज ऑब्वियसली इतने टाइम तो कौन वेट करेगा। तो इन्होंने सोच अरेंज किया कि वो एक हफ्ते के टाइम में उससे मिलेंगे एंड 5 दिनों बाद फाइनली जो गेविन मैक्सवेल हैं उनका मेल यानी डाक आ जाता है। चलिए मेल के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए पहले उसको हिंदी में पढ़ लेते हैं। सो, मैंने इंग्लैंड को संपर्क किया और जब तीन बाद, 3 दिन बाद कुछ नहीं हुआ तो मैंने फ़ोन करने की कोशिश की। कॉल को 24 घंटे पहले बुक करना पड़ता था। पहले दिन लाइन खराब थी, दूसरे दिन धार्मिक अवकाश के लिए एक्सचेंज बंद था और तीसरे दिन एक और खराबी हो गई थी। मेरा दोस्त चला गया और मैंने एक हफ्ते में उससे मिलने की व्यवस्था की। 5 दिन बाद मेरा डाक आ गया। अब डाक आ गया फाइनली, तो यानी अब वो वापस जा सकते हैं, राइट। तो अब हम पढ़ते हैं आगे डाक में कुछ, अ, फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, जाना पड़ा उनको कि वहीं रुकना पड़ा, etcetera etcetera. I carried it to my bedroom to read, and there squatting on the floor were two Arabs. Beside them lay a sack that squirmed from time to time. They handed me a note from my friend, Here is your otter. तो हुआ क्या कि जैसे इनका डाक आया ना, वो जाकर अपने जो भी काउंसलेट जनरल में इनको घर मिल लिया होगा ना, रहने के लिए कमरा लिया होगा, वहाँ पर इनके बेडरूम में इन्होंने क्या देखा कि दो अरब्स जो हैं वो अपने घुटनों के बल बैठे हुए हैं। स्क्वाटिंग पोजीशन जो होती है, जैसे अगर कोई स्क्वाट करता है, जो अगर एक्सरसाइज वगैरह करते हो तो आपको पता होगा ये कौन सी पोजीशन की मैं बात कर रही हूँ। तो स्क्वाट मतलब घुटनों के बल बैठे हुए थे और इनके पास एक बोरी थी। सैक मतलब होता है सा बोरा, ठीक है, वो उनके बगल में रखा हुआ था और वो बार बार स्क्वाम कर रहा था। स्क्वाम का मतलब ट्विस्ट कर रहा है, जैसे मतलब बोरी हिल रही है कि मानो इसमें कुछ तो अंदर है। और उन लोगों ने क्या किया, इनके पास एक नोट था, एक छोटा सा you know संदेश था जो उन्होंने किसको दिया, गेविन मैक्सवेल को दिया। और उस नोट में लिखा था हेयर is your otter, ये रहा तुम्हारा उदबिलाव। और किसके थ्रू था ये, इनके दोस्त के थ्रू। यानी इन्होंने अपने दोस्त को ऐसे ही बोला था ना कि मुझे एक उदबिलाव चाहिए, मतलब मैं एक ऑटर को रखना चाहता हूँ एज अ पेट। इन्होंने ऐसे ही बोल दिया था यूँ ही, और उसने भी यूँ ही बोल दिया कि हाँ ले लो टाइग्रेस मार्शेज से, वहाँ बहुत ज़्यादा ऑटर्स मिल जाते हैं। और उन्होंने क्या किया, उनके दोस्त इतने स्वीट हैं कि उन्होंने इस ऑटर को उनके लिए भेज दिया और लिखा here is your otter. Done. चलिए अब शब्दों का मीनिंग देखते हैं। सबसे पहले स्क्वाटिंग देख लो। Squatting is a crouch or sit with one's knees bent and one's heels close to or the back of the thighs. तो मतलब आपका जो हील पोर्शन होता है ना वो आपके थाइस से बिल्कुल पास होगा। जैसे घुटना मोड़ोगे तो आपके हील पोर्शन ऑब्वियसली आपके थाइस को टच कर रहे होंगे। वो पोजीशन उकड़ू बैठना, उसे क्या कहते हैं, स्क्वाटिंग पोजीशन। स्क्वाम्ड यानी ट्विस्टेड अबाउट, फुदकना, यानी बार बार हिल रहा था वो जो सैक था, जो बोरी थी, क्योंकि उसके अंदर क्या था, एक ऑटर। क्लियर। चलिए इसी को हिंदी पढ़ते हैं। मैंने, मैं इसे पढ़ने के लिए, यानी उस डाक को पढ़ने के लिए अपने शयन कक्ष में ले गया और वहां दो अरब आदमी फर्श पर बैठे थे। उनके बगल में एक बोरी रखी थी जो समय समय पर फुदक रही थी। उन्होंने मुझे मेरे दोस्त से एक नोट दिया, यहाँ तुम्हारा उदबिलाव। तो भैया ये रहा तुम्हारा उदबिलाव। सो इस तरीके से फाइनली ऑथर की इच्छा पूरी हो गई। उनका एक जो मन था कि वो अब डॉग को नहीं एक ऑथर को एज अ पेट पालना चाहते हैं, वो फाइनली इच्छा इनकी पूरी हो गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या होता है अब आता है आपका दूसरा पार्ट, यानी ऑटर के आने के बाद की जो लाइफ है मैक्सवेल की, उसके बारे में चर्चा करेंगे। और इसके पहले जो कुछ भी बातचीत हुई है आ, कि एग्जैक्टली you know कैसे आया ऑटर, ये सब, वो आपका फर्स्ट पार्ट था। समझ आ गया। चलिए अब दूसरे पार्ट, इस स्टोरी के दूसरे पार्ट की तरफ मूव करते हैं। और ये जो वीडियो है ये आपके पूरे चैप्टर का पहला हिस्सा है। समझ आ गया अब आपको पार्ट वन से मेरा क्या मतलब था। With the opening of that sack began a phase of my life that has not yet ended and may for all I know not end before I do. अब क्या हुआ ना कि जैसे ही उन्होंने बोलते कि मैंने जिस दिन वो बोरी खोली थी उस दिन के बाद से मेरी ज़िंदगी बदल गई। मेरा पूरा जो लाइफ है ना वो एक नया जो होता है ना नया दौर शुरू हुआ मेरी ज़िंदगी का। और ये ऐसा दौर है, दौर है जो मुझे लगता है कि कभी भी ख़त्म नहीं होगा, ऐसा ही चलता रहेगा। एटलीस्ट जब तक मैं हूँ तब तक तो ये ऐसा ही रहेगा। It is in fact a thraldom to otters and otter fixation that I have since found to be shared by most other people who have ever owned one. तो उनका कहना है कि ये ना एक असर है, ये असर है कि जो लोगों ने आज तक ऑटर्स को पाला है और मैं उनसे अगर मिला हूँ, मेरी बातचीत हुई है, तो मैंने देखा है कि एक ना बहुत ही आपको क्या बोलते हैं, एक प्यार हो जाता है ऑटर से, आपको ना एक तरीके से एक बॉन्ड फॉर्म हो जाता है। और वही चीज़ है जो ऑथर के साथ भी है, यानी वो इस ऑटर से इतना जुड़ गए हैं, इतना अच्छा बॉन्ड बन गया इनका कि इनकी लाइफ एकदम से चेंज हो गई है और उनको लगता है अब ये लाइफ ऐसी ही चलती रहेगी एटलीस्ट तब तक जब तक वो इस दुनिया में हैं। चलिए वर्ड्स देखते हैं, थ्राल्डम और fixation. Thraldom is old fashion, बहुत ही पुराना शब्द है, इसको अब नहीं यूज़ किया जाता इतना, जिसका मतलब है being under the control of, यानी कि किसी के कंट्रोल में आ जाना, जिस that is गुलामी। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जो ऑटर्स की गुलामी का एक असर है, यानी कि आप ना गुलाम बन जाते हो ऑटर्स के, इतना ज़्यादा आपको प्यार हो जाता है उनसे, क्योंकि फिक्सेशन है। फिक्सेशन क्या है? A very strong attachment of feeling, गहरा लगाव, क्योंकि आपको इतना गहरा लगाव हो जाता है ऑटर्स के साथ कि ऐसा लगता है जैसे कि ना मानो एक गुलामी का असर है कि भाई फिर आप वैसे कि वैसे ही रह जाते हो लाइफ टाइम। क्लियर? ओके, अब इसी को हिंदी में देखते हैं। उस बोरी के खुलने के साथ मेरे जीवन का एक ऐसा चरण शुरू हुआ जो अभी समाप्त नहीं हुआ है, और हो सकता है क्योंकि मैं जानता हूँ मेरे समाप्त होने से पहले समाप्त होगा भी नहीं। और ऐसा कहते हैं और हो सकता है, मतलब ऐसा हो सकता है कि आ, मेरे ख़त्म होने से पहले मैं इस दुनिया से चले जाऊँ, उसके पहले ये जो फेस है, ये जो एक चरण है, वो कभी समाप्त होगा भी नहीं। यह वास्तव में उद्बिलाव के लिए गुलामी है और एक उद्बिलाव केवल उन लोगों द्वारा समझा जा सकता है जिनके पास कभी एक उद्बिलाव रहा हो। यानी कि ये एक गुलामी जैसा है, जैसे आप ना गुलाम बन जाते हो ऑटर के, उद्बिलाव के, और ये उद्बिलाव के प्रति एक अलग ही गहरा लगाव है जो सिर्फ वो समझ सकते हैं जिन्होंने कभी भी एक ऑटर को या उद्बिलाव को पाला हो। Clear? Okay. The creature that emerged from the sack onto the spacious tiled floor of the consulate bedroom resembled most of all a very small medievally conceived dragon. तो उन्होंने जैसे ही बोरी खोली जिसके अंदर वो ऑटर था, तो उन्होंने देखा कि एक जानवर है, एक क्रीचर है, प्राणी है, जो कि एक बहुत लाइक जो एक काउंसलेट जनरल वाला रूम जो था ना, वो बहुत ज़्यादा स्पेस वाला था, लाइक बहुत जगह थी और टाइल्स का बना हुआ था फ्लोर। तो उस फ्लोर पे वो आया और ऐसा लग रहा था जैसे कि पुराने टाइम पे मिडीवली एक ना माना जाता था कि एक तरीके का ड्रैगन होता है कुछ इस तरीके का, तो वो ऐसा ही थोड़ा थोड़ा दिख रहा था। तो जैसे ही वो बोरी के बाहर आया, how cute, तो वो ऐसे लग रहा था जो उस फ्लोर पे था। From the head to the tip of the tail, he was coated with symmetrical pointed scales of mud armor. इनका ये जैसे ही देखते हैं ना इस ऑटर को, तो ये अपने सर से लेके पूरा जो टेल है, यानी कि बिल्कुल एंड ऑफ द पूंछ है, पूरा का पूरा ये कवर्ड था किससे? सिमेट्रिकल यानी एक जैसे, ठीक है, पॉइंटेड यानी नुकीले, और स्केल्स इनकी बॉडी के ऊपर जो बनी होती है चीजें अभी हम देखेंगे, ठीक है, इस तरीके से मतलब स्केल्स टाइप का बना होता है। और ऑफ मड आर्मर, मतलब इस तरीके से स्केल निकल नहीं रहे थे, ऐसा लग रहा था मिट्टी के ऐसे बने हुए हैं, एक मिट्टी का पूरा कवच पहना हुआ हो जैसे इसने। Between whose tips was visible a soft velvet fur, sorry, like that of a chocolate brown mole. क्या दिया हुआ है?
कि इनकी बॉडी के ना जो मिट्टी के टाइप का ऐसा बना हुआ था जैसे कवच हो, और उसके बीच बीच में कहीं, मतलब जहाँ मिट्टी नहीं थी थोड़ी बहुत भी, वहाँ बीच बीच में कहीं पे एक सॉफ्ट सा वेलवेटी सा फर दिख रहा था जो बड़ा मुलायम सा होता है, जैसे कि एक चॉकलेट ब्राउन कलर का मोल होता है ना वैसा। क्लियर? चलिए अब फटाफट से वर्ड्स देखते हैं। मिडिवली कंसीव्ड और आर्मर का मतलब। मिडिवली कंसीव्ड का मतलब है an imagination of the middle ages, यानी मिडिल एज जब टाइम था ना तब के टाइम पे कुछ ऐसा लोग मानते थे कि ऐसा ड्रैगन होता है, दैट इज मध्यकालीन कल्पना। आर्मर क्या है? The metal coverings formerly worn to protect the body in battle. युद्ध के समय एक मेटल का कवरिंग पहना जाता है, आपने देखा होगा ऐसे करके जैकेट टाइप का होता है वो मेटल का, जिससे ना अपने आप को आप प्रोटेक्ट करते हो युद्ध के दौरान, ऑब्वियसली तीर वगैरह से। तो that is what is a कवच। तो ऐसा लग रहा था जैसे मिट्टी का ना कवच पहना हो इसने, इतनी गंदी तरीके से ये मिट्टी से पूरा भर भरा पड़ा है, और जहां पर थोड़ी बहुत मिट्टी नहीं थी वहां से इसका एक्चुअल फर नजर आ रहा था। डन, ओके। चलिए इसी को हिंदी पढ़ते हैं। इस बोरी से वाणिज्य दूतावास के शयन कक्ष के विशाल टाइल वाले फर्श पर जो प्राणी उभरा वह सबसे छोटे मध्ययुगीन रूप से कल्पना किए गए एक ड्रैगन जैसा दिखता था। सिर से पूंछ तक वह मिट्टी के कवच में संपित नुकीले शल्क यानी स्केल्स से ढका हुआ था, जिसके बीच एक चॉकलेट भूरे रंग के छछुंदर यानी मोल की तरह एक नरम मखमली फर दिखाई दे रहा था। तो जैसे कि एक चॉकलेटी ब्राउन कलर का छछुंदर होता है, मोल होता है, वैसा ही कुछ फर दिख रहा था किसका, इस ऑटर का, क्योंकि जहां जहां मिट्टी नहीं थी वहां क्लियरली वो फर देख पा रहे थे। Done, okay. He shook himself and I half expected a cloud of dust. But in fact, it was not for another month that I managed to remove the last of the mud and see the otter as it were in his true colors. क्या दिया हुआ है कि ये जो ऑटर है उसने अपने आप को हिलाया, शेक किया, और जब इसने शेक किया तो ऑथर ने ऐसा माना था, वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि बहुत सारी धूल निकलेगी, ठीक है, क्लाउड ऑफ डस्ट यानी बहुत ज़्यादा धूल, बट जितनी इन्होंने एक्सपेक्ट की थी ना उतने से डबल धूल निकली है उससे, यानी कि इनकी एक्सपेक्टेशन आधी थी एज कंपेयर टू जितनी धूल उसकी बॉडी से गिरी जब उसने शेक किया। But in fact it was not for another month, but अगले महीने तक ऑथर को क्या करना पड़ा, उसे you know साफ करते थे, वो नहलाते थे और पूरा एक महीना लग गया, और उसके बाद फाइनली जाके ये जो ऑटर है उसकी बॉडी से जितनी भी मिट्टी थी वो फाइनली चली गई। And see the otter as it were in his true colours, और ऑटर एक्चुअली कैसा दिखता है, वो उसका एक्चुअली फर कैसा है, फाइनली ऑथर को देखने को मिला कब, एक महीने के बाद। यानी इसमें इतनी मिट्टी थी, इतनी मिट्टी थी इसकी बॉडी पे कि एक महीना लग गया उसको साफ करते करते। Mijbil as I called the otter. Maxwell अपने ऑटर का एक नाम रखते हैं, जैसे हर कोई अपने पेट का एक प्यारा सा नाम रखता है, वैसे ही इन्होंने नाम रखा Mijbil. Was in fact of a race previously unknown to science and was at length christened by zoologist Lutrogale perspicillata maxwelli और Maxwell's otter.
तो ये जो पर्टिकुलर ऑटर है ना, इनकी जो रेस है वो बहुत टाइम तक पता ही नहीं था साइंस में कि ऑटर नाम के भी जानवर होते हैं, और इसीलिए जब जूलॉजिस्ट जो हैं उन्होंने एक नाम रख दिया, क्रिश्चियन का मतलब होता है नाम रखना, एक नाम रख दिया था इन्होंने, वो नाम था ल्यूट्रोग्लेल परस्पिसिलेटा मैक्सविली, ठीक है। और इसी को छोटे में बोला जाता है, बहुत बड़ा सा नाम है ना, तो शॉर्ट में कहा जाता है मैक्सवेल्स ऑटर। तो Gavin Maxwell, Maxwell's otter, clear. तो फटाफट से वर्ड देख लीजिए, क्रिश्चियन, फिर हिंदी में पढ़ेंगे। क्रिश्चियन मतलब नेम्ड यानी नाम रखा गया, तो जूलॉजिस्ट ने नाम रखा ल्यूट्रीग्लेल परस्पिसिलेटा मैक्सवेली, छोटे में क्या बोलते हैं, लाइक शॉर्ट में क्या बोलते हैं, मैक्सवेल्स ऑटर, क्लियर, ओके। उसने अपने आप को हिलाया और मुझे धूल के बादल की आधी उम्मीद थी, लेकिन वास्तव में एक और महीने तक मैं आखिरी कीचड़ को हटाने और उदबिलाव को उसके असली रंग में देखने में कामयाब रहा। एक महीना लग गया उतनी मिट्टी को साफ करने के लिए। मिजबिल, जैसा कि मैं उदबिलाव को बुलाता था, यानी इन्होंने प्यार से उसका नाम मिजबिल रखा था और ज़्यादा प्यार से इसको मिज बुलाएँगे आगे जाके। वास्तव में एक जाति का था जो विज्ञान के लिए पहले अज्ञात थी और लंबे समय तक जीव विज्ञानी द्वारा इसे लूट्रोगेल परस्पिसिलेटा मैक्सविली या मैक्सवेल के ऑटर द्वारा नामित किया गया। तो बहुत टाइम तक इसका नाम क्या रख दिया गया, मैक्सवेल्स ऑटर या Lutrogale perspicillata maxwelli, clear, okay. For the first 24 hours, Mijbil was neither hostile nor friendly. He was simply aloof and indifferent, choosing to sleep on the floor as far from my bed as possible. अब देखिए एक क्रीचर है, कितने समय से वो अपनी जगह पे रह रहा है, अपने सराउंडिंग में रह रहा है। अब नए लोगों के साथ या नए पर्सन के साथ अडाप्ट करने में, एडजस्ट करने में उसको टाइम लगेगा, है ना। कोई भी क्रीचर हो, कोई इंसान ही क्यों ना हो, जब नई जगह पे जाता है तो उसे थोड़ा टाइम लगता है वहाँ के लोगों से घुलने मिलने के लिए, वहाँ पर अडाप्ट करने के लिए, राइट। तो यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर ऑटर है, मिजबिल है, उसको 24 घंटे तक यानी एक दिन तक जो है वो बहुत ज़्यादा ऐसे हॉस्टाइल नहीं था कि जैसे बहुत, अ, यू नो प्रतिरोध कर रहा हो कि नहीं नहीं मेरे भाग रहा है या यू नो काटने की कोशिश कर रहा है, जो भी, ऐसा कुछ नहीं था। ना ही वो बहुत फ्रेंडली बिहेव कर रहा था कि खेल रहा हो ऑथर के साथ, कुछ नहीं। ना तो वो बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव में था, ना ही बहुत ज़्यादा पॉजिटिव में। हाँ, बट वो बहुत अलग अलग रह रहा था, अलूफ एंड इंडिफरेंट, अकेला थोड़ा रहना पसंद कर रहा था। Choosing to sleep on the floor, और उसने जो है जब रात को सोने का समय आया तो वो सोने के लिए एक जगह चूज कर ली उसने जो कि मैक्सवेल, अ, के जो बेड है, जो पलंग है, उससे काफ़ी दूर था। यानी कि वो अभी इतना घुले मिले नहीं थे किसके साथ, गेविन मैक्सवेल के साथ। तो उसने कोशिश की कि वो उनके पलंग से काफ़ी दूर जाके सोए क्योंकि अभी वो दोस्त नहीं बने हैं। The second night, Mijbil came onto my bed in the small hours and remained asleep in the crook of my knees until the servant brought tea in the morning, and during the day he began to lose his apathy and take a keen, much too keen interest in his surroundings. अब होता क्या है, कि पहली बार तो उसने क्या किया कि वो उस बेड से जितना दूर हो सकता उतना सोया, बट अगले दिन खुद ब खुद वो अडेप्ट होने लगा। तो उसने क्या किया, वो जो ऑथर का बेड है उस पे जाके सो गया। कहाँ सोया वो? ऑथर का जो क्रूक ऑफ द नी है। अभी इसका मतलब क्या होता है, जैसे यहाँ पर देखो ये घुटना जैसे ही मोड़ रहे हैं ना, ये नी है घुटना, जैसे ही आप बेंड करते हो मोड़ते हो तो यहाँ पर ना एक स्पेस क्रिएट हो जाती है आपके घुटने के जस्ट पीछे, वहाँ जाके वो सो गया। क्लियर? एंड कब तक सोता रहा? जब तक वहाँ पर जो सेवक है, जो सर्वेंट है, वो चाय लेकर नहीं आए, मतलब सुबह तक वो वहाँ सोता रहा। और दिन के दौरान वो अपनी जो एक एपथी थी, जो एक you know उसका अनफ्रेंडलीनेस था या एक अलग ही हटके बिहेवियर चल रहा था उसका, वो उसने खोना मतलब धीरे धीरे छोड़ना चालू किया। और अब वो अपने आसपास की जो भी चीज़ें हैं उसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेने लग गया। डन। चलिए वर्ड्स देखते हैं फटाफट से। सबसे पहले हॉस्टाइल, इसका मतलब होता है अनफ्रेंडली यानी विरोधी व्यवहार। ठीक है, मतलब आपको ना मतलब ऐसा होता है कि नहीं मतलब मेरे को दूर ही रहना है, that is what is hostile. Aloof and indifferent is keeping a distance, अलग और उदासीन, बहुत अलग अलग रहना, डिस्टेंस रखना, दूर दूर रहना, that is aloof and indifferent. Next word है क्रूक ऑफ द नी, इसका मतलब है soft inside part where you bend your knee. जैसे ही आप अपना घुटना मोड़ते हो तो जो बिल्कुल पीछे का एक सॉफ्ट सा हिस्सा बन जाता है, स्पेस बन जाती है, वो होता है क्रूक ऑफ द नी। नरम अंदर का हिस्सा जहां आप अपना घुटना मोड़ते हैं। और एपथी है एब्सेंस ऑफ इंटरेस्ट, उदासीनता, तो जो उसका लैक ऑफ इंटरेस्ट था अब बहुत ज्यादा इंटरेस्ट में चेंज हो रहा था। ठीक है, चलिए अब इसी का हिंदी देखते हैं। पहले 24 घंटों के लिए Mijbil ना तो प्रतिरोधी था और ना ही मित्रत्व था, वह बस अलग रह रहा था और उदासीन था। जितना संभव हो सके मेरे बिस्तर से उतना दूर फर्श पर सोना चुन रहा था। यानी उसको लग रहा था मैं वहीं सोऊं, ठीक है, बहुत दूर दूर, मैं इनसे बहुत दूर रहूं और फ्रेंडली नहीं रहूंगा क्योंकि वो जानता नहीं है ऑथर को। दूसरी रात Mijbil आधी रात के बाद के समय में मेरे बिस्तर पर आ गया और मेरे घुटनों के बल सोता रहा जब तक कि सेवक सुबह चाय नहीं ले आया। और दिन के दौरान वह अपनी उदासीनता खोने लगा और एक अत्यंत बहुत अत्यंत रुचि अपने वातावरण में लेने लगा। तो जो भी उसका वातावरण है आसपास का, सब में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट जो है वो बिल्डअप करने लगा। डन, ओके। नेक्स्ट है, I made a body belt for him and took him on a lead to the bathroom, where for half an hour he went wild with joy in the water, plunging and rolling in it, shooting up and down the length of the bathtub underwater and making enough slosh and splash for a hippo. अब होता क्या है कि ये बोलते हैं कि इन्होंने ना, कभी भी कोई जैसे जानवर होता है, कोई भी पेट होता है, तो आप ना उसका एक बॉडी बेल्ट बनवाई लेते हो जिसको पहनाकर, लाइक जानवर को पहना के आप उसको वॉक कराने ले जाते हो ताकि वो आपके पीछे पीछे चल सके। आप पकड़ लेंगे वो जो उसको बॉडी बेल्ट में जो लगा हुआ है रस्सी टाइप जो भी, वो पकड़ोगे तो वो ना आपके पीछे पीछे आता रहेगा, राइट। नहीं तो इधर उधर भागेगा, आप कैसे पकड़ोगे, भागते रहोगे। तो इसीलिए पहला इसे ट्रेन किया जाता है। तो इन्होंने भी ऑटर के लिए एक बॉडी बेल्ट खुद बनाया और फिर उसको ना हमेशा अपने जो भी उसको जहाँ ले जाना होता था उसे वो पकड़ कर ले जाते थे, राइट। तो इस बार वो उसको कहाँ लेकर गए, बाथरूम में लेकर गए, जहां पर ऑटर आधे घंटे के लिए पानी में पागलों की तरह खेलता रहा क्योंकि उसको बहुत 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 मजा आ रहा था पानी में इस you know ऐसे स्प्लैश और स्प्लॉश देखने के लिए, यानी जब आप छप छप करते हो तो पानी ऊपर आता है, छप छप की आवाज़ आती है, तो वो सब चीज़ों से बहुत मज़ा आ रही थी। वो प्लंज कर रहा है, रोल कर रहा है, कूद रहा है, घूम रहा है, पानी में ऊपर नीचे जा रहा है बाथटब में, और इस तरीके से उसको बहुत मज़ा आ रहा था। जैसे कि एक हिप्पोपोटामस जो होता है ना, वो भी पानी में इसी तरीके से इंजॉय करता है, उसी तरीके से ऑटर भी पानी के अंदर ऐसी सब चीज़ें कर रहा था, उसको बहुत मज़ा आ रहा था, आ, पानी में इंजॉय करते हुए। क्लियर? चलिए बहुत सारे वर्ड्स हैं, देख लीजिए। प्लंजिंग जो है वो है फॉलिंग एंड सिंकिंग, डूबने वाला, ठीक है। तो प्लंज करना है यानी वो ऊपर जा रहा है फिर डूब रहा है, फिर जा रहा है फिर डूब रहा है। अभी एक, एक जी I F दिखाऊंगी आपको जिसमें आपको और क्लियर हो जाएगा। स्लॉश एंड स्प्लैश मतलब छप छप की आवाज़ जो होती है ना, स्प्लैश करना, वो कहलाता है slosh and splash. Clear? Okay. मैंने उसके लिए एक बॉडी बेल्ट बनाया और उसे बाथरूम में ले गया, जहां आधे घंटे के लिए वह पानी में खुशी से झूमता रहा, उसमें कूदता और लुढ़कता था। बाथटब की लंबाई को पानी के भीतर ऊपर नीचे करता रहा और दरियाई घोड़े की तरह पानी में छप छप करता रहा। तो बढ़िया मजे से वो एंजॉय कर रहा है पानी में, जैसे एक छोटू सा बच्चा करता है। Clear? Okay. This was, this I was to learn is a characteristic of otters. Every drop of water must be, so to speak, extended and spread about the place. तो यहाँ दिया हुआ है कि भाई इनको ऐसा लगता है कि एक ऑटर का ना एक कैरेक्टरिस्टिक होता है, सिर्फ मिज का नहीं था, बाकी जितने भी उदबिलाव होते हैं सबका ये एक कैरेक्टरिस्टिक होता है कि उनको पानी, अगर कहने के लिए कहा जाए सो एज टू स्पीक, कि पानी की हर एक बूंद फैली हुई हर जगह पूरी जगह पर होनी चाहिए। मतलब एक जगह पानी ठहरा हुआ उन्हें बिल्कुल नहीं पसंद, इसलिए पूरा पानी फैलाना पसंद करते हैं। A bowl must at once be overturned, or if it will not be overturned, be sat in and splashed in until it overflows. तो एक जो पानी का बर्तन है वो पूरी तरीके से उल्टा देना चाहिए, यानी पानी का बर्तन भरा पड़ा है तो वो पानी ऐसा क्यों है भाई, हर जगह फैला हुआ क्यों नहीं है, तो वो पूरा बोल उल्टा देगा ताकि पानी फैले और उसको मजा आता था। अगर ऐसा कुछ है कि नहीं हो पा रहा है, है ना, वो बोल वो नहीं उल्टा कर पा रहा है, तो फिर वो उसके अंदर बैठ जाएगा और तब तक छप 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 करता रहेगा जब तक पूरा पानी बाहर ना आ जाए। Water must be kept on the move and made to do things. When static, it is wasted and provoking. तो ऑटर्स का ये मानना था कि पानी जो है वो हमेशा मूवमेंट होनी चाहिए, उसमें हिलता रहना चाहिए, पानी इधर उधर होना चाहिए, क्योंकि अगर पानी स्टैटिक है, रुका हुआ है, या पानी जो है वो कोई भी एक्टिविटी नहीं कर रहा, फैला हुआ नहीं है एवरीथिंग, तो इसका मतलब पानी क्या है, वेस्ट हो रहा है अकॉर्डिंग टू ऑटर्स। और ये उनके लिए बहुत ही ज़्यादा प्रोवोकिंग होता है, उनको बड़ा उत्तेजित करता है, परेशान करता है, इरीटेट करता है, और इसीलिए वो पानी को क्या करते हैं, अभी पूरी तरीके से गिरा देते हैं, या तो बोल को उल्टा कर देंगे या उसमें बैठ के पानी को इतनी बार छप छप करेंगे कि पूरा पानी बाहर चला जाए। क्लियर? चलिए वर्ड्स देखते हैं। So to speak which means as it were, one could say this, इतनी बात करने के लिए, लाइक अगर हमें कहना हो, इतनी बात करनी हो तो भैया ये है।
प्रोवोकिंग यानी कॉजिंग एंगर और सम अदर रिएक्शन, या तो गुस्सा निकालना या फिर कोई और रिएक्शन उत्तेजित करना, उसे कहते हैं प्रोवोकिंग। तो ये जो पानी रुका हुआ पानी है वो कहीं ना कहीं ऑटर का गुस्से का जो एक इरिटेशन जो है वो बाहर ले आता था। क्लियर? चलिए वर्ड्स अब पूरा पढ़ लिया, फटाफट से हिंदी देखते हैं। यह मुझे सीखना था। उदबिलाव की एक विशेषता है, पानी की एक एक बूंद को वे हर जगह फैलाते हैं। एक कटोरा एक बार में पलट जाना चाहिए, या अगर इसे पलटा नहीं जा सकता तो उसमें बैठ जाना चाहिए और तब तक छप छप करना चाहिए तब तक कि पानी पूरा बह ना जाए। तो ये चीज़ें पसंद थी किसको? हर एक ऑटर को। पानी को हमेशा चलता हुआ दिखना चाहिए, स्थिर होने पर वह बर्बाद और उत्तेजक होता है। ऐसा ऑटर्स का मानना है कि भाई पानी ना बहता रहे, बस बहता हुआ पानी इज समथिंग जो उनको पसंद है, और अगर पानी रुका हुआ है तो वो वेस्ट हो रहा है और वो एक तरीके से ऑटर्स को उत्तेजित करता है, गुस्से में ले आता है। Done? Okay. Two days later, Mijbil escaped from my bedroom as I entered it, and I turned to see his tail disappearing round the bend of the corridor that led to the bathroom. अभी यहाँ क्या दिया हुआ है कि ये पानी वाला इंसिडेंट हुआ ना, उसके दो दिन बाद उन्होंने नोटिस किया कि मिजबिल जो है वो अपने उनके जो कमरा है, ऑथर का कमरा, उससे ना गायब हो गया। और कहाँ गया वो? ऑथर देख पा रहे थे कि उसकी जो पूंछ है ना वो धीरे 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 गायब होते जाते हुए दिख रही थी उस कोने पे, उस बेंड पे जहां से बाथरूम आता है, यानी वो बाथरूम में जा रहा था। By the time I got there, जब तक वहां पर ऑथर पहुंचे, he was up on the end of the bathtub and fumbling at the chromium taps with his paws. तो जब तक ये पहुंचते हैं बाथरूम में देखने के लिए कि ये क्या कर रहा है, अ, मिजबिल, वो देखते हैं कि मिजबिल तब तक बाथ टब के ऊपरी एंड पे, हाई एंड पे, लास्ट एंड पे पहुंच चुका था और वहां पर वो जो नल बने हुए हैं, जो क्रोमियम के नल बने हुए हैं, उस पे पूरे अपने पॉज से जो है कोशिश कर रहा है, पंजों से कोशिश कर रहा है कि वो खुल जाए। तो इस तरीके से इनको मजा आता है पानी में ऑटर्स को खेलने में, इनका फेवरेट चीज है पानी में खेलना, ठीक है। तो वो पूरी कोशिश कर रहा है, फम्बलिंग यानी अपने कुछ भी हाथ से ऐसे ऐसे कुछ भी कर रहा है, आना जब आप यू नो पता नहीं होता आपको, स्किल पता नहीं होती, आप कुछ भी जब करते हो ना तभी उसको फम्बलिंग कहते हैं। तो वो अपने जो ये नल है उस पर बस अपने आप पंजे मारे जा रहे हैं, मारे जा रहे हैं कि भैया ये खुल जाए तो पानी निकले तो मैं उसमें खेलूं। क्लियर? चलिए वर्ड्स देखते हैं फटाफट से, फम्बलिंग और क्रोमियम। फम्बलिंग यानी trying to do something in a clumsy manner, बहुत ही हौच-पौच तरीके से जब आप कोई एक्टिविटी करते हो उसे कहते हैं फम्बलिंग, विच मीन्स अनाड़ी तरीके से कुछ करने की कोशिश करना। क्रोमियम क्या है? क्रोमियम एक सब्सटेंस है, hard white metal use to make taps. Metal होता है जिसे नल बनाते हैं, इसे क्रोमियम ही कहा जाता है। डन? ओके। दो दिन बाद मेरे शयन कक्ष में प्रवेश करते ही मिजबिल भाग गया और मैंने देखा कि उसकी पूंछ गलियारे के मोड़ की ओर गायब हो रही है और उस मोड़ से क्या आता है भाई, जो बाथरूम की ओर ले जाती है। जब तक मैं वहां पहुंचा वह बाथ टब के अंत तक पहुंच चुका था और अपने पंजों से क्रोमियम के नलों को खोलने की कोशिश कर रहा था। तो देख रहे हैं आप, एक बार उसने देख लिया ना कि इससे नल खुलता है, पानी आता है, तो वो खुद खोलने की कोशिश कर रहा है। चलो कोशिश कर रहा है पर नल खोल थोड़ी लेगा यार, ऑटर है, क्या ही कर लेगा ये। आगे पढ़ते हैं होता क्या है। I watched amazed. In less than a minute, he had turned the tap far enough to produce a trickle of water and after a moment or two achieved the full flow.
यहाँ ऑथर शॉक्ड थे, अमेज्ड थे, सरप्राइज्ड थे, क्योंकि उन्होंने देखा कि ऑटर ने आधे मिनट से भी कम समय में उस नल को इतना तो खोल दिया था कि उससे थोड़ा-थोड़ा पानी आए। यहाँ पर ट्रिकल ऑफ वाटर मतलब थोड़ा-थोड़ा जब पानी आता है ना ऐसे, उसे कहते हैं ट्रिकल। और फिर थोड़ी देर बाद उसने फिर कोशिश की और फाइनली पूरा जो जोर से पानी आता है पूरा फ्लो पानी का आने लगा। तो उसने पूरी कोशिश की एंड उसने नल ओपन कर लिया। ये चीज देखकर ऑथर सरप्राइज थे। He had been lucky to turn the tap the right way. On later occasions, he would sometimes screw it up still tighter, chittering with irritation and disappointment at the tap's failure to cooperate. क्या दिया हुआ है यहाँ पे कि इस बार ऑटर जो है लकी थे। अब देखिए जो नल होता है आपको ना एक डायरेक्शन में खोलना पड़ता है, घुमाना पड़ता है। अगर आप सही डायरेक्शन में करोगे टर्न तो वो खुल जाएगा, पानी आ जाएगा। अगर आप गलत डायरेक्शन में उसको टर्न करोगे तो वो और टाइट हो जाएगा और, और नहीं खुलेगा, राइट। तो लकी था उस दिन कि नल उसने सही डायरेक्शन में टर्न किया। कभी-कभी होता था कि वो नल खोलने की कोशिश करता बट उल्टी जगह पे कर गलत डायरेक्शन में टर्न कर लेता, तो वो और ज़्यादा टाइट हो जाता नल, और उसकी वजह से जो है वो इरिटेट होता कि भैया पानी नहीं आ रहा है, ये नल ना मेरे साथ कॉपरेट नहीं कर रहा है, और इसीलिए वो बहुत ज़्यादा इरिटेशन में ना अजीब अजीब आवाज़ें निकालते, चिटर करते, ताकि you know वो ये चीज़ दिखा सके कि भाई मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है, नल ना मेरी सुन नहीं रहा है। क्लियर? ओके, चलिए वर्ड्स देखते हैं। ट्रिकल और चिटरिंग। ट्रिकल मतलब flow in a small stream, बहुत ही थोड़ी सी लहर बहना पानी की, बूंद बूंद कर बहना, टपकना। चिटरिंग यानी मेक अ ट्विटरिंग और चैटरिंग साउंड, एक अलग ही तरीके की आवाज़ जो कि चहचहाना या बकबक टाइप की जो चह चह करके आवाज़ होती है उसे कहा जाता है चिटरिंग। डन? ओके, चलिए फटाफट से देखते हैं इसको हिंदी में। मैंने देखा, चकित हो गया। एक मिनट से भी कम समय में उसने पानी की बूंद बूंद निकालने के लिए नल को काफी हद तक खोल दिया था और एक या दो पल के बाद पानी का पूरा प्रवाह भी प्राप्त कर लिया था। वह नल को सही दिशा में मोड़ने में भाग्यशाली था। वह अन्य अवसरों पर नल को गलत दिशा में मोड़ देता था जिससे वह कस जाता, और जब पानी उसमें से नहीं बहता था तो Mijbil निराश हो जाता। तो Mijbil बड़े निराश हो जाते कि यार ये क्या है, मतलब मैं नल को खोल रहा हूँ, खुल नहीं रहा, पानी नहीं आ रहा, तो बड़े परेशान हो जाते और फिर अपना इरिटेशन शो करते। Clear? Okay. Very soon Midge would follow me without a lead and come to me when I called his name. अब धीरे धीरे क्या हुआ ना, अब मिज को बताने की जरूरत नहीं पड़ती कि आ जाओ मिज, या उसको ले जाने की जरूरत नहीं पड़ती थी। अब धीरे धीरे मिज जो है वो बिना किसी you know ऐसे डायरेक्शन दिए आ जाता था। इवन अगर ऑथर उसको बुलाते थे कि मिज या Mijbil, तो वो सुनकर ऑथर के पास आ जाता। He spent most of his, most of his time in play. Otter क्या करता पूरा टाइम, ज्यादातर अपना समय वो खेलने में बिताता। He spent hours shuffling a rubber ball round the room like a four-footed saucer player, using all four feet to dribble the ball, and he could also throw it with a powerful flick of the neck to surprising height and distance. कैसे खेलता वो बॉल से? वो क्या करता ना, बहुत घंटों तक जो एक बॉल है उसको अपने चार पैर हैं इसके, आप देख सकते हो, तो चारों पैर से ना वो बॉल को ड्रिबल करता। ड्रिबल मतलब ऐसे करके ड्रिबल करते हैं बॉल को, तो that is what is dribble करना, ठीक है। अभी वैसे बहुत ज़्यादा ही चल रहा है ड्रिबल ड्रिबल, जो रील फैंस हैं उनको पता चल गया होगा कि मैं किसकी बात कर रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ना वो ड्रिबल कर रहा है ऐसे बॉल को, और ये वो चारों पैर से करता था, ऐसा लगता है कि चार पैर वाला सॉसर प्लेयर है ये। साथ ही साथ वो इसको फेंक भी सकता था, थ्रो भी कर सकता बॉल को। कैसे? वो ना बॉल को अपना ये जो ये नेक होता है क्या, ये नेक है जो गर्डर, उसको ऐसे जोर से you know मारता ताकि उस झटके से बॉल जो है वो एक बहुत ज़्यादा बड़ी हाइट पे या बहुत ज़्यादा दूरी पे चली जाए। तो इस तरीके से स्मार्टली खेलता कौन, ऑटर या कह लीजिए मिज। क्लियर? चलिए वर्ड देख लो, flick. Flick means what? A quick light movement, झटका, यानी वो अपने गर्दन से एक झटका देता फटाफट बॉल को और वो ऊपर जाती या फिर थोड़ी दूर पे चली जाती। क्लियर? ओके। बहुत जल्द मिज बिना किसी मार्गदर्शन के मेरे पीछे चलता और जब मैं उसका नाम पुकारता तो वह मेरे पास आ जाता। उसका ज्यादातर समय खेल में ही बीतता था। वह रबर की गेंद को चार फुट के फुटबॉल खिलाड़ी की तरह कमरे के चार फुट नहीं, चार फुट मतलब यहाँ पे चार पैरों से, ठीक है, चार पैरों के फुटबॉल खिलाड़ी की तरह कमरे के चारों ओर घुमाने में घंटों बिताता। गेंद को ड्रिबल करने के लिए चारों पैरों का उपयोग करता और वह इसे गर्दन के एक शक्तिशाली झटके के साथ आश्चर्यजनक ऊंचाई और दूरी तक फेंक सकता था। तो आपसे पूछा जा सकता है कि मिज क्या करता था, तो जो पानी वाली एक्टिविटी है वो आपको पता होनी चाहिए, फिर बॉल से कैसे खेलता था वो पता होना चाहिए आगे जाके, क्योंकि बहुत इंफॉर्मेशन है। ये चैप्टर आपके लिए बहुत बड़ा है, बहुत सारी चीजें और आपको सारी चीजें ध्यान में रखनी है, तो कोशिश करना इसको एंजॉय करो, ठीक है, जैसे कि आप अपने पेट के बारे में पढ़ रहे हो, अदरवाइज बोरिंग हो गया ना आपके लिए तो आप सच्ची में भूल जाओगे, ठीक है। तो थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाना है खुद से, इसको मजे से पढ़ना है कि अरे वाह यार क्या जानवर है, क्या क्या चीजें कर रहा है। Clear? Okay. But the real play of an otter is when he lies on his back, movement and juggles with small objects between his paws. अब मुझे नहीं पता आपने कभी जगलिंग देखी है कि नहीं। कई लोग होते हैं ना जो ऐसे बहुत सारी चीजों को ऐसे बैलेंस करते हैं, लाइक वो ऐसे फेंकते हैं फिर दूसरी चीज को पकड़ लेते हैं, समझ आ रहा हो आई होप आपको। ये जगलिंग कहलाता है, यानी एक साथ उसी समय पे बहुत सारी चीजों को ना बैलेंस करना, संभालना, उसे जगल करना कहा जाता है। तो इसको भी जगलिंग पसंद थी, ऑटर जगलिंग कर लेता था। कैसे? सबसे ज्यादा इसको मजा आता था जब ये अपनी पीठ के बल लेट जाता, ठीक है, और छोटी-छोटी चीजें जो हैं वो अपने पंजों के बीच में जगल करता है, यानी जो छोटी-छोटी चीजें उसके पास कोशिश करता है एक समय पे उन सबको बैलेंस कर ले। Marbles were Mitch's favourite toys for this pastime, और जगलिंग करते वक्त उसका सबसे फेवरेट ऑब्जेक्ट होता था मार्बल्स। मार्बल्स क्या होते हैं? कंचे, ठीक है, तो कंचों को ना वो ऐसे ऐसे बैलेंस करता अपने पॉज के बीच में। He would lie on his back, पीठ के बल लेट जाता, rolling two or more of them up and down his wide flat belly without ever dropping onto the floor. तो उसकी बहुत बड़ा सा पेट है, बेली है और फ्लैट है, है ना, वाइड फ्लैट बेली, यानी मोटा पेट नहीं है उसका, फ्लैट बेली है, और वो लेट जाता है ऐसे, और उसके बाद बहुत दो चार कंचे जो है उनको ऐसे ऐसे हवा में उछालता और अपने पॉज के बीच में उसको बैलेंस करता। मतलब इमेजिन करो कितना इंटरेस्टिंग और एक्साइटिंग होगा इस क्रीचर को ऐसे करते हुए देखना। और आज तक कभी भी उसने एक भी कंचे को गिराया नहीं था फ्लोर पे, इतना बढ़िया जगलर था ये। Clear? Okay.
जगल्स का मतलब होता है continuously toss into the air and catch a number of objects so as to keep at least one in the air while handling the others. मतलब ऐसे आप उछालते हो ताकि एक हवा में रहे, फिर आपके बाकी आप हाथ में पकड़ लो, फिर फेंको फिर फेंको, तो ऐसे एक हवा में होता है, एक होता है, बहुत ही बढ़िया एक्टिविटी होती है, बट आपको बहुत फोकस चाहिए होता है, तो वो चीज़ होती है जगलिंग, यानी एक साथ कई चीज़ें संभालने का जो खेल होता है उसे आप कहते हो जगल करना। डन, ओके। लेकिन एक उदबिलाव का असली खेल तब होता जब वह अपनी पीठ के बल लेट जाता और अपने पंजों के बीच छोटी-छोटी वस्तुओं को एक साथ संभालने की कोशिश करता। इस क्रीड़ा के लिए कंचे मिज के पसंदीदा खिलौने थे। वह अपनी पीठ के बल लेट जाता और उनमें से दो या अधिक को अपने चौड़े सपाट पेट के ऊपर और नीचे घुमाता, बिना किसी को फर्श पर गिराए। तो ये नेक्स्ट एक्टिविटी है जो आपको पता होनी चाहिए about Midge. Done, okay. The days passed peacefully at Basra, but I dreaded the prospect of transporting Midge to England and to Camusfearna. होता क्या है कि, अ, यहाँ ऑथर बोलते हैं कि भाई दिन बीतते जा रहे थे और दिन बहुत ही शांति से, बहुत ही पीसफुली बीत रहे थे ऑटर के साथ। कहाँ पर? बसरा में, जहाँ पर ये रह रहे थे। But I dreaded the prospect. But author कहते हैं कि मुझे इस बात का सोच सोच के डर लग रहा था कि मैं जब मिज को इंग्लैंड लेके जाऊंगा, क्योंकि वो वहीं रहते हैं कैमस फियरना में, तो मैं इंग्लैंड लेके जाऊंगा, फिर इंग्लैंड से कैमस फियरना जब लेके जाऊंगा, तो मतलब वो चीज़ मेरे लिए बहुत अजीब डरावनी बात थी, क्योंकि ऑब्वियसली वो चलकर तो जाएंगे नहीं, बाय रोड भी नहीं जाएंगे, बाय फ्लाइट जाएंगे, और फ्लाइट में मिज को लेकर जाना वहां तक, इनको ये सोच सोच कर ही डर लग रहा था। The British airline to London would not fly animals, so I booked a flight to Paris on another airline and from there to London. अब ब्रिटिश एयरलाइन होती ना तो वो डायरेक्टली लंदन पहुंच जाते, बट ब्रिटिश एयरलाइन का रूल है कि वो एनिमल्स को, जानवरों को फ्लाइट में अलाउ नहीं करते, तो डेफिनेटली मिज को छोड़ के तो जा नहीं सकते थे, तो इनके पास रास्ता बचता है दूसरी फ्लाइट बुक करना। अब दूसरी फ्लाइट जो है वो डायरेक्टली लंदन नहीं जा रही, वो पेरिस तक लेके जाएगी ऑथर को, और फिर पेरिस से इनको एक और, अ, फ्लाइट क्लैश करनी पड़ेगी जो कि इनको लंदन लेके जाएगी। तो इन्होंने फिर दो टिकट्स बुक करी, जो कि एक था फ्रॉम बसरा टू पेरिस और from Paris to London. Clear? चलिए वर्ड्स देखिए, dreaded the prospect. It is was in great fear of something that would happen in the future. संभावना से डरना कि भैया किसी ऐसी चीज से डरना जो फ्यूचर में हो सकता है और वो सोच सोच के आप डर रहे हो, that is dreaded the prospect. Clear? Okay, चलिए फटाफट से इसका हिंदी में देखते हैं मीनिंग। सो तृतीय भाग में दिया हुआ है, बसरा ने दिन शांति, बसरा में दिन शांति से बीत गए, लेकिन मुझे मिज को इंग्लैंड और कैमस फियरना ले जाने की संभावना से डर लग रहा था। लंदन जाने के लिए ब्रिटिश एयरलाइन में जानवरों की अनुमति नहीं थी, इसीलिए मैंने पेरिस के लिए एक और एयरलाइन बुक की और वहां से लंदन के लिए एक और उड़ान बुक की। तो उन्होंने एक उड़ान बुक की कहाँ से कहाँ तक, पेरिस से लेके, सॉरी बसरा से लेके पेरिस तक, फिर उन्होंने किया पेरिस से लेके लंदन तक। तो अब एयरलाइन का इशू तो सॉल्व हो गया, बट इसके साथ एक और चीज आती है, वो पढ़ते हैं।
The airline insisted that Midge should be packed into a box not more than 18 inches square to be carried on the floor at my feet. I had a box made and an hour before we started, I put Midge into the box so that he would become accustomed to it and left for a hurried meal. अब इस एयरलाइन ने अलाउ तो किया हुआ था जानवरों को, बट इनका एक रूल था कि आपको जो भी जानवर है उसे एक डब्बे में बंद करके आना है। वो डब्बा 18 स्क्वायर, यानी कि ये जो इंचेस स्क्वायर है ये एरिया है, ठीक है, इतने वर्ग से ज्यादा का नहीं होना चाहिए डब्बा, और वो डब्बे में आप इस जानवर को बंद करके आएंगे। तो ये चीज अब इन्हें करनी पड़ेगी। और ये जो डब्बा है वो जो यात्री है वो अपने पैरों के नीचे रखकर फ्लाइट में ट्रैवल कर सकते हैं। अब ऑब्वियसली इनको लेके तो जाना ही है मिज को, और कोई रास्ता भी नहीं है, दूसरी एयरलाइन भी नहीं है, तो इन्हों को, इनको ये जो बॉक्स है वो बनवाना पड़ा। तो इन्होंने एक बॉक्स बनवाया उतने ही साइज का जो एयरलाइन ने कहा था, और फ्लाइट के एक घंटे पहले, लाइक जब ये एयरपोर्ट के लिए निकलते ना, उसके एक घंटे पहले इन्होंने मिज को बॉक्स में बंद कर दिया। किस रीजन से बंद किया? इनको लग रहा था कि भाई मैं अगर उस वक्त बंद करूंगा तो मिज के लिए थोड़ी नई जगह हो जाएगी, घुटन महसूस होगी उसको, बट अगर मैं उसको एक घंटे पहले बंद कर दूंगा तो इस बॉक्स का वो आदी हो जाएगा, अकस्टम्ड हो जाएगा कि हाँ ठीक है बॉक्स ही है, एक घंटे बाद तक उसको लगने लगेगा नॉर्मल है। तो इसीलिए ऑथर ने क्या किया, उसको एक बॉक्स में बंद कर दिया और फिर उसको उस बॉक्स को वहां छोड़कर ये फटाफट से खाना खाने चले गए, left for a hurried meal. Clear? चलिए वर्ड देखिए, अकस्टम्ड विच मीन्स फैमिलियर, यानी आदी हो जाना। तो किसी चीज का जब आप आदी हो जाते हो, आप अकस्टम्ड हो जाते हो, दैट इज व्हाट इज कि भाई आपको आदत हो जाती है। क्लियर? ओके, अब हिंदी में देखते हैं इसको। एयरलाइन ने जोर देकर कहा कि मिज को एक डिब्बे में पैक किया जाना चाहिए जो 18 इंच वर्ग से अधिक ना हो, जो मेरे पैरों की तरफ फर्श पर ले जाया जाए, यानी जो फ्लाइट है उसका फ्लोर। मैंने एक डिब्बा बनवाया और हमारे निकलने के एक घंटे पहले मैंने मिज को डिब्बे में डाल दिया ताकि वह इसका आदी हो जाए, और मैं जल्दी जल्दी खाना खे-, खाने के लिए निकल पड़ा। भाई टाइम कम है, फटाफट से जाऊं, खाना खा के आऊं, तब तक उन्होंने बॉक्स में मिज को बंद कर दिया। अब इस वजह से एक बहुत अजीब इंसिडेंट होगा, वो पढ़ लेते हैं। When I returned, there was an appalling spectacle. जब इन्होंने देखा तो एक बहुत ही भयावह नजारा इनको देखने को मिला। There was complete silence from the box. Box से कोई आवाज नहीं आ रही थी, पूरी तरीके से साइलेंस था, यानी कि डेफिनेटली इनको डर लग रहा था कि कहीं मिज को कुछ हो तो नहीं गया है इस डब्बे के अंदर। But from its air holes and chinks around the lid, blood had trickled and dried. But इस डब्बे में ना एक होल बना हुआ था जिससे यू नो अंदर एयर जाती रहेगी तो उसको ब्रीदिंग में प्रॉब्लम ना होगा, तो एयर होल। साथ ही साथ जब आप डब्बा बंद करते हो तो साइड से भी कुछ एरियाज होते हैं जहाँ से हवा जाती है, तो वो एरियाज और ये एयर होल से खून बहा था और वो खून बहने के बाद वहां सूख चुका था, तो ये डर गए कि पता नहीं क्या हुआ है।
Blood had trickled and dried. I whipped off the lock and tore open the lid, and Midge, exhausted and blood spattered, whimpered and caught at my leg. हुआ क्या, जैसे ही इन्होंने ये देखा भैया डर गए ये, तो इन्होंने फटाफट से जो भी लॉक वॉक लगा हुआ था सब निकाल दिया, जो लिड था उसको फाड़ के फेंक दिया उन्होंने फटाफट से, ताकि वो देखें कि मिज कैसा है। अंदर उन्होंने देखा कि मिज थका हुआ था, पूरा खून में, खून के you know उसको, आ, धब्बे लगे हुए थे, क्योंकि वो कोशिश कर रहा था कि मैं बाहर निकलूं और उस चक्कर में उसको लग गई, खून निकल रहा था और वो ढ-, बहुत ज़्यादा थक चुका था, इसीलिए कोई मूवमेंट या अब कोई you know आवाज़ नहीं आ रही थी और इसलिए साइलेंस था। और ये जैसे ही मिज देखता है अपने ओनर को, वो एकदम से रोने लगता है और जाके पैर पकड़ लेता है किसका, मैक्सवेल का। क्लियर? चलिए बहुत सारे वर्ड्स हैं, देखते हैं। सबसे पहले एन अपैलिंग स्पेक्टेकल। स्पेक्टेकल नजारा होता है, अपैलिंग बहुत ही भयावह, सो शॉकिंग सीन, ठीक है, एक भयावह तमाशा या एक भयावह नजारा। चिंक्स होती है एक नैरो ओपनिंग, ये छोटी सी ओपनिंग होती है, एक संकीर्ण छिद्र। ट्रिकल्ड होता है ड्रिप या फ्लो, यानी कि बहा था, सो प्रवाह हुआ किसका, खून का, तो खून बहना इस यहाँ पर बोलेंगे ट्रिकल हुआ है। क्लियर? नेक्स्ट वर्ड पे आ जाते हैं जो विप्ड है, which means whipped off, quickly took off, फटाफट से निकाल दिया, जल्दी से हटा दिया। Blood spattered covered with drops और स्पॉट्स ऑफ ब्लड, धब्बे थे खून के, सो खून की बूंदें या धब्बों से ढका हुआ। विम्पर्ड यानी रोना, so make sound expressing pain, बच्चे का सा रोना, जैसे बच्चे नहीं रोते जब दर्द में होते हैं, वैसे ही यहाँ पर Mijbil भी रो रहा था। डन, ओके। जब मैं वापस लौटा तो वहाँ एक भयावह नजारा था। डिब्बे से कोई आवाज नहीं आ रही थी, पूरी तरह से सन्नाटा था, लेकिन इसके हवा के लिए दिए गए छेद और ढक्कन के चारों ओर से खून बह रहा था और वो सूख चुका था। मैंने ताला तोड़ दिया और ढक्कन को फाड़ दिया और मिज थका हुआ और खून से लथपथ कराया और मेरे पैर को पकड़ लिया। तो thank God मिज ठीक है, उसको कुछ हुआ नहीं, थोड़ी बहुत लग गई है बेचारे को, इसलिए खून वून निकला है, बट एटलीस्ट ये जिंदा है। तो वही चीज़ सोचकर डर रहे थे ऑथर और फाइनली ये हुआ है, बेचारा परेशान हो गया, उसको लग रहा था पता नहीं मेरे को कहाँ छोड़ दिया, तो बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था और इसीलिए ये इंसिडेंट हो गया। अब एक और परेशानी, अभी परेशानियां खत्म नहीं हुई हैं, पढ़ते हैं। He had torn the lining of the box to shreds when I removed the last of it so that there were no cutting edges left. It was just 10 minutes until the time of the flight and the airport was 5 miles distant. I put the miserable Midge back into the box, holding down the lid with my hand. हुआ क्या कि मिज ने ना जो लाइनिंग होती है ना बॉक्स की, जो बहुत ही नुकीली होती है, उसको ना पूरा टुकड़ों में, श्रेड्स में, आ, काट के फेंकने की कोशिश की थी, इसीलिए उसको लग गई थी। तो इन्होंने क्या किया, ऑथर ने फटाफट से वो जो लाइनिंग है उसको निकाल के फेंका ताकि कोई भी नुकीला भाग ना रहे और उसको और ना लगे। और अब समय बचा था फ्लाइट में सिर्फ 10 मिनट का, और जो एयरपोर्ट है वो पाँच मील की दूरी पे था। और ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि फ़्लाइट रुकती नहीं है आपके लिए, राइट? कभी ऐसे डिले हो गया, कोई स्पेशल केस है तो अलग बात है, बट फ़्लाइट रुकती नहीं है। तो 10 मिनट बचे हैं, पाँच मील की दूरी तय करनी है, बहुत ज़्यादा ये परेशान हो गए। इन्होंने फटाफट से मिज जो इतनी बुरी हालत में है उसको बॉक्स में डाला। अब इस पर भी प्रश्न आएगा आपको कि इससे आपको क्या पता चलता है, मतलब क्या ऑथर को इतने भी इमोशंस नहीं थे कि वो बेचारा परेशान है, आप उसको बॉक्स में डाल के जा रहे हो? नहीं, ऑथर उसके लिए परेशान है, वो उसको घर ले जाना चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने बॉक्स में उसको रखा, क्योंकि ऑब्वियसली बॉक्स में मिज को लाना कंपल्सरी था, तभी वो फ्लाइट में एंट्री देते। तो इसीलिए उन्होंने फटाफट से मिज को रखा बॉक्स में और लिड अपने हाथ में पकड़ाया उन्होंने और फटाफट से अब निकलेंगे एयरपोर्ट के लिए, ठीक है। वर्ड देख लो, shreds which means tear into pieces, बिखरना, लाइक ऐसे टुकड़ों में काट देना या टुकड़ों में फाड़ देना, उसे श्रेड्स कहते हैं। क्लियर? ओके। नेक्स्ट इसका हिंदी देखते हैं। उसने डिब्बे की परत को टुकड़ों में फाड़ दिया था जब मैंने इसके आखिरी हिस्से को हटा दिया ताकि कोई नुकीले किनारे ना बचे। तब उड़ान भरने के समय में मैं केवल 10 मिनट थे और हवाई अड्डा 5 मील दूर था। मैंने दुखी मिर्च को अपने हाथ से ढक्कन को पकड़े हुए वापस डिब्बे में डाल दिया। अब देखते हैं ये पहुंचते हैं कि नहीं फ्लाइट के लिए, कि फ्लाइट कैच ही नहीं कर पाएंगे। I sat in the back of the car with the box beside me as the driver tore through the streets of Basra like a ricocheting bullet. अब हुआ क्या, ये फटाफट से कार में पीछे बैठ गए मिज के साथ और उन्होंने बॉक्स जो है अपने पास में रख दिया और ड्राइवर जो है वो ऐसे भगा रहा था गाड़ी जैसे कि एक रिकोशेटिंग बुलेट हो। ये बुलेट कैसी होती है, ये जाती है टकराती है फिर वापस आती है, जाती है टकराती है वापस आती है, तो इतने फटाफट फटाफट स्पीड में होता है। वैसे ही ये गाड़ी चला रहा था बिल्कुल बसरा के रास्तों पे ऐसे फटाफट से हम्म करके, ताकि you know फटाफट से वो कहाँ पहुंचा दे ऑथर को, एयरपोर्ट पे। The aircraft was waiting to take off. बस अब एयरक्राफ्ट जो है वो उड़ने के लिए तैयार ही था। I was rushed through it by infuriated officials. जैसे तैसे जो ये बिल्कुल गुस्से में आ चुके थे ना वहाँ के लोग, उन्होंने इनको फ्लाइट तक पहुंचाया, क्योंकि ये था कि भाई निकलने के पहले पहुंच गए फ्लाइट के, बट ये गुस्से में थे कि इतना डीले थोड़ी होता है, बट जैसे तैसे इनको पहुंचा दिया। Luckily the seat booked for me was at the extreme front. और ये खुश थे कि मेरी जो सीट थी वो बिल्कुल आखिरी में नहीं थी, नहीं तो और लेट हो जाता। आ, पहली ही सीट थी, फ्रंट सीट थी, तो ये फटाफट से जाके वहां पर बैठ गए। डन। तो फाइट, फाइनली फ्लाइट तो कैच कर लिया, बट अभी भी चीज़ें खत्म ही नहीं हुई, अभी बड़ी एक्साइटिंग सा इंसिडेंट होगा कहाँ, फ्लाइट के अंदर। पहले ये वर्ड पढ़ लेते हैं, रिकोशेटिंग बुलेट। A bullet which changes direction after hitting a surface. जैसे एक सरफेस पे अगर वो गोली लगती है ना तो वो अपना पूरा डायरेक्शन जो है वो चेंज कर लेती है, सतह से टकराने के बाद दिशा बदलने वाली गोली। इनफ्यूरिएटेड यानी वेरी एंग्री, जिसका मतलब होता है क्रोधित, बड़े क्रोधित थे ये, बहुत गुस्से में आ चुके थे ये ऑफिशियल्स। वैसे भी फ्यूरियस वर्ड हम एंगर के लिए यूज करते हैं, जब कोई बहुत एंग्री होता है हम कहते हैं ही इज वेरी फ्यूरियस, या वेरी नहीं sorry he is furious. Clear? Okay. अब हिंदी में देखते हैं। मैं अपने बगल में डिब्बे के साथ कार की पिछली सीट पर बैठ गया। चालक ने बसरा की सड़कों पर एक गोली की तरह गाड़ी चलाई। विमान उड़ने भरने की प्रतीक्षा कर रहा था, उड़ान भरने की प्रतीक्षा कर रहा था और क्रोधित अधिकारियों ने मुझे उसके पास पहुंचाया। सौभाग्य से मेरे लिए बुक की गई सीट सबसे आ गई थी। तो अब फाइनली ये सीट पर बैठ चुके हैं। I covered the floor around my feet with newspapers, rang for the air hostess and gave her a parcel of fish for Midge to keep in a cool place. Finally ये जो है इन्होंने क्या किया, अपने पैरों के इधर पर ना न्यूज़पेपर्स बिछा दिए और फटाफट से उन्होंने वो बेल बजाई, जिससे ना एयर होस्टेस को पता चल जाता है कि इस इस सीट पर जो भी पैसेंजर है उसे कोई हेल्प की ज़रूरत है। जैसे ही एयर होस्टेस आई इनकी सीट के इधर, इन्होंने एक पार्सल दिया जिसमें मछली थी, फिश थी, मिज जो खाएगा, और उसको बोला कि किसी ठंडी जगह पर इसको रख दो। I took her into my confidence about the events of the last half an hour. और पिछले आधे घंटे में जो भी घटनाएं हुई है ना, वो सब एयर होस्टेस को उन्होंने अच्छे से बताई ताकि वो एयर होस्टेस का विश्वास जीत ले। I have retained the most profound admiration for that air hostess. She was the very queen of her kind. और ऑथर कहते हैं कि वो जो पर्टिकुलर एयर होस्टेस थी, मैं हमेशा उसके बारे में you know अच्छा ही सोचूंगा, मैं हमेशा उसको एडमायर करूंगा, क्योंकि वो जो लेडी थी एयर होस्टेस वो बहुत अच्छी थी। वो अपने काइंड में, यानी कि एयर होस्टेस का जो क्रू है उसमें एक क्वीन थी, एक रानी थी, क्योंकि उसने बहुत मदद की थी किसकी, नरेटर की। क्लियर? चलिए वर्ड्स देख लीजिए। Took into my confidence, here shared with her my experiences और सीक्रेट्स। यहाँ पे मतलब है कि उन्होंने अपने सीक्रेट एक्सपीरियंस, जो भी सिचुएशन है वो शेयर की, उसे अपने विश्वास में ले लिया। प्रोफाउंड यानी बहुत गहरा, इंटेंस, तो बहुत ही गहरा एडमिरेशन है उनका एयर होस्टेस के लिए। ठीक है, चलिए अब इसको हिंदी में देखते हैं। मैंने अपने पैरों के चारों ओर फर्श को अखबारों से ढक दिया, एयर होस्टेस को बुलाने के लिए घंटी बजाई और उसे ठंडी जगह पर रखने के लिए मछली का एक पार्सल जो मिज के लिए था वो दिया। मैंने उसे पिछले आधे घंटे की घटनाओं के बारे में बताकर अपने विश्वास में लिया और मैंने उस एयर होस्टेस के लिए सबसे गहरी प्रशंसा बरकरार रखी है। वह अपनी तरह की रानी थी, यानी कि वो बहुत ही बढ़िया you know crew member थी। और एयर होस्टेस को वैसे भी ऐसा होता है कि उन्हें सारे पैसेंजर्स की जर्नी को बहुत ही you know आरामदायक और you know comfortable बनाना पड़ता है कि उनको कोई भी इशू हो तो वो उनका क्लियर कर दे, कोई प्रॉब्लम ना आए फ्लाइट में। तो इस तरीके से वो असिस्टेंस देगी किसको, ऑथर को। अब देखिए वो किस तरीके से मदद करने वाली है। She suggested that I might prefer to have my pet on my knee and I could have kissed her hand in the depth of my gratitude. But not knowing otters, I was quite unprepared for what followed. तो इन्होंने क्या बोला, एयर होस्टेस बहुत अच्छी थी, तो उन्होंने बोला कि मुझे लगता है कि आप अपने पेट को, अपने पालतू जानवर को अपने पैरों पे बिठा कर ले जाना चाहोगे, मतलब आपको लग रहा होगा कि नहीं ये नीचे क्यों बैठा है, मैं अपने साथ बिठा के इसको ले जाऊँ। तो उन्होंने बोला कि आपको अलाउड है, परमिशन दे दी, इतनी अच्छी एयर होस्टेस है। और ये सुनकर ऑथर इतने खुश हो गए कि उनको लग रहा था कि मैं एयर होस्टेस के हाथ पर किस कर दूं, ये चीज़ दिखाने के लिए कि मैं कितना थैंकफुल हूँ। बट येस, अभी तक वो ऑटर्स को जानते नहीं थे इतना, तो आगे क्या होने वाला था उसके लिए वो बिल्कुल प्रिपेयर्ड नहीं थे, इसीलिए उन्होंने ये डिसीजन को एक्सेप्ट किया, इस परमिशन को उन्होंने फॉलो किया। अब क्या होगा पढ़ेंगे, पहले इसको हिंदी में देखते हैं। उसने सुझाव दिया कि मैं अपने पालतू जानवर को अपने घुटने पर रखना पसंद करूंगा और मैं अपनी कृतज्ञता की गहराई में उसका हाथ चूम सकता था, लेकिन उदबिलाव को नहीं जानने की वजह से मैं इसके बाद जो हुआ उसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं था। और वो क्या हुआ है पढ़ते हैं।
Midge was out of the box in a flash. उन्होंने जैसे ही डब्बा खोला, मिज जो स्पीड से बाहर निकला है उस बॉक्स से, and he disappeared at high speed down the aircraft. और वो गुम, मतलब गायब हो गया, वो निकला और स्पीड में पीछे फ्लाइट की तरफ चला गया, यानी पीछे पीछे एयरप्लेन में चला गया। तो ये बहुत बड़ी बात है, मतलब फ्लाइट में सब ट्रैवल कर रहे हो और एकदम से एक जानवर आ जाए तो कैसा होगा experience, right? There was squawks and shrieks and a woman stood up on her seat screaming out, a rat, a rat. एकदम से सारे पैसेंजर्स बहुत ज़्यादा, um, यू नो एंशियस हो गए, सब चिल्लाए जा रहे हैं, अरे क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। और एक लेडी तो इतनी डर गई थी कि वो अपनी सीट पे खड़ी हो गई और इसको देखकर ऑटर को बोलती है, अरे एक चूहा, एक चूहा है, क्योंकि उनको लगा कि एक रैट है। I caught sight of Midge's tail disappearing beneath the legs of a portly white turbaned Indian. Finally, author ने देखा कि ऑटर की मतलब जो पूंछ है वो किस साइड जा रही है, जहां पर ये एक पोटली यानी मोटू से, ठीक है, एक वाइट टर्बन, वाइट पगड़ी पहने हुए इंडियन मैन थे और उनके यहाँ पर उन्होंने देखा कि कौन गया है, मिज। किसने देखा? ऑथर ने। फटाफट से वर्ड्स देखो। फ्लैश का मतलब वेरी क्विकली, बहुत बहुत जल्दी। स्क्वैक्स एंड श्रीक्स यानी येलिंग, चिल्लाना, सब चिल्लाने लग गए। और पोटली का मतलब स्टाउट यानी मोटा होता है। तो एक मोटे से सफेद पगड़ी पहने हुए इंडियन बैठे हुए थे, जैसे आप इमेज में देख सकते हो, और वहां पर उन्होंने ऑटर को देखा। क्लियर? मिज एक झटके से डिब्बे से बाहर आ गया और विमान में नीचे तेज गति से गायब हो गया। चीख पुकार मची हुई थी और एक महिला अपनी सीट पर खड़ी होकर चिल्ला रही थी, एक चूहा, एक चूहा। मैंने मिज की पूंछ को एक सफेद पगड़ी वाले भारतीय के पैरों के नीचे से गायब होते देखा। अब ये इन्होंने देख लिया है तो अब ये पकड़ने की कोशिश करेंगे मिज को। उसमें भी बड़ा कॉमिक इंसिडेंट होगा, देखते हैं। Diving for it I missed but found my face covered in curry. हुआ क्या ना, जब ऑब्वियसली फ्लाइट में एयर होस्टेस खाना सर्व करते हैं ना सबको, तो खाना सर्व किया होगा तो कोई करी यानी कि कोई ऐसी लिक्विड वाली सब्जी खा रहा होगा, तो ये जो एकदम से जंप किया इन्होंने ऑटर को पकड़ने के लिए, ऑटर तो हाथ नहीं आया पर उनका पूरा मुंह सब्जी में चला गया था, पूरा मुंह कड़ी से कवर हो गया था। वैसा एक इंडियन मूवी का सीन भी है राजपाल यादव जी का या जॉनी लीवर जी का, तो डेफिनेटली आपको याद आ रहा होगा जॉनी लीवर जी का ऐसा सीन है, तो वो चीज़ जो है सेम यहाँ पर इनके साथ हुई थी। Perhaps, said the air hostess with the most charming smile, it would be better if you resumed your seat and I will find the animal and bring it to you. अब एयर होस्टेस देखिए कितनी मदद करी है, वो आई और बहुत अच्छे से एक स्माइल अपने चेहरे पे रखते हुए बोला उन्होंने कि आप कृपया जाके अपनी सीट पे बैठ जाइए, मैं जाके ऑटर को ढूंढती हूँ और उसको आपके लिए लेकर आती हूँ। क्लियर? चलिए अब इसी को हिंदी में देखते हैं। मिज को पकड़ने के लिए मैंने झपट्टा मारा पर मैं चूक गया, लेकिन मेरा चेहरा करी से ढका हुआ था। शायद सबसे आकर्षक मुस्कान के साथ एयर होस्टेस ने कहा, यह बेहतर होगा कि आप अपनी सीट पर फिर से बैठें और मैं जानवर को ढूंढ लूंगी और आपके पास ले आऊंगी। अब देखते ही ऑटर को ढूंढ पाती हैं और लेकर आ पाती हैं कि नहीं।
I returned to my seat. I was craning my neck trying to follow the hunt when suddenly I heard from my feet a distressed chitter of recognition and welcome, and Midge bounded onto my knee and began to nuzzle my face and my cheek and my neck. Finally क्या हुआ, ये अपनी सीट पे जाके बैठ गए, बट ऐसे थोड़ी बैठ जाएंगे, हाँ ठीक है खुद ही ले आएगी एयर होस्टेस, नहीं, वो बैठ के ना अपनी जो गर्दन है, ऐसे नहीं जब हम देखते हैं कि हाँ क्या हो रहा है ऐसे ऐसे करके, उसे कहा जाता है क्रेनिंग ऑफ द नेक, यानी गर्दन बाहर निकाल के आप देख रहे होते हो। तो वो ढूंढ रहे थे कि ऑर्डर मिला कि नहीं। फाइनली उनको उनके पैरों के इधर से ना एक ऐसी आवाज़ सुनाई दी जो जानी पहचानी थी और साथ ही साथ बड़ी वेलकमिंग सी आवाज़ थी। और वो कौन था भैया? मिज था, जो कि फटाफट से इनके घुटनों पे आके पकड़ के बैठ गया घुटने को, और अपना जो नाक है ना वो ऐसे ऐसे तरीके से रगड़ने लगा, कहाँ उनके चेहरे और उनके नेक पे। क्लियर? ओके, वर्ड देखते हैं craning, stretch out one's body और neck in order to see something. अपनी बॉडी या अपने नेक को ऐसे स्ट्रेच आउट करना ताकि आप कुछ देख पाओ। सो, कुछ देखने के लिए अपने शरीर या गर्दन को स्ट्रेच करना। Bounded on to climbed up quickly, यानी कि ऊपर से फटाफट से चढ़ गया वो घुटने पे, जल्दी से ऊपर चढ़ गया। और नजल यानी to rub gently with the nose, नाक से दबाना या रगड़ना, उसे कहते हैं क्या? नजल। डन? ओके, फटाफट से इसका हिंदी देखो। मैं अपनी सीट पर वापस आ गया। मैं मिज को ढूंढने के लिए अपनी गर्दन आगे कर रहा था, जब अचानक मैंने अपने पैरों के यहाँ एक जानी पहचानी सी आवाज सुनी और मिज मेरे घुटने से बंध गया और मेरे चेहरे और मेरी गर्दन को सूंघने लगा या नाक से इस तरीके से दबाने लगा। क्लियर? ओके, तो फाइनली मिज तो मिल गया है, थैंक गॉड। और ये था आपका तीसरा part of the story. Finally आते हैं चौथे पार्ट पे, जो अच्छा है, मजेदार है ये सीन। इसमें भी थोड़ी कॉमेडी होगी एंड में, बट इसमें आप बहुत सारी इंफॉर्मेशन जानोगे। तो ये फैक्ट्स वगैरह की बात करने वाला है, तो ध्यान से सुनना है, ठीक है। After an eventful journey, Maxwell and his otter reach London, where he has a flat. Finally, इतनी सारी चीजें होने के बाद ये पहुंच जाते हैं लंदन, जहां पर मैक्सवेल का क्या है, एक फ्लैट है। Midge and I remained in London for nearly a month. और वहां पर मिजबिल और ऑथर करीबन एक महीने के लिए रुके थे। He would play for hours with a selection of toys, ping pong balls, marbles, rubber fruit and a terrapin shell that I had brought back from his native marshes. अब मिज जो है और ये जो है हमेशा लंदन में नहीं रह रहे थे, एक महीने के लिए रुके थे और वहां पर ये घंटों तक बस खेलता रहता था क्योंकि इसको खेलना बहुत ज़्यादा पसंद है। किससे खेलता था? इसके कुछ चहीते खिलौने थे, कुछ टॉयज थे, जैसे पिंग पोंग बॉल, ऐसी बॉल नहीं होती जो ऐसे टप्पा नीचे फेंकते ऊपर आती है, ऐसे उसे उछलती रहती है, उसे पिंग पोंग बॉल कहते हैं। तो ये बॉल थी उसके पास, वो खेलता था। देन मार्बल्स, कंचे थे, रबर फ्रूट यानी फ्रूट्स थे बट रबर के बने हुए, प्लास्टिक के बने हुए, एंड अ टेरेपिन शेल, एक क्या था, खोल था जो कि वो लेकर आए थे उसकी जगह से, जहां से वो आया था ना टिग्रिस मार्शेस से, वहां से वो उसके लिए वो शेल लेकर आए थे। फटाफट से देख लेते हैं मीनिंग ऑफ टेरेपिन शेल, ये होता क्या है। The shell of small turtle found in North America.
नॉर्थ अमेरिका में पाए जाने वाला एक शेल होता है टर्टल का, उसे कहते हैं। सो छोटे कछुए का खोल जो उत्तरी अमेरिका में पाया जाता है, वो खोल ला के दिया था इन्होंने इसको मिज को, और वो उससे खेला करता था। ठीक है, चलिए इसी को हिंदी में देखते हैं। चतुर्थ भाग में कहा गया है, एक घटनापूर्ण यात्रा के बाद मैक्सवेल और उसका उदबिलाव लंदन पहुँचते हैं, जहाँ उनका एक फ्लैट है, एक घर है। मिज और मैं करीब एक महीने तक लंदन में रहे और वहाँ खिलौनों से, जो कि है पिंग पोंग बॉल, कंचे, रबर के बने फल और एक खोल के साथ घंटों तक जो ये मिज है वो खेलता था, जिसे मैं उसके मूल दलदल से वापस लाया था। क्या लेकर आए थे मूल दलदल से? ये जो टेरेपिन शेल है ना, जो खोल है कछुए की, वो लेकर आए थे वो उस मार्शेस से। और इन सब खिलौनों से कौन खेलता रहता था? Otter. Done, okay. With the ping pong ball, he invented a game of his own which could keep him engrossed for up to half an hour at a time. ये जो पर्टिकुलर गेम है ये आपको प्रूव करेगा द इंटेलिजेंस ऑफ ऑटर, कि ऑटर कितना ज़्यादा, या इंटेलिजेंस ऑफ मिज बोल देते हैं कि कितना ज़्यादा ये जो है, अ, इंटेलिजेंट था ऑटर, कि उसको मतलब इतना दिमाग था कि वो अपना एक खुद का नया गेम इन्वेंट कर लेता है और वो गेम क्या है वो पढ़ते हैं। ठीक है, तो आपको क्वेश्चन अगर आता है कि क्या मिज इंटेलिजेंट था, तो आप कैसे प्रूव करोगे इस पर्टिकुलर गेम से। ठीक है, चलिए फटाफट से गेम पढ़ लेते हैं। With the ping pong ball he invented a game. उसने वो गेम जो ये टप्पा खाती ना बॉल, उससे इन्वेंट किया था। उसके हिसाब से this ball could keep him engrossed for up to half an hour at a time. एक समय पे आधे घंटे तक ये बॉल वाला गेम इसको जो है पूरी तरीके से इंग्रोस्ड रखता था। इंग्रोस्ड यानी कि वो पूरी तरीके से बिजी रहता था ऑटर इस गेम को खेलने के लिए। एक बार में आधे घंटे तक वो उसको गेम को खेलता रहता था। A suitcase that I had taken to Iraq had become damaged on the journey home. अब यहाँ ऑथर बोलते हैं कि एक बार जब ये इराक जा रहे थे ना, तो इनका एक सूटकेस जो है वो खराब हो गया था, मतलब थोड़ा सा डैमेज हो गया था। So that the lid when closed remain at a slope from one end to the another. तो ऐसा था कि इतना खराब हो गया था कि जो उसका ऊपर का, मतलब ये जो बंद करते हैं ना जब सूटकेस जो लिड होता है, जब आप उसको बंद करें तो वो पूरी तरीके से बंद ना होकर ऐसे उठा हुआ था, तो एक स्लोप था, यानी ऐसे यू नो ऐसे एक क्या बोलूँ, ऐसे स्लोपी टाइप का बन गया था। तो जैसे कोई चीज़ रखोगे तो नीचे आ जाएगी, ठीक है, तो क्या एंगल पे आ गया था। Midge discovered that he, that if he placed the ball on the high end, it would run down the length of the suitcase. तो उसने क्या देखा कि भई ये जो सूटकेस है वो थोड़ा सा उठा हुआ है, तो अगर मिज जो है बॉल सबसे ऊपरी तरफ रखेगा ना उस सूटकेस की, तो बॉल नीचे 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 लुढ़क कर आ जाएगी। तो उसने ये गेम इन्वेंट कर लिया। अब वो खेलता कैसे था बात करेंगे, पहले एनग्रोस्ड का मीनिंग देख लीजिए। Engrossed is completely interested in, किसी चीज में तल्लीन हो जाना, बिल्कुल खो जाना, वो होता है एनग्रोस्ड होना। डन, चलिए इसी को हिंदी में देखते हैं।
पिंग पोंग बॉल के साथ उसने अपने खुद के एक खेल का आविष्कार किया जो उसे एक बार में आधे घंटे तक तल्लीन रख सकता था। एक सूटकेस जिसे मैं इराक ले गया था घर की ओर यात्रा में टूट गया था। तो वो टूट गया था थोड़ा। कैसे टूटा था? जब उसको बंद करते तो ढक्कन बंद होने पर एक छोर से दूसरे छोर तक ढलान पर रहता। ढलान इज द वर्ड जो मेरे दिमाग में नहीं आता। तो ऐसे स्लोप टाइप का बन गया था ये, ढलान टाइप का, और इसी पे उसने गेम इन्वेंट किया। क्या गेम इन्वेंट किया? मिज ने पाया कि अगर वह गेंद को ऊंचे सिरे पे रखता तो वह सूटकेस की लंबाई से नीचे चली जाएगी। यानी कि ये सूटकेस का ढक्कन है थोड़ा स्लोपी, वो अगर यहाँ बॉल रखता तो ये जो पूरी लेंथ है, लंबाई है, उसमें वो नीचे नीचे बॉल आ जाती। डन। चलिए अब देखिए खेलता कैसे है वो। He would dash around the other end to ambush its arrival, hide from it, crouching to spring up and take it by surprise and grab it and trot off with it to the high end once more. ये क्या करता, यहाँ पे ही बॉल रखी है जैसे, ठीक है, बॉल जो है जैसे ही वो यहाँ रखता ना तो यहाँ जाके छुप जाता, नीचे साइड जाके छुप जाता। ये जैसे ही बॉल आए ये बॉल को डराता कि ये मैंने तुम्हें देख लिया ऐसे करके, और वो बॉल को पकड़ लेता। तो इस तरीके से वो खेलता था, फिर जाता, फिर बॉल रखता, और इस तरीके से आधे घंटे तक ये गेम खेलता रहता। तो डेफिनेटली हमारे लिए ऐसा होगा कि ये कौन सी बड़ी बात है, तो हम ऐसे ही कर लेते। भैया वो ऑटर है, है ना, तो उसने अगर दिमाग लगा लिया, उसने खुद का एक गेम बना लिया, तो डेफिनेटली वो बहुत बहुत इंटेलिजेंट है। He would dash around to the other end, यानी वो एकदम से भाग के जाता, to ambush its arrival hide, यानी कि वो एकदम से उसको you know पकड़ने के लिए, आश्चर्यचकित करने के लिए बॉल को फटाफट से जाता पकड़ने के लिए, हाइड करता वहां। From it crouching to spring up, एकदम से उठता, you know एकदम से उचकता स्प्रिंग की तरह, and take it by surprise grab it, और ऐसे लेता जैसे कि शॉक्ड हो, ऐसे करके बॉल को पकड़ लेता और अच्छे से ग्रैब कर लेता। And trot off with it to the high end once more, और फिर से भागते हुए जाता दूसरी तरफ ताकि वो वापस वो बॉल को वहां रख सके। Outside the house, I exercised him on a lead precisely as if he had been a dog. और ये जो ऑथर हैं वो रोज उसको बाहर लेके जाते और वॉक पे लेके जाते, एज if वो एक डॉग है, जैसे डॉग को नहीं लेकर जाते हैं बिल्कुल बांध कर बॉडी बेल्ट वगैरह, वैसे ही वो ऑटर को ले जाया करते। फटाफट से मीनिंग देखते हैं एम्बश और ट्रॉट ऑफ का, फिर इसका हिंदी में ट्रांसलेशन देखेंगे। एम्बश का मतलब है to attack suddenly from a hidden position. एक बहुत ही लाइक छुपी हुई जगह से अगर आप किसी चीज पर अटैक करते हो ना, हमने बचपन में करते थे, हम छुप जाते थे और भाव ऐसे कर देते थे, that is what is ambush. So गुप्त स्थान से अचानक आक्रमण करना। दूसरा है ट्रॉट ऑफ, टू लीव, चले जाना। तो वहां से ये चला जाता और क्या करता, बॉल को फिर दूसरे हाई एंड पे वापस ले जाएगा, रखेगा, फिर वो नीचे आएगी, फिर पकड़ता। तो इससे प्रूफ होता है कि ऑटर कितना इंटेलिजेंट था, क्योंकि ऐसे गेम सोचना और फिर उसको खेलना डेफिनेटली सरप्राइजिंग था ऑथर के लिए भी और हमारे लिए भी, ठीक है। अब इससे रिलेटेड ये जो एक्सरसाइज के लिए ले जाते हैं या घुमाने के लिए ले जाते हैं, उससे रिलेटेड भी कभी फैक्ट्स हैं, बात करेंगे उसकी, पहले इसको हिंदी में देख लेते हैं। डन, ओके।
हिंदी में इसका ट्रांसलेशन है, वह बॉल के आने का दूसरे छोर पर इंतजार करता और उस पर एकदम से आक्रमण करता, फिर वह बॉल को पकड़ता था और उसके साथ एक बार फिर ऊपरी अंत तक जाता था। घर के बाहर मैं उसे मार्गदर्शन देते हुए चीजें कराता, ठीक वैसे ही जैसे वह कोई डॉग हो, जैसे कि एक डॉग को जो है आप कराते हो ना कि डू दिस एंड ऐसे ऐसे करके, वैसे ही ये मार्गदर्शन देते हो उसको और उसको बताते कि ऑटर को भी क्या करना है। Clear? Okay. Midge quickly developed certain compulsive habits on these walks in the London streets. Like the rituals of children who on their way to and from school must place their feet squarely on the center of each paving block, must touch every seventh upright of the iron railings or pass to the outside of every second lamp post. क्या दिया हुआ है यहाँ पे कि मिज ने ना बहुत जल्दी जल्दी कुछ कंपल्सिव हैबिट्स डेवलप कर ली थी। कंपल्सिव हैबिट्स का मतलब होता है ऐसी आदतें जो ना आप बहुत आसानी से छोड़ नहीं पाते, लाइक आप ना मजबूर हो जाते हो चीज़ें करने के लिए। जैसे अगर आपको पसंद आता है कि मतलब अपने भाई बहन को परेशान करना, अम, होते हैं ना कुछ लोग जो परेशान करते रहते हैं, तो वो चीज़ ऐसी होती है कि अब आपकी आदत होगी तो आप जाके करोगे। या फिर ऐसे जब आप बच्चे होते हो, अगर आप सीढ़ियाँ यू नो चढ़ते हो तो कई लोगों की आदत होती है वो एक सीढ़ी चढ़ते हैं, दूसरी सीढ़ी चढ़ते हैं, फिर तीसरी सीढ़ी पांचवी सीढ़ी पे पैर रखेंगे, वो चौथी सीढ़ी पे पैर रखेंगे ही नहीं। तो ये आदत होती है, कंपल्सिव आदतें, मजबूर कर रहा हो। वैसी कुछ आदतें हैं जो मिज ने भी डेवलप कर ली थी। उसी तरीके से जैसे कि बच्चों का एक आदत होता है, बच्चों के जैसे रीति रिवाज होते हैं ना वैसे ही होते हैं। कैसे कि भैया वो जब स्कूल जा रहे हैं, स्कूल से आ रहे हैं, तो उनको हमेशा अपना जो पैर है वो स्क्वायरली, जो सेंटर में से बॉक्स तरीके के, स्क्वायर तरीके के जो ब्लॉक्स बने हुए हैं ना, उसमें पैर रखना। जैसे अगर आपको कभी पता हो, मैंने तो बहुत किया, पता नहीं आप लोगों ने किया कि नहीं है, कि रोड पे अगर ऐसे बने हो ना डब्बे वब्बे, तो हम हर एक डब्बे में पैर रख रख के जाते हैं, हमको बड़ा मजा आता है, ठीक है, वो चीज बच्चे करते हैं। दूसरा, must touch every seventh upright of the iron railing, कि भैया अगर आयरन की रेलिंग्स लगी हुई हैं तो हर सातवीं रेलिंग को ही टच करना है। तीसरा, pass to the outside of every second lamp post, यानी एक लैम्प पोस्ट आया मतलब ऐसा खंबा लगा हुआ है, दूसरा लगा, आप इधर से निकले, ठीक है, फिर उसके बाद एक को छोड़ा, फिर तीसरे से निकले। तो इस तरीके से जो है एक कंपल्सिव हैबिट्स होती है बच्चों में, वैसी कुछ हैबिट्स मिज ने भी डेवलप की थी। क्या है पढ़ेंगे, पहले कंपल्सिव हैबिट्स पढ़ते हैं। This means habits impossible to control, ऐसी आदतें जो आप कंट्रोल कर ही नहीं सकते, बाध्यकारी आदतें, ठीक है। फटाफट से हिंदी में देखते हैं इसको। मिज ने लंदन की सड़कों पर इन रास्तों पर कुछ बाध्यकारी आदतों को जल्दी से विकसित किया। जैसे बच्चों की रस्में होती हैं जो स्कूल से आने जाने के रास्ते में अपने पैरों को प्रत्येक फर्श ब्लॉक के केंद्र में चौकोर रूप में रखना चाहिए कि भैया जो चौकोर ब्लॉक बना उसमें रखना है पैर, लोहे की रेलिंग के हर सातवें रेलिंग को छूना या फिर हर दूसरे लैंप पोस्ट के बाहर की ओर आना, ये सब चीजें बच्चे करते थे। जैसे उनका मतलब ऐसा होता है कि फोर्स कर रहा हो कोई उनको हैबिट्स फॉलो करने के लिए, वैसी कुछ मिज ने डेवलप की थी। पढ़ते हैं फटाफट से।
Opposite to my flat was a single storied primary school along whose frontage ran a low wall some 2 feet high. तो यहाँ पर ये बोलते हैं कि मेरे घर के जस्ट सामने ना एक सिंगल स्टोरी यानी एक फ्लोर का प्राइमरी स्कूल बच्चों का स्कूल था, और उस स्कूल के जस्ट सामने एक दीवार थी जो 2 फीट की हाइट की होगी और एक छोटी वॉल है, है ना, वॉल बहुत बड़ी होती है, 2 फीट कितना ही होता है, तो एक छोटी सी वॉल लगी हुई थी। ऑन his way home, तो जब भी भी ऑटर घर के लिए जाता, लाइक जब इसको लेकर जा रहे तब नहीं, जब भी वापस घर आ रहा होता था, but never on his way out, Midge would tug me to this wall. वो फटाफट से उसको खींच के ले जाता वहां पर, जंप ऑन इट, उस वॉल पे खड़ा हो जाता otter, and gallop the full length of its 30 yards to the hopeless distraction both of pupils and of staff within. और गैलप मतलब बहुत तेजी से भागता वो, पूरी लेंथ पे, 30 यार्ड की लेंथ है उस पे पूरा भाग भाग के जाता, और इस वजह से जो बच्चे हैं और जो वहाँ के टीचर्स हैं वो सब डिस्ट्रैक्ट हो जाते, सबका इधर उधर मन चला जाता, और वो बहुत ज़्यादा परेशान थे इस चीज़ से, क्योंकि मिज ये हमेशा करता, उसको जब घर से लेके जाते तब कुछ नहीं करता, वापस आता ना तो उस दीवार पर खड़े हो जाता, फिर वॉक करते रहता और उनका ध्यान भटक जाता। क्लियर? चलिए वर्ड देखिए, distraction, which means something that takes away one's attention from what one is doing. ध्यान भंग करना, आप पढ़ाई कर रहे हो, कुछ ऐसा हुआ जो you know जिससे आपका ध्यान बट गया या आपका ध्यान you know उधर चला गया है, भटक गया दिमाग, तो उसे कहा जाता है डिस्ट्रैक्शन। डन? ओके, चलिए हिंदी में देखते हैं इसको। मेरे फ्लैट के सामने एक मंजिला प्राइमरी स्कूल था जिसके सामने की तरफ करीब 2 फीट ऊंची एक नीची दीवार थी। अपने घर के रास्ते में, लेकिन कभी बाहर जाते समय नहीं, मिज मुझे इस दीवार पर खींच लेता था, उस पर कूद जाता था और इसके 30 गज की पूरी लंबाई सरपट दौड़ता था। छात्रों और कर्मचारियों दोनों का ध्यान भटकाता था। तो वे बड़े परेशान थे कि क्या कर रहा है ये animal. It is not, I suppose, in any way strange that the average Londoner should not recognize an otter, but the variety of guesses as to what kind of animal this might became as a surprise to me. तो ऑथर कहते हैं कि मेरे लिए ना ये कोई बड़ी बात नहीं थी, अजीब बात नहीं थी कि लंडनर्स को पता ही नहीं है कि ऑटर क्या होता है, ठीक है, क्योंकि वहां पर ऑटर्स थे नहीं। बट जिस तरीके के वो अनुमान लगाते थे ना कि क्या ये जानवर है, क्या ये जानवर है, वो चीज इनके लिए बड़ी शॉकिंग थी। Otters belong to a comparatively small group of animals called mustelids, shared by the badger, mongoose, weasel, stoat, mink and others. तो ये जो पर्टिकुलर ऑटर्स होते हैं ये एक ग्रुप को बिलोंग करते हैं, जो छोटा सा ग्रुप है, कमी जानवर है इसमें, और उस ग्रुप का नाम है मस्टलिन्स, जिस ग्रुप में आपको badger, mongoose, weasel, stoat, mink और बाकी के जानवर मिल जाएंगे, और उसमें से एक ऑटर है, ठीक है। फटाफट से इसको रीड करते हैं, मैंने बोला ना आपको फैक्ट्स बहुत मिलेंगे इस पर्टिकुलर पार्ट में, तो ध्यान में रखना है। मुझे लगता है यह किसी भी तरह से अजीब नहीं है कि औसत लंदन वासी एक उदबिलाव को नहीं पहचानता है, लेकिन यह अनुमान लगाना कि यह किस तरह का जानवर हो सकता है मेरे लिए आश्चर्य की बात थी। उदबिलाव मस्टलिन नामक जानवरों के तुलनात्मक रूप से छोटे समूह से संबंधित है, जिनमें बिज्जू, नेवला, वीजल, स्टुआउट, मिंक और अन्य जानवर आते हैं। तो उन जानवरों में से एक कौन है? ऑटर। क्लियर? ओके।
I faced a continuous barrage of conjectural questions that sprayed all the mustelins but the otter. More random guesses hit on a baby seal and a squirrel. अब होता क्या कि इनको ना बहुत अजीब अजीब से प्रश्न पूछे जाते कि तुम ये क्या है। अब सारे जानवरों के नाम ले लेते लोग, बट ऑटर नहीं बोल पाते कि ऑटर है क्या, कोई बोलता ही नहीं। और सबसे अजीब अजीब जो गैसेस थे कि जो ऐसे ही बस हवा में ले लिए, वो थे कि क्या ये बेबी सील है या फिर क्या ये गिलहरी है। अब कहाँ से गिलहरी और ऑटर <laughs> मैच करते हैं। सो ये जो है बैरेज ऑफ कंजेक्चरल क्वेश्चंस, इसको समझ लेते हैं। Barrage of conjectural questions, a stream of questions filled with guesses, ठीक है। तो जो अनुमान से भरपूर क्वेश्चन होते हैं ना, वैसे पूछे जाते हैं, अनुमान के सवालों की बौछार। Is that a walrus, mister? Reduced me to giggles, and outside a dog show I heard a hippo. तो किसी ने इनसे बोला था कि क्या ये वॉलरस है, मतलब ये, ये वो होता है वॉलरस, तो क्या ये वॉलरस है, ऐसे करके लोग पूछते, तो इनको हँसी आ गई। ऑल्सो एक डॉग शो के बाहर इनको किसी ने कहा क्या ये हिप्पो है। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले हिप्पोपोटामस का फोटो, थोड़ी देर पहले नहीं शायद प्रीवियस वीडियो में दिखाया था, तो कहाँ से वो हिप्पोपोटामस दिखता है, मतलब ऐसे गैसेस होते थे जो कि बहुत अजीब थे ऑथर के लिए। फटाफट से इसको हिंदी में देखते हैं। मुझे लगातार अटकले सवालों का सामना करना पड़ा जिसने सभी मस्तूलों की बात की लेकिन उदबिलाव की नहीं। अधिक यादृच्छिक अनुमान थे, एक बेबी सील और एक गिलहरी की बात कर रहे थे। क्या वह वॉलरस है श्रीमान? यह सुनकर मुझे हँसी आ गई। और एक डॉग शो के बाहर मैंने एक दरियाई घोड़ा सुना कि ये एक दरियाई घोड़ा एक हिप्पो है। Clear? Okay. A beaver, a bear cub, a leopard, one apparently that had changed its spots, and a brontosaur, Midge was anything but an otter. तो ये लोग कहते हैं कि हाँ ये एक बीवर हो सकता है, या ना ये एक बेयर कब है, एक भालू का बच्चा है ये, या फिर ये एक लेपर्ड है। वो लेपर्ड जिसने अपने जो दाग हैं, जो स्पॉट्स हैं, वो हटा दिए, मतलब ऑटर पे कोई स्पॉट्स नहीं है, फिर भी लोग इतने ज्यादा फूलिश हैं कि बोलते कि ये ना एक लेपर्ड है। भाई लेपर्ड पे ऐसे स्पॉट होते हैं, तो मैं ऑटर पे कहाँ स्पॉट दिख रहे हैं, ठीक है। साथ ही साथ Midge was anything but an otter, even उसको ब्रोंटोसॉर से भी कंपेयर किया कि ये ब्रोंटोसॉर डायनासोर है, बट ये ऑटर है, ऐसा कभी किसी ने नहीं कहा। क्लियर? ओके। एक उदबिलाव, एक भालू शावक, एक तेंदुआ, एक जाहिर तौर पर जिसने अपने धब्बे बदल दिए थे, और एक ब्रोंटोसॉर। मिज एक उदबिलाव के अलावा कुछ भी था, लाइक उनके लिए सारे जानवर था वो, बट ऑटर कभी भी नहीं था। Clear? Okay. But the question for which I awarded the highest score came from a laborer digging a hole in the street. But author कहते हैं जो अनुमान या जो प्रश्न मुझसे पूछा गया है, जिसके लिए मैं सबसे ज़्यादा अवार्ड दे सकता हूँ, किसी को मार्क्स दे सकता हूँ, वो पूछा गया था एक लेबरर, एक मजदूर से, जो कि एक होल जो है, एक गड्ढा जो है रास्ते में खोद रहा था। I was still far from him when he laid down his tool, put his hands on his hips and began to stare. बोलते मैं उससे काफी दूर था, पर उसने जब मुझे देखा, उसने अपना जो टूल है, जो हथियार है, वो नीचे रखा, अपना हाथ ऐसे रखा और मुझे घूरे जा रहा था। As I drew nearer, बोलते जैसे जैसे मैं उसके पास आया, I saw his expression of surprise. मैंने उसके चेहरे पे एक आश्चर्य का एक्सप्रेशन देखा एंड अफ्रंट, मतलब इस तरीके का एक्सप्रेशन जैसे कि वो मुझे बोल रहा है कि देखो मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। As though he would have been known that he was not one upon whom to play jokes. तो बहुत ही इंसल्टिंग टाइप का एक्सप्रेशन, लाइक इंसल्ट करने वाला हो जैसे, या फिर ये बताना चाह रहा हो कि देखो मेरे से ना मस्ती मजाक नहीं कर सकते हो तुम, ऐसे टाइप का एक्सप्रेशन उसके चेहरे पे था। I came abreast of him, उसके साइड में आए ऑथर, ही स्पैट, उसने थूका, ग्लैड देखा, एंड देन ग्राउंड आउट, और फिर उसने चिल्ला के बोला, here mister what is that suppose to be. उसने ये नहीं बोला कि ये बीवर है, ये ब्रोंटोसॉर है, ये हिप्पो है, बोलता है एक मिनट ये होना क्या चाहिए। और ये प्रश्न उसने पूछा, यानी ये है क्या। और ये सुनकर ऑथर को लगता है कि ये सबसे अजीब प्रश्न था जिसके लिए वो सबसे ज्यादा मार्क्स उसको दे सकते हैं। चलिए फटाफट से अफ्रंट का मीनिंग देखते हैं, विच मीन्स इंसल्टिंग यानी अपमानित, और यहाँ पर अब्रेस्ट हाईलाइटेड नहीं है, उसका भी मीनिंग है side by side and facing the same way, यानी बराबर में वो खड़े थे। क्लियर? ओके। लेकिन जिस सवाल के लिए मैंने सबसे ज्यादा अंक दिए वह गली में एक गड्ढा खोदने वाले मजदूर से आया। मैं अभी भी उससे दूर था जब उसने अपना औजार रखा, अपने हाथों को अपने कूल्हों पर रखा और घूरने लगा। जैसे जैसे मैं करीब आया मैंने उसके आश्चर्य और अपमान की अभिव्यक्ति देखी, जैसे कि वह मुझे बताना चाहता हो कि वह मजाक करने वाला बिल्कुल नहीं था। मैं उसके पास आया, वह थूका, चकाचौंध और फिर से बोला, यहाँ मिस्टर ये क्या होना चाहिए। और इस तरीके से आपकी कहानी एंड होती है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो ऑटर से रिलेटेड मैक्सवेल की बहुत यू नो इंटरेस्टिंग इंसिडेंट्स हैं। उन्होंने कई किताबें लिखी हैं इस पे, अगर आप और ज़्यादा पढ़ना चाहते हो तो डेफिनेटली उनकी बुक्स पढ़ सकते हो, बट फिलहाल के लिए आपके चैप्टर के लिए काफ़ी है। Clear? Okay. So Mijbil the Otter is written by Gavin Maxwell. किसने लिखी है कहानी? गेविन मैक्सवेल जो ऑथर हैं उन्होंने लिखी है। The story is about the lovely bond between Maxwell and his pet Mijbil. और ये जो कहानी है वो एक बहुत ही प्यारा सा, एक बहुत ही अनोखा सा जो एक रिश्ता है, जो बॉन्ड है वो दर्शाता है बिटवीन अ पर्सन जिसके पास एक पेट हो। तो एक पालतू जानवर और उसके मालिक के बीच जो एक प्यारा सा रिश्ता है वो बताया गया है यहाँ पर। और यहाँ मैक्सवेल जो है ऑथर और उनका जो पेट है ऑटर यानी उदबिलाव, उसके बीच का एक बॉन्ड दिखाया है। Gavin Maxwell was traveling to Basra with his friend to the Consulate General. He was going there to collect and answer the mail from Europe. Maxwell casually told his friend his desire to keep an otter as a pet. His friend told him to get one from Tigris marshes in Iraq. अब होता क्या है ना, गेविन मैक्सवेल ने बहुत ही रिसेंट में अपने डॉग को खोया है। उनके पास एक पेट डॉग था जिसकी डेथ हो गई और ये बहुत ज़्यादा बुरा फील कर रहे थे बिकॉज अब इनको ना ऐसा लग रहा था कि मतलब अब कोई भी पेट वो नहीं रख पाएंगे शायद, और स्पेसिफिकली डॉग तो नहीं पाल पाएंगे वो, क्योंकि उनको सिर्फ अपने डॉग की याद आएगी, राइट। फिर उनको ये भी लगता है कि भाई पेट की तो ज़रूरत है बिकॉज बिना पेट के लाइफ बहुत अकेली सी लगती है उनको। तो उन्हें लगा कि मैं पेट तो रखूँगा इस बार, बट मैं कोई दूसरा पेट जो है वो रखने का सोच रहा हूँ। तो अभी वो जा रहे थे कहाँ, बसरा जा रहे थे, जहाँ वो काउंसलेट जनरल जाकर यूरोप से आए हुए अपने लिए एक डाक को रिसीव करते, एक मेल को रिसीव करते और उसी का जवाब भी भेज देते, ठीक है। अब वहाँ पे इनका एक और दोस्त है वो भी आया हुआ है क्योंकि दोनों का ही मेल आने वाला था।
तो ये अपने दोस्त को यूं ही बस बोल देते हैं कि मेरा मतलब इस बार मन है कि मैं एक ऑटर को एज अ पेट रखना चाहता हूँ। और जिस तरीके से ये नॉर्मली बोलते हैं वैसे इनका दोस्त भी बोल देता है कि हाँ ठीक है, टिग्रिस मार्शेस से ले लो, क्योंकि वहाँ जैसे मच्छर होते हैं ना, वैसे मच्छरों की तरह कॉमनली पाए जाते हैं ऑटर्स, क्योंकि वहाँ के जो लोग हैं वो उनको पालते हैं, टेम करते हैं जो अरब्स हैं, तो तुम वहाँ से जाके एक ऑटर ला सकते हो। क्लियर? चलिए इसी को अब हिंदी में देखते हैं। Mijbil the otter Gavin Maxwell द्वारा लिखा गया है। कहानी मैक्सवेल और उनके पालतू मिजबिल यानी कि जो ऑटर है, जो उदबिलाव है, के बीच के प्यारे बंधन के बारे में है। गेविन मैक्सवेल अपने मित्र के साथ महावाणिज्य दूतावास यानी काउंसलेट जनरल बसरा जा रहे थे। यह यूरोप से जो मेल आने वाला था उसे लेने और उसका जवाब देने के लिए वहां जा रहे थे। तो क्यों जा रहे थे ये? क्योंकि वहां से उनको मेल आने वाला था यूरोप से। मैक्सवेल ने लापरवाही से यानी नॉर्मली जो है यूं ही अपने दोस्त को बताया कि वह एक उदबिलाव को पालतू जानवर के रूप में रखना चाहते हैं। उनके दोस्त ने जो है उन्हें इराक से टिग्रिस दलदल से एक उदबिलाव लाने को कहा। तो उनके दोस्त भी वैसे ही बोल देते कि हाँ ठीक है, टिग्रिस मार्शेस एक जगह है, वहाँ ऑटर्स बहुत मिलते हैं, तुम वहां से एक ऑटर ले आना। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। His friend received the mail immediately, but Maxwell had to stay there for a few more days to receive his mail. तो इनके दोस्त का तो मेल आ गया, बट इनका मेल आया ही नहीं और इन्हें बहुत परेशान होना पड़ा है। ये रुके रहे, मेल का कोई जवाब नहीं आया, फिर टेलीफोन किया, सॉरी टेलीग्राम किया, कुछ नहीं हुआ, टेलीफोन कनेक्ट किया, बहुत मुश्किल से कनेक्ट हुआ, फाइनली जाके इनका मेल बहुत टाइम बाद आता है। तो अभी जो है एकदम से इनके दोस्त का मेल तो आ जाता है, डाक तो आ जाता है, बट इनका नहीं आता। The day he received the mail, he also saw two Arabs sitting in his accommodation and they were carrying a sack with a message. अब होता क्या है कि जिस दिन इनको मेल मिलता है ना, फाइनली बहुत मेहनत मशक्क़त के बाद इनको जाके एक मेल मिलता है और उस मेल को ये अंदर ले जाकर पढ़ने की कोशिश करते हैं। लाइक ये जाते हैं अंदर कि मैं पढ़ूंगा अपने रूम में, बट जैसे ही जाते हैं तो इनके बेडरूम में इनको क्या दिखता है, दो अरब्स जो हैं वो स्क्वाटिंग यानी नीज के बल बैठे हुए हैं और उनके पास क्या है, उनके पास एक नोट है, एक पत्र है इनके दोस्त के द्वारा, जो लेखक है उनके दोस्त के द्वारा, साथ ही साथ उनके पास एक बोरी है। The message was from his friend which said, here is your otter. और ये जो नो मैसेज है वो उनके दोस्त के थ्रू था जिसमें लिखा हुआ था ये रहा तुम्हारा ऑटर, यानी कि वो एक ऑटर लेकर इनको गए हैं। The otter was there in the sack. उस बोरी में ही वो उदबिलाव या ऑटर बंद था। Maxwell called his otter Mijbil and would often call him Midge. तो मैक्सवेल जो है अपने ऑटर या उदबिलाव को मिजबिल नाम दिया उन्होंने और उसे प्यार से अक्सर मिज बुलाया करते। क्लियर? चलिए इसी को हिंदी में पढ़ते हैं। उनके मित्र को मेल तुरंत मिल गया, लेकिन मैक्सवेल को अपना मेल या जो डाक है प्राप्त करने के लिए कुछ और दिनों तक वहीं रहना पड़ा। जिस दिन उन्हें मेल मिला, उन्होंने अपने आवास में दो अरबों को भी देखा और वे एक संदेश और एक बोरी के साथ वहां बैठे थे। संदेश उनके दोस्त का था, किसके दोस्त का? मैक्सवेल के दोस्त का था, जिसमें कहा गया था कि यह रहा तुम्हारा उदबिलाव, ये रहा तुम्हारा ऑटर।
बोरी में उदबिलाव था और मैक्सवेल अपने उदबिलाव को Mijbil कहते थे और अक्सर उसे मिज भी कहते थे, यानी Mijbil उन्होंने नाम रखा बट प्यार से उसको मिज बुलाया करते। क्लियर? ओके, आगे बढ़ते हैं। Initially, Midge took a day to adapt to the new place, but slowly he started taking keen interest in his surroundings. अभी पहली बार वो ऐसी जगह पे था ऑटर, तो उसके लिए ना थोड़ा Mijbil के लिए टाइम लग रहा था उसे कि वो थोड़ा अपने आप को अडाप्ट करे सिचुएशन से कि हाँ ठीक है, क्या है ये, नया पर्सन है, नई जगह है, है ना। हर किसी को, हम इंसानों को भी टाइम लगता है किसी नई जगह से you know एक तरीके से उसका आदी हो जाना या उससे थोड़ा रूबरू होने में। वही चीज़ इनको हुआ कि जो मिज है उसको टाइम लग रहा था, एक दिन तो लिया उसने और वो बहुत दूर दूर रह रहा था, अलग अलग रह रहा था, बट फिर धीरे धीरे अगले दिन से वो जो है अपने आसपास के वातावरण में, चीज़ों में, जगह में बहुत गहरा दिलचस्पी, गहरी दिलचस्पी दिखाने लगा। Midge enjoyed playing with water. Midge को बहुत पसंद था पानी के साथ खेलना। For otters, water must keep moving. If the water is static, the otters get irritated. उदबिलाव की, अ, जो भी चीज़ें हैं उसमें से एक ऑथर ने ये सीखी कि ऑटर्स को पानी हमेशा हिलता हुआ, मूव करता हुआ दिखना चाहिए, यानी उनको रुका हुआ पानी बिल्कुल नहीं पसंद। पानी अगर बह रहा है, इधर उधर ओवरफ्लो हो रहा है तो वो खुश हो जाते हैं, बट अगर पानी रुका हुआ, ठहरा हुआ इनको दिख जाता है तो ये बहुत इरिटेट हो जाते हैं। Midge enjoyed playing in water and had also learned to open the bathroom tap on its own. Also, Midge को पानी में खेलना बहुत पसंद था, वो खुद ही चला जाता बाथटब में, बहुत बढ़िया खेलता रहता। और अक्सर उसने तो ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग बात थी कि उसने खुद ही खुद ही बाथरूम का टैप खोलना भी सीख लिया था। उसने एक बार देखा ऑथर को और फिर उसने जैसे तैसे टैप को घुमाने लगता और कभी-कभी अगर सही डायरेक्शन में घूम जाता तो पूरा पानी आता। Midge played a lot of games. Even Midge बहुत सारे गेम्स भी खेलता था। His favourite was juggling and Midge like to play with marbles. उसका फेवरेट गेम हुआ होता, होता था जगलिंग, यानी कि एक, हाँ, you know, एक साथ सारी चीज़ों को बैलेंस करना, और उसमें भी जगलिंग उसको मार्बल्स यानी जो कंचे होते हैं उसके साथ करने में बहुत मजा आता। क्लियर? चलिए तो फटाफट से देखते हैं इसका हिंदी। शुरुआत में मिज को नई जगह के अनुकूल होने में एक दिन लगा, लेकिन धीरे-धीरे वह अपने परिवेश में गहरी दिलचस्पी लेने लगा। मिज को पानी से खेलने में मजा आता था। उदबिलाव के लिए पानी चलते रहना चाहिए या पानी बहते रहना चाहिए। यदि पानी स्थिर है तो उदबिलाव चिढ़ जाते हैं। मिज को पानी में खेलने में मजा आता था और उसने खुद ही बाथरूम का नल खोलना भी सीख लिया था। मिज ने बहुत सारे खेल खेले। उसका पसंदीदा खेल एक साथ कई चीजें संभालने का खेल था। मिज को कंचों से खेलना भी बेहद पसंद था, तो उसे जगलिंग, और वो जगलिंग अगर कंचों के साथ हो तो वो भी बहुत पसंद थी। तो ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं, जिससे आप ये चैप्टर को अपने दिमाग में रिविजन के तौर पर you know.
कर पाओगे। लाइक अगर आपको लास्ट मोमेंट पे कुछ रिवाइज करना है तो आप ये वीडियो देखकर पूरा चैप्टर एक बार में रिवाइज कर सकते हो। क्लियर? ओके, चलिए अगला देखते हैं क्या होता है भाई स्टोरी में। Maxwell was scared of the thought of transporting Midge to England and Camusfeana. British Airlines did not allow animals, so Maxwell had to book a flight that allowed Midge to travel with him. अभी ये लोग बसरा में रह रहे थे, ठीक है, बट इनको जाना था कहाँ अपनी जगह, कैमसफियना। तो पहले ये लंदन जाते हैं, फिर उसके बाद ये कैमसफियना जाते हैं। तो जब भी मैक्सवेल सोचते ना कि भाई मुझे मिज के साथ ट्रैवल करना है, मिज को लेके जाना है इतनी दूर, तो उनको बहुत डर लगता, ऑब्वियसली बिकॉज वो एक एनिमल है, राइट। तो उन्होंने ब्रिटिश एयरलाइंस चेक किया जो उनको डायरेक्ट ले जाता इंग्लैंड, बट दिक्कत ये हो गई कि उनकी पॉलिसी के हिसाब से वो जानवरों को अलाउ ही नहीं करते हैं फ्लाइट में, तो उन्होंने तो मना कर दिया। तो इस चक्कर में मैक्सवेल को दो फ्लाइट्स बुक करनी पड़ी, एक जो उनको जो है पेरिस लेके जाती, he booked a flight to Paris, और फिर वहां से ही कहाँ जाते हैं London, and then to London, ठीक है। तो इन्होंने एक फ्लाइट बुक की जो पेरिस लेके जाती इनको, फिर पेरिस से एक और फ्लाइट बुक की जो इनको लंदन छोड़ देती। The new airline insisted that Midge should be packed in a box. और इस एयरलाइन ने बोला कि आपको मिज को एक स्पेसिफाइड जो भी मेजरमेंट्स हैं उतने का डब्बा बना के उस डब्बे में उसको बंद करके लाना है, ठीक है। Maxwell had a box made and one hour before the flight put Midge inside and left for a hurried meal. तो ठीक है, अब क्या कर सकते हैं, एयरलाइन का पॉलिसी है, इनको लेकर तो जाना था ऑटर को, अगर मना कर देते कि मैं बॉक्स में नहीं लेके जाऊंगा तो डेफिनेटली वो भी मना करते इनको कि आप फ्लाइट में नहीं आ सकते, तो फिर ये करते क्या, इनको जाना तो था। तो इन्होंने डिसाइड किया ठीक है, उतने उतने का उन्होंने बॉक्स बनवा लिया जितने मेजरमेंट्स थे, और उस बॉक्स में निकलने के एक घंटे पहले ही उन्होंने मिज को बंद कर दिया। अब ये उन्होंने इस, इस यू नो थिंकिंग से या इस इंटेंशन से किया उन्होंने कि मिज को आदत हो जाए डब्बे की, उस बॉक्स की, क्योंकि उसको अगर एकदम से डाल के वो फ्लाइट में बिठाता तो शायद वो परेशान हो जाता। तो वो एक घंटा पहले उसको बंद करके खाना खाने के लिए जल्दी से निकल जाता है, क्योंकि उनको लगता है कि उसको थोड़ी आदत हो जाए इस बॉक्स की। क्लियर? चलिए हिंदी में पढ़ते हैं इसी को। मैक्सवेल मिज को इंग्लैंड और कैमसफियना ले जाने के विचार से डर गए थे। ब्रिटिश एयरलाइंस ने जानवरों की अनुमति नहीं दी थी, इसीलिए मैक्सवेल को एक फ्लाइट बुक करनी पड़ी जिससे मिज उनके साथ यात्रा कर सके। उन्होंने पेरिस और फिर लंदन के लिए एक फ्लाइट बुक की। नई एयरलाइंस ने जोर दिए कर कहा कि मिज को एक डिब्बे में लाया जाए। मैक्सवेल ने एक डिब्बा बनवाया और उड़ान से एक घंटे पहले मिज को उसके अंदर रखा और जल्दी जल्दी भोजन करने के लिए निकल पड़े। अब ये तो चले गए, मिज के लिए बहुत नई जगह, भैया डब्बे में बंद कर दिया इतनी सी स्पेस में, तो फिर उसका रिएक्शन अलग होता है और फिर वो सब चीजें देखकर क्या करना पड़ता है, बॉक्स फाइनली ओपन ही करना पड़ता है किसको, ऑथर को, right. Okay. When he returned, he saw that there was no sound from the box and blood had trickled and dried. तो जब वो खाना वाना खा के वापस आते हैं ना, तो वो हैरान हो जाते हैं, शॉक्ड हो जाते हैं, क्योंकि उस डब्बे से आवाज़ ही नहीं आ रही थी। तो ये डर गए थे, कोई भी डर जाएगा। और पूरे डब्बे के आसपास जो कोने हैं ना, उससे ब्लड बहकर सूख चुका था। तो ये डर गए कि पक्का कुछ तो गड़बड़ है।
He opened the box and saw that Midge was exhausted. जैसे ही उन्होंने डब्बा खोला, फॉर्चुनेटली मिज जिंदा था, बट उसकी कंडीशन ख़राब थी क्योंकि वो अपने आप को बाहर निकालने के लिए हाथ पैर मार रहा था, तो वहाँ जो भी बॉक्स की शार्प एजेस थी ना, उससे उसको कट लग गए थे और उससे खून बह रहा था। तो मिज पूरा थक चुका था उस बॉक्स में क्योंकि उसको लगा कि मैं इतना ज़्यादा कर रहा हूँ बट बाहर तो निकल नहीं पा रहा हूँ, इसीलिए उसको बहुत ज़्यादा you know खून वून बहकर और थक गया था वो, और अब उसने गिव अप सॉर्ट ऑफ कर दिया था। He was already late for the airport and reached there a few minutes before the flight took off. अब होता क्या है, जैसे ही ऑथर देखते हैं ना उसकी कंडीशन, तो डेफिनेटली बॉक्स के जितने भी कॉर्नर्स थे जिससे उसको लग सकती थी तो वो हटा देते हैं, फिर ऑटर को बिठाते हैं उस बॉक्स में, कार में रखते हैं, फटाफट से निकलते हैं क्योंकि उनके पास बहुत कम समय था इतनी दूर एयरपोर्ट तक पहुंचने के लिए। जैसे तैसे ड्राइवर ने गाड़ी बहुत ही भयंकर तरीके से एक बुलेट की तरह उन्होंने चलाई और ये एयरपोर्ट तो पहुंचे, बट ये बहुत लेट हो चुके थे, फ्लाइट बस निकलने वाली थी और इसीलिए जितने भी एयरपोर्ट के ऑफिशियल्स थे इतने फ्रस्ट्रेट हो गए थे, इतने गुस्से में थे, बट ठीक है उनको अपने पैसेंजर को पहुंचाना तो था। फाइनली ये अपनी फ्लाइट तक पहुंच जाते हैं। Maxwell explained the entire incident to an air hostess. She advised him to keep his pet on his lap. Maxwell was happy as he opened the box. Midge leaped out and disappeared in the flight. अब हुआ क्या कि जैसे ही मैक्सवेल पहुंचे ना फ्लाइट के अंदर, तो उन्होंने जो भी एयर होस्टेस थी डेफिनेटली वो बैठे, उनकी फ्रंट सीट थी और मिज को उन्होंने रखा और उन्होंने बेल रिंग की ताकि एयर होस्टेस आए और उनको प-, मतलब जो भी खाना वाना रखवाना है वो रखवा सके। एयर होस्टेस आई, उन्होंने एक बॉक्स में जो भी पैकेज था जिसमें फिश थी मिजबेल के लिए वो दी और बोला कि इसको ठंडी जगह पे रख दो। और उन्होंने जो भी इंसिडेंट हुआ ना वो उस एयर होस्टेस को उन्होंने शेयर किया ताकि उसको अपने विश्वास में ले सके और फिर वो you know पता रहे उसको कि भाई ऐसी ऐसी कंडीशन है। अब वो एयर होस्टेस बहुत अच्छी थी तो वो उनको सजेस्ट करती है कि डेफिनेटली आप अपने पेट को पैर पे तो नहीं लैप पे रखना पसंद करोगे, अपने पैरों पे रखकर, अ, नहीं जाना चाहेंगे, आप अपने घुटनों पे रखकर बैठकर, अ, उसको लेकर जाना चाहेंगे। तो मैक्सवेल खुश हो जाते हैं कितनी अच्छी एयर होस्टेस है और उसकी बात मानकर वो मिजबिल को, अ, अपने पैरों पे रख, मतलब अपने लैप पे बिठाने के लिए बॉक्स खोलते हैं। जैसे ही वो बॉक्स खोलते हैं मिज एकदम से निकलता है स्पीड से और फ्लाइट में नीचे कहीं पे भाग जाता है और गायब हो जाता है, मतलब वो कहाँ गया किसी को नहीं पता। Clear? The co-passengers panicked when they saw Midge on the flight. The air hostess helped Maxwell to find Midge. She took it and handed it to Maxwell. अब होता क्या है कि जैसे ही पैसेंजर्स देखते हैं कि भैया एक जानवर है फ्लाइट में, ये डर जाते हैं, सब डर के मारे चिल्लाने लगते हैं, बहुत ज़्यादा शोर शराबा होता है फ्लाइट में। एक लेडी अपनी सीट पे खड़ी हो जाती है, रैट रैट चिल्लाने लगती है और ऐसी कंडीशन क्रिएट हो जाती है, बहुत ही कियोटिक कंडीशन होती है। अब मैक्सवेल डेफिनेटली अपने मिज को ढूंढने की कोशिश करते हैं, उनको मिज दिखता है एक वाइट टर्बन्ड इंडियन मैन के पास, बट जैसे ही उसको पकड़ने जाते हैं वो तो नहीं आता पकड़ में, बट इनका मुंह पूरा कड़ी में चला जाता है। जैसे तैसे एयर होस्टेस उनको बोलती है सर आप अपनी सीट पे वापस जाइए, मैं मिज को ढूंढकर आपके पास लाती हूँ। वो फाइनली मिज को ढूंढ लेती हैं और मैक्सवेल को दे देती हैं। क्लियर? चलिए इसी को हिंदी में देखते हैं।
सो, जब वह वापस लौटे तो उन्होंने देखा कि डिब्बे से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी और खून बहकर सूख गया था। उन्होंने डिब्बा खोला और देखा कि मिज थक गया था। उन्हें हवाई अड्डे के लिए पहले ही देर हो चुकी थी और उड़ान भरने से कुछ मिनट पहले वे वहां फाइनली पहुंच गए। मैक्सवेल ने एक एयर होस्टेस को पूरी घटना के बारे में बताया। उसने उन्हें अपने पालतू जानवर को अपनी गोद में रखने की सलाह दी, क्योंकि कोई भी अपने पालतू जानवर को पैरों पर रखकर ले जाना पसंद नहीं करेगा, उनको लगेगा कि भाई मेरे साथ बैठा रहे। तो वो समझती थी, तो उन्होंने बोला कि ठीक है, आप जो है अपनी गोद में उसको रखकर बैठ जाइए। मैक्सवेल खुश थे और जैसे ही उन्होंने डिब्बा खोला, मिज बाहर कूद गया और हवाई जहाज में गायब हो गया। मिज को हवाई जहाज में देखकर सह यात्री घबरा गए। कोई भी घबरा जाएगा कि एक जानवर है फ्लाइट में। एयर होस्टेस ने मैक्सवेल को मिज को खोजने में मदद की। उन्होंने उसे लिया और मैक्सवेल को सौंप दिया। फाइनली मिज उनको मिल गया था। Clear? Okay. Midge and Maxwell lived in London for a month and Midge used to play for hours. Finally London पहुंच गए और लंदन में करीबन एक महीने तक ये रुके थे और वहां मिज बहुत ज़्यादा खेलता था, बहुत उसको मस्ती आती थी, क्या करेगा वो, तो बहुत घंटों तक वो गेम्स खेलता रहता था। Midge developed a game with the broken suitcase of the author. Midge intelligent था, कैसे प्रूव कर सकते हो? क्योंकि मिज जो है उसने एक गेम इन्वेंट किया था जो कि एक टूटे हुए सूटकेस से था, मिलता जुलता था। लाइक एक जो ऑथर है उनके पास एक टूटा सा सूटकेस था जो उनकी एक यात्रा के दौरान डैमेज हो गया था। उस सूटकेस को देखकर उसने अपना खुद का ही एक गेम इन्वेंट कर लिया था जो डेफिनेटली उसके इंटेलिजेंस का प्रूफ है। The suitcase had become damaged and the lid remained at a slope when closed. तो जो वो सूटकेस था उसका ऐसा था कि जब उसको बंद करो ना तो उसका जो ऊपर का लिड है, जो ढक्कन है, कवरिंग है, वो अच्छे से बंद ना होकर एक टेढ़े ऐसे टेढ़े में बंद हो जाती, स्लोप था, एक एंगल पे वो खुला रहता। Midge would keep a ball on the high end and wait for the ball to come down the length. अब मिज क्या करता, वो बॉल लेता और ऐसे स्लोप है ना तो सबसे ऊपरी सतह पे वो पॉइंट पे रख देता बॉल को और फिर वो धीरे से छुपके से आता और यहाँ वेट करता कि बॉल उससे धीरे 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 लुढ़क कर नीचे आएगी। He would grab the ball and then again place it on the high end. आता एकदम से उस बॉल को झपट्टे से एकदम से सरप्राइज जैसे हो कि अरे मैंने तुम्हें पकड़ लिया, वैसे बॉल को पकड़ता फिर जाता फिर हाई एंड पे रखता। तो बहुत ही क्यूट सा गेम था ये ऑटर के लिए जो उसने खुद ही इन्वेंट किया था और ये देखकर डेफिनेटली ऑथर बहुत शॉक्ड थे। पहले भी वो शॉक्ड हुए थे जब उन्होंने देखा कि उसने न-, नल खोल लिया, पानी आ रहा है उसमें से, और वो चीज़ देखकर भी वो खुश हुए थे कि मिज डेफिनेटली इंटेलिजेंट है। साथ ही साथ ये इंसिडेंट देखकर भी प्रूफ होता है कि वो कितना ज़्यादा इंटेलिजेंट है। Maxwell often looked Midge for a walk and often took Midge for a walk, and the people of London made wild guesses about the otter. According to some, Midge was a baby seal, beaver, squirrel, hippo, etc. The weirdest response was from a laborer who was digging a hole. He asked Maxwell, Here, mister, what is that supposed to be? अब होता क्या है कि लंदन में ऑटर्स होते नहीं है, ठीक है, तो लंदनर्स के लिए ये पता करना कि ये ऑटर है बहुत ना के बराबर एक्सपेक्टेड था। तो ऑथर इसमें शौक नहीं थे, उनको लगता था कि मेरे लिए नॉर्मल है कि हाँ उनको नहीं पता कि ऑटर क्या है। बट जिस तरीके के वो गेसेस करते, जिस तरीके के जानवरों के बारे में वो बोलते कि हाँ ये वो जानवर है, वो जानवर है, वो ऑथर को बहुत अजीब लगता। जैसे कुछ लोग बोलते कि ये बेबी सील है, कोई बोलता बेवर है, कोई बोलता स्क्विरल है, मतलब जिनसे कोई लेना देना नहीं। इवन बोला हिप्पो है, एक डॉग शो के बाद किसी ने बोला कि ये तो हिप्पोपोटामस जैसा दिखता है जो कहीं से कहीं तक नहीं दिखता, राइट। तो ऑथर को बहुत अजीब लगता। बट ऑथर के हिसाब से आज तक का सबसे अजीब क्वेश्चन अगर किसी ने पूछा था वो था एक लेबरर जो वहां पे गड्ढा खोद रहा था और उसने दूर से जैसे ऑथर को देखा तो उनको पास आने का वेट किया। जैसे ही वो आए तो उनको अजीब तरीके से देखकर बोलते हैं कि हे मिस्टर, ये होना क्या चाहिए। मतलब ये भी नहीं कि ये ऐसा जानवर होना चाहिए, उनका ऐसा था कि ये है क्या, मतलब इसको क्या होना चाहिए। और ये रिस्पॉन्स ऑथर के हिसाब से सबसे अजीब था। क्लियर? चलिए इसी को हिंदी में देखते हैं। मिज और मैक्सवेल एक महीने तक लंदन में रहे और मिज घंटों खेलते थे। मिज ने लेखक के टूटे सूटकेस के साथ एक गेम विकसित किया। सूटकेस क्षतिग्रस्त हो गया था, डैमेज हो गया था और ढक्कन बंद होने पर ढलान पर रह जाता था। मिज एक गेंद को सबसे उच्च छोर पर यानी सबसे हाई एंड पर रखते और गेंद का नीचे आने के लिए इंतजार करता था। वह गेंद को पकड़ लेता और फिर उसे उच्च छोर पर रख देता। तो वो ये इस तरीके से गेम खेलता, आधे घंटे तक तो वो बिजी रहता इस गेम में। और ये देखकर बहुत खुश होते थे ऑथर कि इसको कितना ज़्यादा दिमाग है। साथ ही साथ इसने ये भी देखा था कि इसमें कुछ कंपल्सिव हैबिट्स जो है वो डेवलप हो गई थी। What are compulsive habits? ऐसी आदतें जिन्हें you know, uh, ignore करना या जिन्हें रोक पाना बहुत मुश्किल होता है। तो ये ऑटर क्या करता, ये एक इनके, uh, घर के सामने एक वन स्टोरी, uh, स्कूल था, मतलब एक फ्लोर का स्कूल था, उसके सामने एक वॉल बनी हुई थी, मतलब बहुत ऊंची दीवार नहीं थी, एक छोटी सी दीवार बनी हुई थी। इस दीवार पे ऑटर खड़ा हो जाता, कूद के जाता, पर कब? जब ये घर से वॉक के लिए निकलते ना तब नहीं करता ये अपना टाइम वेस्ट, जब ये वापस घर की तरफ आते तब ये दीवार पे खड़ा हो जाता, इधर से उधर से भागता रहता भागता रहता, जिसकी वजह से वहाँ के स्टूडेंट्स और टीचर्स बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट होते थे, उनका ध्यान बहुत ज़्यादा भटकता था। तो ये भी चीज़ ऑथर ने बताई है। तो ये जो मिज है वो बहुत ही ज़्यादा मस्तीखोर था, उसको मज़े वज़े करना, फन करना बहुत पसंद आता था और ये कुछ उसके एग्जाम्पल्स हैं। साथ ही साथ मैक्सवेल अक्सर मिज को टहलाने ले जाते थे और लंदन के लोग उदबिलाव के बारे में अजीब अनुमान लगाते थे। कुछ के अनुसार मिज एक बेबी सील, बीवर, गिलहरी, दरियाई घोड़ा आदि था। सबसे अजीब प्रतिक्रिया एक मजबूर की, एक मजदूर की थी, मजबूर की नहीं, मजदूर की थी, और जो एक गड्ढा खोद रहा था। उसने मैक्सवेल से पूछा, यहाँ मिस्टर यह क्या होना चाहिए? और इस तरीके से आपका चैप्टर एंड होता है। तो ये समरी है, बहुत सारी चीजें हैं वैसे, डिटेल एक्सप्लेनेशन प्लीज मिस मत करना, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन मिस मत करना। बट हाँ, अगर आपको लगता है आपको सब कुछ याद है बट मेन मेन पॉइंट्स थोड़े ध्यान में रखना है, तो ये समरी का वीडियो आप देख सकते हो। क्लियर हो गया? ओके। सबसे पहला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, what experiment did Maxwell think Camus Fianna would be suitable for? तो उन्होंने ये यूज किया है, आई थिंक पहले दूसरे को ही तो पैराग्राफ में लिखा हुआ है कि भाई This was the right place या कुछ करके फॉर द एक्सपेरिमेंट. अब ये एक्सपेरिमेंट क्या है? तो भाई ये सोच रहे थे कि वो ऑटर को पालेंगे, ठीक है, और वो रहते कहाँ हैं? कैमेस्फियना में रहते हैं, जहाँ से एक अगर वो पत्थर फेंकेंगे ना तो जो दूरी कवर होगी इतनी सी दूरी पे पानी है, और वैसे भी कैमेस्फियना में बहुत ज़्यादा पानी है। तो उन्होंने सोचा ये प्लेस, ये जगह बहुत ज़्यादा बेस्ट रहेगी ऑटर्स को पालने के लिए, क्योंकि ऑटर्स पानी में ही रहते हैं। क्लियर? चलिए, सो मैक्सवेल थॉट, थॉट कब लिखते हैं? जब थिंक का पास लिखना होता है, यानी मैक्सवेल ने सोचा था। So Maxwell thought that Chamisfiana would be suitable for the experiment to domesticate. What is domesticate? पालना। जैसे आपने कभी पढ़ा हो, बचपन में अराउंड सेकंड थर्ड में पढ़ाया जाता है कौन कौन से जानवर होते हैं, तो आप पढ़ते हो वाइल्ड एनिमल्स और डोमेस्टिकेट डोमेस्टिक एनिमल्स, यानी कि आप पढ़ते हो जंगली जानवर और पालतू जानवर, ठीक है। तो डोमेस्टिकेट वर्ड ही कैसे आता है आपका, पालतू जानवर से, ठीक है। So experiment to domesticate an otter as it was surrounded by water, क्योंकि कैमेस्फियना पूरी तरीके से पानी से घिरा हुआ है, which would be a suitable spot for this experiment. तो ये सबसे बढ़िया जगह रहेगी ऑटर को पालने के लिए, क्योंकि उसको भी पानी बहुत पसंद है। क्लियर? चलिए दूसरा प्रश्न देखिए। Why does he go to Basra? क्यों गए वो बसरा? क्योंकि वहां पर काउंसलेट जनरल जाकर उनको अपना यूरोप से आने वाला मेल कलेक्ट करना था और उसको रिप्लाई करना था। How long does he wait there and why? वो कितने टाइम तक वहां रुके रहे और क्यों? तो भाई बहुत दिन लग गए उनको, क्योंकि उनका मेल आया नहीं, ठीक है। फिर उन्होंने कोशिश की कि वो कनेक्ट कर पाए, फोन पे बात कर पाए, नहीं कर पाए, बट फाइनली भी पांच दिनों के बाद उनका मेल आ जाता है। So the writer went to Basra to collect and answer his mail from Europe. He waited there for many days as his mail did not arrive and he was not able to connect over phone. Phone पे भी नहीं कनेक्ट कर पा रहे थे वो, क्योंकि बहुत टाइम तक लाइंस वगैरह खराब थी। अगर ये लॉन्ग आंसर आता है तो आपको पूरा मेंशन करना पड़ेगा, वो पहले दिन क्या हुआ, फोन नहीं लगा, दूसरे दिन छुट्टी, तीसरे दिन कुछ प्रॉब्लम हुई, ऐसे ऐसे करके, and finally after five days he received the mail. Clear? Okay, चलिए तीसरा क्वेश्चन देखिए। How does he get the otter? Does he like it? Pick out the words that tell you this. उनको ऑथर जो ऑटर जो है वो कैसे मिला? तो हुआ ये कि जैसे ही इनको मेल आया ना, तो ये अपने कमरे में मेल को पढ़ने के लिए गए। जैसे ही गए वहां इन्होंने देखा कि दो अरब्स जो हैं स्क्वाटिंग पोजीशन में, यानी नीज के बल बैठे हुए हैं, इनके हाथ में एक पत्र है और एक सैक है, एक बोरी है। वो पत्र इन्होंने दिया, उस पत्र में लिखा हुआ था, मैक्सवेल के दोस्त द्वारा भेजा गया था कि ये रहा तुम्हारा ऑटर, यानी कि उन्होंने उसके लिए ऑटर भेजा था। Did he like it? He loved it. उनको ऑटर बहुत पसंद आया। क्यों? क्योंकि उन्होंने ये शब्द कहे हैं ऑटर फिक्सेशन, जिसका मतलब होता है ऑटर्स के आ, लिए एक स्पेशल लगाव, जो कि सिर्फ उन लोगों को हो सकता है जिन्होंने कभी ऑटर को पाला हो। तो डेफिनेटली उनको भी लगाव था, वो ये कहना चाह रहे हैं। So when the mail arrived, Maxwell took it to his bedroom to read. He saw two Arabs squatting on the floor, बिल्कुल नीस के बल बैठे थे, with a sack, एक बोरी के साथ। They handed the author a note, वो एक नोट देते हैं ऑथर को, which was from his friend, जो उनके दोस्त के थ्रू था। That mentioned that he had sent him an otter, कि उन्होंने उनको एक ऑटर भेजा है।
Yes, Maxwell liked it, definitely उन्होंने बहुत पसंद किया ऑटर को। He used words like an autofixation which was used to express a strong attachment towards otters. तो उन्होंने ऑटोफिक्सेशन वर्ड यूज किया है जो एक गहरा लगाव ऑटर के प्रति दिखाने के लिए उन्होंने बताया है। Done, okay, next question, why was the otter named Maxwell's otter? तो ये तो पूरा आपकी बुक से है कि एक नाम है और उसको शॉर्ट में बोला जाता था Maxwell's otter. So the otter was named by zoologists as Lutrogale perspicillata maxwelli, hence it was called Maxwell's otter in short. ये बहुत बड़ा उसका, अ, साइंटिफिक नेम है और इसको छोटे में बोलना होता है, लाइक शॉर्ट में बोलना है तो it would be Maxwell's otter. Clear? Okay, next question है टिक द राइट आंसर। आपको सिर्फ टिक करना है। In the beginning the otter was, starting में ऑटर कैसा था? अलूफ एंड इनडिफरेंट, अलग अलग रह रहा था। फ्रेंडली बहुत ज़्यादा प्यार से रह रहा था। हॉस्टाइल बहुत ज़्यादा ऐसे अनफ्रेंडली टाइप का बिहेव कर रहा था। तो ना तो फ्रेंडली था ना अनफ्रेंडली था, वो बहुत अलग रह रहा था, अलूफ और इनडिफरेंट था। So in the beginning the otter was aloof and indifferent. Definitely इसको टिक करके एक आंसर मैं नहीं बता सकती, तो आप, मुझे आपको पूरा सेंटेंस बताना है, तो ऐसे लिखोगे अगर पूरा सेंटेंस लिखना है तो। क्लियर? ओके, चलिए नेक्स्ट। सिक्स्थ है, what happened when Maxwell took Mijbil to the bathroom, what did it do two days after that? तो क्या हुआ जब मैक्सवेल जो है मिजबिल को बाथरूम लेके गए और दो दिन बाद उसने क्या किया? तो जब, जब वो मैक्सवेल को बाथरूम लेके गए ना, मतलब सॉरी मिजबिल को बाथरूम लेके गए, तो उसने क्या किया, वो पानी में मस्ती करने लगा, प्लंज करने लगा, स्प्लैश करने लगा, उसको बहुत मजा आया, उसने बहुत मस्ती की। और दो दिन बाद मैक्सवेल देखते हैं कि वो खुद ब खुद बाथरूम की तरफ गया, उसने वहां पानी में खेला, टैप को वो अपने हाथों से जैसे तैसे खोल रहा था, फाइनली उसने नल भी ओपन कर लिया और उस पानी में फिर वो खेलता रहा। ठीक है, so when the author took Mijbil to the bathroom, जब वो उसको बाथरूम लेके गए, it went wild with joy, वो पागल हो गया खुशी के मारे, in the water, plunging and rolling in it, उस पर छप छप करता, कूदता और रोल करता, तो उसको बहुत मजा आ रहा था। He made enough slosh and splash, और पानी में बहुत ज़्यादा छप छप कर रहा था बिकॉज उसको बहुत ज़्यादा मजा आ रहा था। He thoroughly enjoyed the water, तो उसने पानी को पूरी तरीके से एंजॉय किया। ये था क्या हुआ जब वो उसको पहली बार लेके गए। दो दिन बाद क्या हुआ, after two days otter suddenly disappeared, वो एकदम से गायब हो गया, and went to the bathroom to play in the water, तो पानी में खेलने के लिए वो बाथरूम की तरफ गया। He was fumbling at the chromium taps with his paws, अपने पंजों से वो फंबल यानी क्लमजी मैनर में अजीब तरीके से नल को खेल रहा था, मतलब खोलने की कोशिश कर रहा था। He had turn the tap to produce a trickle of water slowly and after a moment achieve the full flow. तो उसने इतना तो खोल दिया था कि पानी थोड़ा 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 आने लगा था, फिर उसने और ज्यादा खोल दिया तो पूरा पानी बहने लग गया। डन, ओके। नेक्स्ट है how was Midge to be transported to England, कैसे लेकर जाते हैं इंग्लैंड। तो देखिए स्टार्टिंग में इंग्लैंड, अ, ले जाने के लिए उन्होंने ब्रिटिश एयरलाइंस में ट्राई किया बट हुआ नहीं। तो फाइनली क्या हुआ ना, मतलब ब्रिटिश एयरलाइंस में एनिमल्स अलाउड नहीं थे, तो उन्होंने एक फ्लाइट बुक की from Basra to Paris and then from Paris to London. अब ये एयरलाइन का ये, अ, शर्त था कि आपको एक बॉक्स में, एक डिब्बे में बंद कर कर ऑर्डर को लाना पड़ेगा, तो उन्होंने वही किया।
So to transport Midge to England, Maxwell booked a flight to Paris and from there to London. As British Airlines did not allow animals on board. तो शॉर्ट में इतना लिखना है कि ब्रिटिश एयरलाइंस ऑन बोर्ड यानी फ्लाइट में अलाउ नहीं करते एनिमल्स को, तो इन्होंने पेरिस और फिर पेरिस से लंदन तक की फ्लाइट बुक की। The airline insisted, airline ने जोर दिया that Mijbil should be packed into a box to be carried on the floor near Maxwell's feet, कि उसको एक बॉक्स में बंद करना है, वो बॉक्स आपके पैरों के पास जो फर्श होगा फ्लाइट पे उस पे रखकर आप ट्रैवल कर सकते हो। डन, ओके चलिए next question, what did Midge do to the box? अब क्या होता है ना, ऑथर जो है उसको एक घंटा पहले ही बॉक्स में बंद करके चले जाते हैं ताकि वो थोड़ा अडाप्ट हो जाए, थोड़ा you know आदी हो जाए उसका। बट मिज जो है परेशान हो जाता है, वो अपने आप को निकालने की पूरी कोशिश करता है, उस दौरान उसे लग जाती है, बॉक्स से खून बहता है और वो पूरी तरीके से वहाँ थका हारा अंदर बंद रहता है। Maxwell put Midge into the box an hour before the flight so that he would become accustomed to it, यानी आदी हो जाएगा उसका। The box was lined with a metal sheet, metal lining होती ही है एक। So Midge tried to escape from the box and tore into the metal lining of the box and got hurt. तो उसमें मेटल लाइनिंग थी, वो कोशिश कर रहा था बाहर भागने की और वो मेटल लाइनिंग से उसको लग गई, इसीलिए वो उसका खून बहने लगा। डन, क्लियर। नेक्स्ट है, why did Maxwell put the otter back in the box? How do you think he felt when he did this? भाई ऑटर को उन्होंने वापस बॉक्स में डाल के कार में ले गए, तो आपको क्या लगता है उनको उस वक्त क्या फील हो रहा होगा? डेफिनेटली उन्हें बहुत बुरा लग रहा था क्योंकि ऑटर को बहुत लग गई थी, बट ऑब्वियसली उन्हें फ्लाइट कैच करनी थी, नहीं तो वो नहीं पहुँच पाते लंदन, तो इसीलिए बुरा तो लग रहा था बट उन्हें उस वक्त वही डिसीजन लेना पड़ा। To transport the otter to London it had to be put, had to be मतलब करना ही था, ये चीज मस्ट थी, ज़रूरी थी। In the box again he was tensed, tension में थी फ्लाइट मिस हो जाएगी, एंड फेल्ट बैड, बहुत बुरा भी लग रहा था उनको by looking at the otter's condition. तो दोनों चीज बता दी उन्होंने, मतलब इस आंसर में आपने कि वो टेंशन में थे क्योंकि फ्लाइट मिस ना हो जाए और बहुत ज्यादा परेशान थे क्योंकि ऑटर का खून बह रहा था तो उसको बहुत लग गई थी, तो उन्हें बहुत दुख हो रहा था। क्लियर, ओके। नेक्स्ट है, why does Maxwell say the air hostess was the very queen of her kind? ऐसा क्यों बोला उन्होंने? क्योंकि उन्होंने एयर होस्टेस में एक क्वालिटी देखी कि उसने उनकी हमेशा मदद करने की कोशिश की, वो समझ रही थी उनकी बातों को, उन्होंने बोला अपने लैब पे रख सकते हो आप अपने पेट को, उनको मदद कर रही थी ढूँढने में, तो उन्होंने एक बार भी उसको चिल्लाया नहीं, या ये नहीं बोला सर आप बैठ जाओ, जो भी है। तो उनको लग रहा था कि you know वो पर्सन जितना भी उनका क्रू होगा ना और भी एयर होस्टेसेस होंगी, सब में वो सबसे बेस्ट थी। अब जो बेस्ट होता है वही क्वीन होता है, इसीलिए उन्होंने ऐसा कहा। So Maxwell said the air hostess was the very queen of her kind as she was friendly, बहुत अच्छी थी वो, and showed sympathy to Maxwell, और उनको दया आ रही थी कि मतलब ऐसा पेट लेके जा रहे हो उसको लग गई है, after listening to his story. The air hostess gave Maxwell permission to take the otter out of the box and keep it on his lap. On this, the author developed a profound admiration for the kind lady. तो वो खुद ही बोलती है कि सर आप बिल्कुल बॉक्स से निकाल कर रख सकते हैं, ऑटर को अपने लैब पे ले जा सकते हैं। तो ये देखकर उन्हें लगा कि कितनी अच्छी है ये, और वही चीज़ थी जिसकी वजह से एक उनके मन में एडमिरेशन, एक प्रशंसा जो है वो डेवलप हो गई for the air hostess. Done, okay.
नेक्स्ट है what happened when the box was open. हुआ क्या जैसे ही वो फ्लाइट में बॉक्स ओपन करते हैं तो एकदम से मिजबिल निकलता है, फटाफट से भागता है और फ्लाइट में चला जाता है। अब सारे लोग चीखने लगते हैं, चिल्लाने लगते हैं कि भैया रैट है या जो भी जानवर है एंड एवरीथिंग। जैसे तैसे ऑथर को वो दिखता है, वो कोशिश करते हैं उसको पकड़ने की, बट नहीं पकड़ पाते, पूरा चेहरा कड़ी में हो जाता है। फिर एयर होस्टेस बोलती है आप जाके बैठिए मैं ढूंढती हूँ, बट फिर मिजबिल खुद ही आ जाता है उनके पैरों के पास और वो ऑथर के पास आ जाता है। When Maxwell opened the box, Midge jumped out of it. It disappeared, घूम गया and ran all over the place. All the passengers were scared of it. सब डर रहे थे ऑटर से. Out of fear, a woman stood up on her seat. When the otter went beneath the legs of a portly white turbaned Indian, Maxwell tried to get hold of Midge but failed. The air hostess helped Maxwell to find the otter. After some time, Mijbil returned to the otter. Finally, Mijbil वापस आ जाता है. Done? Okay, चलिए next question. What game had Midge invented? क्या गेम मिज ने खुद स्टार्ट किया था, इन्वेंट किया था? तो मिज ने गेम स्टार्ट किया था जिसमें उसने ऑथर का एक टूटा फूटा सूटकेस देखा, मतलब ऐसा था वो कि उसको बंद करो तो ऐसे ढलान होती थी उसमें, जो लिड था उस पर। तो वो क्या करता, ऊपरे छोर पे बॉल रखता, वो नीचे नीचे लुढ़क कर खुद नीचे आती, पकड़ता फिर जाता। तो गेम उसने खुद इन्वेंट किया। Midge invented a game in which he played with the ball and the damaged suitcase of the author. The suitcase when closed did not close completely and instead had slope on the top part. Midge would put the ball on the high end of the suitcase and wait for it to slide down. Then he would catch the ball and repeat the same. और फिर वही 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 वो रिपीट करता रहता। ये गेम था जो उसने इन्वेंट किया। Clear? Okay, next question. What are compulsive habits? Compulsive habits जिन्हें आप बहुत मुश्किल से छोड़ पाते हैं, लाइक आप ना वो चीज़ करते ही करते हो, you can't leave them. What does Maxwell say are the compulsive habits of school children and Midge? तो मैक्सवेल ने दोनों की बताई है कि छोटे जो स्कूल चिल्ड्रन बच्चे होते हैं उनको बॉक, यू नो जो भी पेवमेंट ब्लॉक होता है उसमें हाथ पैर रखना होता है, हाथ नहीं पैर रखना होता है, हर सेवेंथ लैम्प पोस्ट को टच करना है एंड एवरीथिंग, वो कंपल्सिव हैबिट्स हैं। मिज की कंपल्सिव हैबिट जो वो स्कूल की वॉल पे खड़ा हो जाता और ये सब चीज़ें पता नहीं है। So compulsive habits are the habits that are impossible to control. आप कंट्रोल कर ही नहीं पाते हो, आप आदी हो जाते हो उसके और आपको वो करना ही होता है। जैसे स्कूल के बच्चों की है, as per the story school children must place their feet on the centre of each paving block, must touch every seventh upright of the iron railings and pass to the outside of every second lamp post. अच्छा, तो सेवेंथ रेलिंग है आयरन रेलिंग जिसको टच करना है और सेकंड लैम्प पोस्ट है जिससे बाहर आना है, ठीक है। Mijbil had a compulsive habit to jump over the boundary wall or boundary wall railing and run at full speed throughout its length. अगर आपको इसको और ज्यादा लिखना है आप ऐसे लिख सकते हो, Mijbil had a compulsive habit of uh, habit to jump over the wall of that one storied building and just run at full speed throughout it and disturb, uh, which led to a disturbance for what or distraction for the teachers and the students. Clear? Okay, next question. What group of animals do otters belong to? तो बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन है आपकी बुक से ही कि मस्टलिन्स ग्रुप के होते हैं और उनमें क्या-क्या मेंबर्स होते हैं। So otters belong to a comparatively small group of animals, बहुत छोटा ग्रुप है, मतलब बहुत कम एनिमल्स हैं इसमें, जिसे मस्टलिन्स कहते हैं। This group includes badger, mongoose, weasel, stoat, mink and others. तो ये ध्यान में रखना बिकॉज आपको पूछा जा सकता है। Done? Okay, next question.
What guesses did the Londoners make about what Midge was? तो बहुत guesses थे, beaver, seal, hippo and everything, तो वही लिखने हैं। Londoners did not recognize otters as they are not found in England. वो वहाँ पे इतने पाए नहीं जाते हैं। They made the wildest guess about Mijbil. सबसे अजीब, सबसे weirdest guesses किए उन्होंने। Some guesses are baby seal, a squirrel, walrus, beaver, bear cub, leopard, hippo and a brontosaurus. Even dragon से भी उसको compare कर लिया था। डन? ओके, नेक्स्ट मूव करते हैं। Thinking about the text, यानी long answer type questions. What things does Midge do which tell you that he is an intelligent, friendly and fun-loving animal who needs love? तो आपको तीनों प्रूफ करने। इंटेलिजेंट मैं बता चुकी हूँ, फन लविंग भी समरी में बता दिया था, और रही बात फ्रेंडली की तो वो भी देख लेते हैं। So Midge was an intelligent animal, intelligent था वो। He invented his own game of ball on a damaged suitcase of Maxwell. Maxwell was amazed to see the intelligence of Midge. The way Midge was able to open the tap in the bathroom is another instance where he proved his intelligence. तो दो हैं जो इंटेलिजेंस प्रूव करते हैं, एक टैप वाला और एक सूटकेस के गेम वाला। Initially, Midge was not friendly and was aloof, but he gradually became friendly with Maxwell. He clung to Maxwell's feet in the flight, which proves that he was friendly with his owner. Friendly कैसे प्रूव करोगे कि जब ये फ्लाइट में एकदम से घूम जाता है और वापस आता है ना, तो मैक्सवेल के पैरों को पकड़ लेता है, तो इससे प्रूफ होता है कि वो बहुत फ्रेंडली था अपने ओनर के साथ। He developed a close bond with Maxwell. Otter was also a fun-loving animal as he developed games on his own and had certain compulsive habits that he exhibited when he was taken for walks. तो जब भी walks के लिए ले जाते, जिस तरीके से वो compulsive habits दिखाता, वो भी fun loving को ही बताते हैं, जो मैंने आपको समरी में भी बता दिया था। Done? Okay, next question. What are some of the things we come to know about otters from this text? Otters के बारे में आप जो जानते हो, पानी वाली चीज, एवरीथिंग, वो आप लिख सकते हैं। Otters are a part of comparatively small group of animals called mustelids. Mustelids की पहली information है। दूसरा, this group includes badger, mongoose, weasel, stoat, mink and others. Otters are found in marshes, Tigris marshes, where they are tamed by Arabs, जहाँ पे Arabs उनको पालते हैं। And otters enjoy playing in water, उनको पानी में खेलना पसंद है। They find it irritating when water is still, और पानी जब रुका हुआ होता है उनको अच्छा नहीं लगता। तो ये कुछ चीज़ें जो आपको otters के बारे में पता चली हैं। अगर लॉन्ग आंसर आएगा तो इसको एक्सप्लेन भी कर देना है। क्लियर? ओके। नेक्स्ट है, why is Midge species now known to the world as Maxwell's otter? पहले ही बता दिया मैक्सवेल ऑटर क्यों बोलते हैं। So Maxwell otter was of a race previously unknown to science. पहले पता नहीं था इनको कि ऑटर ऐसा कुछ होता है, और इसीलिए इसका नाम रख दिया था, was named by zoologist Lutrogale perspicillata maxwelli, और इसीलिए उसको कहते हैं Maxwell's otter in short. Clear? Okay, next question. Maxwell in the story speaks for the otter Midge. He tells us what the otter feels and thinks at different occasions. Given below are some things that otter does. Complete the column on the right to say what Maxwell says about Midge, feels and thinks. यानी ये चीजें हैं और इन, इधर पे मिज क्या सोच रहा है वो बताना है आपको, ठीक है। तो ये कुछ चीजें आपको दी हुई हैं, अब देखते हैं वो क्या सोच रहा है।
Plunges, rolls in the water and makes the water splash and sploosh. तो वो कूदता है, पानी में रोल करता है, उस पर छप छप करता है। इससे वो क्या सोच रहा होगा otter? Went wild with joy, यानी वो खुश हो गया, पागल हो गया खुशी के मारे कि पानी मिल गया है, इसीलिए वो इस तरीके से बिहेव कर रहा था। दूसरा, screws the tap in the wrong way, दूसरे तरफ गलत तरीके से मोड़ लेता है तो नल नहीं खुलता, पानी नहीं आता, तो इससे वो इरिटेट हो जाता है ना। So irritated and disappointed at the tap's failure to cooperate, कि भैया टैप नहीं कॉपरेट कर रहा है, मैं तो बढ़िया कर रहा हूँ उसको, ये नल में ही खराबी है। तीसरा, nuzzles Maxwell's face and neck in the aeroplane, जब वो वापस आ जाता है फ्लाइट में तो वो जाके ऐसे अपनी नाक रगड़ने लगता है मुंह पे किसके, ऑथर के। So feels comfort and satisfaction after it distressed chitter, यानी कि वो बहुत मतलब क्योंकि रोने लगता है ना, एकदम से आवाज करने लगता है, तो प्रूव करता है कि भाई इससे आप उस कंफर्टेबल फील करता है कि फाइनली अपने ओनर के पास आ गया। डन, ओके। नेक्स्ट है, read the story and find the sentences where Maxwell describes his pet otter, then choose and arrange your sentences to illustrate those below that you are think true. तो यहाँ कुछ सेंटेंसेस हैं, आपको यही चीज प्रूव करनी है चैप्टर की लाइन से कि वो ट्रू है कि फॉल्स है। Max Midge seem almost human like a small boy. अभी जो मैक्स मेक्स मिज सीम, मतलब ऐसा लगता है कि जैसे कि ये इंसान ही हो, एक ह्यूमन हो, तो he spent most of his time in play, ठीक है, खेलने में बिताता था टाइम जो ह्यूमन बींग्स करते हैं, तो ट्रू आप लिख सकते हो। दूसरा, shows that he is often irritated with what Midge does. Maxwell को बिल्कुल भी पसंद नहीं था जो भी मिज करते थे, तो वो बहुत ज्यादा इरिटेटेड फील करते थे, कभी नहीं हुआ ऐसा, है ना, तो फॉल्स है। Shows that he is often surprised by what Midge does. Definitely Maxwell surprise थे मिज जो भी करता था, जैसे उन्होंने लिखा I watched amaze, ये आपके चैप्टर की लाइन से, तो ये ट्रू है जो इस चीज से प्रूफ होता है। डन, नेक्स्ट देखते हैं, ऑफ मिज एंटीक्स इज कॉमिकल. भैया वो जो भी हरकतें करता बड़ी कॉमिकल लगती, तो डेफिनेटली ट्रू है, क्योंकि वो जैसे लिखते हैं ना कि उसके फेवरेट टॉयज क्या थे, वो बैक पे करता, जो ऐसा मोटू सा बैक है और गिराता नहीं, तो डेफिनेटली उनको मजा आता था कि कैसे मिज खेलता है। Clear, okay. Shows that he observes the antics of Midge very carefully. वो बहुत ध्यान से देखते कि मिज क्या कर रहा है, बिल्कुल ट्रू है, प्रूफ होता है इन लाइन से, जिस तरीके से उन्होंने उसके सूटकेस के गेम को दिखाया है, बताया है, सब कुछ प्रूफ करता है कि वो कितने ध्यान से देखते हैं कि मिज क्या खेलता था, तो ये भी ट्रू है। डन, ओके। नेक्स्ट है, shows that he thinks Midge is a very ordinary otter. बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि उनको लगता था कि कितना इंटेलिजेंट है, कितनी मस्ती करता है, पानी में टैप खोल लिया उसने, तो कहीं नहीं दिखा ऐसा कि उनको लगता था कि यार ये तो आम सा जानवर है, बिल्कुल भी नहीं। Next, shows that he thinks the otter is very unusual. हाँ, वो अलग है, अनकॉमन है, ये इससे प्रूफ होता है कि ये स्ट्रेंज है कि लंडनर्स जो है वो रिकॉग्नाइज करते थे, बट ये जो वेराइटी ऑफ गेसेस थे to what kind of animal this is, it is it was a surprise for him, because वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं था कि you know किस तरीके से वो बिहेव कर रहे हैं, लोगों को पता ही नहीं है कि ऑटर क्या है, तो वो हटके जानवर है, ये उनको प्रूफ हो गया था। Done, okay.
नेक्स्ट आते हैं describing a repeated action in the past. अगर पास्ट में कोई एक्शन बहुत बार होता है ना तो उसको कैसे आप बताते हो, उस पर एक लैंग्वेज एक्टिविटी है। To talk about something that happened regularly in the past but does not happen any longer, we use would or used to. Both would and used to can subscribe repeated actions in the past. तो आप मॉडल्स का वीडियो देख सकते हो Magnet Brains पे जाके, इसका कंप्लीट चैप्टर रिवीजन देखना। मैंने वहाँ पढ़ाया भी है कि आप यूज्ड टू का स्पेसिफिकली तब इस्तेमाल करते हो जब आप पास्ट में कोई एक्टिविटी बार-बार करते थे। और इसी का, अ, एक वर्ड और है विच इज वुड, जिसका इस्तेमाल किया जाता है। तो विल तो आप पढ़ते हैं फ्यूचर के लिए, वुड कब करते हैं कि ऐसा शायद होता रहेगा। क्लियर? तो इसी पे कुछ बात करते हैं। Midge would follow me without a lead, यानी हमेशा वो उनको फॉलो करता था पास्ट में, तो वुड है। And come to me when I called his name, ठीक है। He would play for hours, तो लगातार खेलता था पास्ट में, तो वुड का इस्तेमाल हुआ है। Midge would tug me to his wall, हमेशा जो है वो मुझे वॉल की तरफ खींच के ले जाता था, तो हमेशा और पास्ट है, था है, तो वुड लिया है। When I was 5 years old I used to follow my brother all over the place. भाई जब मैं 5 साल का था तो तब मैं अपने भाई को हमेशा पूरा टाइम फॉलो करता रहता था, तो करता रहता था लगातार, तो used to follow. Then he used to tease me when mother was not around, वो मुझे परेशान करता था जब मम्मी नहीं होती थी घर पे, तो जब भी मम्मी घर नहीं होती थी तो पास्ट में लगातार यही हुआ कि वो मुझे हमेशा परेशान करता था। Clear? Okay. To describe repeated states or situations, however, we use only used to. We cannot use would for states or situations in the past. ठीक है, तो ज़्यादातर आप used to ही यूज करते हैं। मैंने बोला ना, मैंने मॉडल में आपको सिर्फ used to का ही बताया है, हम would का इतना इस्तेमाल नहीं करते हैं पास्ट के रिपीटेड एक्शंस का बताने के लिए। So we do not use would with verbs like be, have, believe, etcetera. Look at the following sentences. अब इसको समझने के लिए पढ़ते हैं इसको। When we were young, we used to believe there were ghosts in school. तो हम यूज टू लिखते हैं कि जब हम छोटे थे हम हमेशा यही मानते थे कि भैया हमारे स्कूल में भूत है, तो यूज टू लिखा है। हम ये नहीं लिखेंगे यहाँ पर कि वी वुड बिलीव, ठीक है। So believe shows a state of mind कि हम क्या सोचा करते थे, तो बिलीव के साथ आप वुड यूज नहीं करोगे। दूसरा, 30 years ago more women used to be housewife than now. 30 साल पहले ज्यादा महिलाएँ घरेलू महिलाएँ या हाउसवाइफ होती थी, जॉब नहीं करती थी जितनी अभी करती हैं। तो यूज टू क्यों बोला, क्योंकि यहाँ पर ये जो है ना बी कि, अ, टू बी, तो ये डिस्क्राइब करता है व्हाट अ सिचुएशन जो पास्ट में है, बट यहाँ आप यहाँ वुड का यूज नहीं कर सकते हो। Clear? Okay. From the table below make as many correct sentences as you can using would और use to as appropriate. तो आपको यहाँ पे कुछ दिया हुआ है, एम्परर अकबर और सारा वुड और यूज टू दिया है, तो आप यहाँ से कुछ चूज करो इनमें से, और इनमें से कोई एक सेंटेंस का पार्ट चूज कर लेना है और सेंटेंस बनाना है, ठीक है। तो बहुत सारे हैं, मैं आपको कुछ सेंटेंसेस देती हूँ, आपको लगता है आप कुछ और ऐड कर सकते हो, प्लीज डेफिनेटली कर लेना। सो, देखिए सबसे पहला, emperor Akbar used to be fond of musical evenings, क्योंकि बी दिया है तो यूज टू यूज करोगे, वुड नहीं करोगे। Every evening we used to take long walks on the beach, भाई हमेशा ऐसा पास्ट में होता था तो आपने यूज टू यूज किया।
50 years ago very few people used to own cars, तो आपने यहाँ पे अगेन यूज टू यूज किया गया, ऐसा पहले हुआ करता था। Till 1980 Shanghai used to have very dirty streets, भाई शंघाई जो जगह है वहाँ पर बहुत बुरी बुरी सड़कें होती थी। My uncle used to spend his holidays by the sea, मेरे अंकल हमेशा समुद्र के किनारे अपनी छुट्टियाँ बिताते थे। My uncle used to be fond of musical evenings, उनको बहुत अच्छी लगती थी musical evenings. My uncle used to take long walks on the beach. तो देख रहे हो आपने यूज टू यूज टू कैसे यूज किया है, वही आपको यहाँ पे फॉलो करना है। डन, ओके। नेक्स्ट आते हैं noun modifiers. So to describe और give more information about a noun we use adjectives और एडजेक्टिवल फ्रेजेस। Look at these examples. किसी को भी आप क्वालिटी बताते हो तो एडजेक्टिव यूज करते हो। एन एमिनेंटली सूटेबल स्पॉट, कैसा स्पॉट है? Eminently suitable. His wide flat belly, chapter में दिया है कैसी बेली थी, वाइड और फ्लैट, तो ये एडजेक्टिव्स हैं। सिमेट्रिकल पॉइंटेड स्केल्स, कैसे स्केल्स हैं? सिमेट्रिकल और पॉइंटेड हैं। और रिशोशेटिंग बुलेट, कैसी बुलेट है? रिशोशेटिंग बुलेट है। तो ये जो वर्ड्स जो नाउन को डिस्क्राइब कर रहे हैं, संज्ञा को बता रहे हैं, उन्हें आप एडजेक्टिव्स कहते हो। Clear? Okay. Nouns can also be used as modifiers. अब नाउन को भी यूज कर सकते हैं किसी को बताने के लिए, जैसे डिनर पार्टी है, कौन सी पार्टी है? Dinner party. Then a designer dress, कौन सी डिजाइन ड्रेस है? डिजाइनर ड्रेस है, तो नाउन को इस्तेमाल किया है। कार कीज, काय की कीज है? कार की कीज है। तो ये नाउन्स हैं जो यूज किए जा रहे हैं इनको डिस्क्राइब करने के लिए। Done, okay. We can use more than one noun as modifier. Proper nouns can also be used. तो आप बहुत एक से ज्यादा नाउन्स भी यूज कर सकते हो, प्रॉपर नाउन्स को भी यूज कर सकते हो। What is a proper noun? ऐसा नाउन जो आप जो है स्पेसिफिकली यूज करते हैं। जैसे चांदनी आपने बोला तो मेरा ही बात कर रहे हो आप, यहाँ पे और किसी की बात नहीं कर रहे हो, बट आप गर्ल बोलते हो तो आप किसी की भी बात कर सकते हो, ठीक है। तो प्रॉपर क्या है? चांदनी, वो कॉमन हो जाता है गर्ल। जैसे the Christmas dinner party, Christmas proper है, एक ही फेस्टिवल है। सिल्क डिजाइनर साड़ी, कौन सी कौन सी डिजाइनर साड़ी है? सिल्क की, सिल्क एक ही है, उसको कॉटन नहीं बोल सकते, तो ये प्रॉपर नाउन है। मारुति कार कीज, मारुति जो एक ब्रांड है, कार कॉमन नाउन है, तो आपने मारुति यूज किया। तो दो नाउन से देखिए, Maruti car, silk designer, Christmas dinner. Clear? Okay. In the examples below, there is an adjectival phrase in front of a noun modifier. The lovely Christmas party. मतलब आपको अब बहुत सारा दिया, lovely party दिया है और Christmas भी है noun. Then you have a trendy silk designer dress. अब trendy add कर दिया आपने जो adjective है. The frightfully expensive golden Maruti car keys. अभी देख रहे हो तीनों चीजें ऐड कर दी, frightfully expensive golden. तो इस तरीके से आप मॉडिफाई करते जा सकते हो एडजेक्टिव यूज करके, नाउन यूज करके, के दो दो नाउन्स यूज कर करके जो आपको यहाँ पर प्रूफ किया है। Clear? Okay. Look at these examples from the text and say whether the modifiers in italics are nouns, proper nouns or adjective plus noun. बहुत आसान है। An otter fixation क्या है? ये नाउन है, क्योंकि ऑटर क्या है? नाउन है, नाम है। दूसरा आयरन रेलिंग्स, आयरन क्या है? नाउन है, क्योंकि वो आयरन नाम है ना किसी का, लोहा, तो संज्ञा है। The Tigris marshes proper noun है, क्योंकि इसके अलावा और कुछ दिमाग में नहीं आएगा, टिग्रिस मार्शेस एक ही ही है। द लंदन स्ट्रीट्स, लंदन भी एक ही है तो प्रॉपर नाउन हो गया। Then soft velvet fur, velvet है, सॉफ्ट है, ये एडजेक्टिव्स हैं, ये नाउन नहीं है, क्वालिटीज हैं, तो adjective plus noun.
Then you have a four footed saucer platter, तो वो सॉफ्ट है ना, बहुत मुलायम है, तो एडजेक्टिव। वेलवेट क्या एक मटेरियल है, तो आपने लिख दिया इधर adjective plus noun. Four footed saucer platter, तो सॉसर क्या हो गया, नाउन। फोर फुटेड है, चार पैर है, तो आपने लिख दिया adjective plus noun. Clear? Okay. अब आ जाते हैं, बहुत सारे आपके पास यहाँ पे नाउन्स और मॉडिफाइज दिए हैं, अब आपको कुछ शब्द बनाने हैं। तो देखिए ये बहुत सारे वर्ड्स हैं, ये देखिए लिस्ट है पूरी, और ये है जो आप बना सकते हो। जैसे टेम्पल को बोल सकते हो, व्हाइट टेम्पल हो सकता है, स्टोन टेम्पल हो सकता है, गिफ्ट्स ऑर्डिनरी भी हो सकता है, बर्थडे भी हो सकता है, टाइम फर्स्ट हो सकता है, family time, college time, rough time, crossing हो सकती है, रेल रोड फर्स्ट क्रॉसिंग। तो ये कुछ शब्द हैं जो आपको बस बताएं कि देखो किस तरीके से हम नाउन और एडजेक्टिव को यूज करके मॉडिफाई कर सकते हैं। क्लियर? ओके, ये पूरी लिस्ट है, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो कि आप इस तरीके से इन बॉक्स में से जोड़ जोड़ कर बना सकते हो। ठीक है, तो मैं आपको दो सेकंड दे देती हूँ, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो। इस तरीके से इनको आपको मेंशन करना होता है। डन? ओके, चलिए आई होप ले लिया है स्क्रीनशॉट। आगे बढ़ते हैं। ये नेक्स्ट आपका है टॉपिक जिसमें आपको सारे वर्ड्स जोड़कर बनाना है, नाउन, एडजेक्टिव, मॉडिफायर। कोशिश करना इसमें सिर्फ देखना नाउन कौन सा है, एडजेक्टिव कौन सा है, इतना तो आपको पता होगा। अदरवाइज ग्रामर के सेक्शंस, सॉरी ग्रामर के वीडियोस देख सकते हो इंग्लिश वाले चैनल पे। क्लियर? ओके, नेक्स्ट है read this sentence. He shook himself and I half expected a cloud of dust. The author uses a cloud of dust to give a picture of large quantity of dust. ये कलेक्टिव नाउन है, बहुत सारी धूल को क्लाउड ऑफ डस्ट कहते हैं। Phrases like this indicate a particular quantity of something that is not usually countable. इसको काउंट नहीं कर सकते हो ना, क्लाउड ऑफ डस्ट, बहुत सारी धूल काउंट करोगे क्या? नहीं। For example, a bit of land, थोड़ी सी जमीन, अ ड्रॉप ऑफ ब्लड, एक, uh, you know बूंद खून की, अ पिंच ऑफ सॉल्ट, थोड़ी चुटकी भर नमक, अ पीस ऑफ पेपर, एक थोड़ा सा कागज। अब इसको गिन नहीं सकते आप, आप सिर्फ बता सकते हो कि हाँ भैया इतना है, बट कितना है वो नहीं बता सकते। क्लियर? तो ये अनकाउंटेबल है। अब आपको करना है इन सबको मैच कि भैया एग्जैक्टली कौन सा वाला टर्म आप किसके लिए यूज कर सकते हो। तो फटाफट से आंसर्स देख लो। पोर्शन ऑफ फ्राइड फिश, यानी थोड़ा सा जब खाना देते हैं ना उसको पोर्शन कहते हैं, ठीक है। पूल ऑफ वाटर, पानी का पूरा पूल होता है, स्विमिंग पूल होता है, तो हम यूज करते हैं। फ्लेक्स ऑफ स्नो, जो बर्फ गिरती है टुकड़े टुकड़े में ना, उसको फ्लेक्स कहा जाता है। A huge heap of stones, अगर एक साथ पत्थर एक के ऊपर ढेर होते हैं तो उसको ह्यूज हीप कहा जाता है। गस्ट ऑफ विंड, बहुत तेजी से एक साथ आंधी आती है तो आप उसको गिन नहीं सकते, बट आप गस्ट कह के बता सकते हो कि बहुत सारी हवा चल रही है। लिटिल ड्रॉप्स ऑफ ब्लड, थोड़ी थोड़ी बूंद, अ, खून की, then little drops of water भी बोल सकते हो क्योंकि पानी की भी बूंद होती है। अ पीस ऑफ कॉटन, थोड़ी सी रुई, similarly a piece of fried fish, एक फ्राइड फिश का थोड़ा सा टुकड़ा। अ पॉट ऑफ गोल्ड, अगर एक मटका होगा गोल्ड का, वो आप बोलोगे, आप गिन नहीं सकते कितना गोल्ड। क्लियर? ओके, नेक्स्ट है इन्हीं को यूज कर कर bit of, piece of, bunch of use करके सेंटेंसेस बनाइए। पहला सेंटेंस आपको दिया हुआ है, my teacher gave me some advice, तो कुछ एडवाइस को लिख सकते हो bit of advice. So my teacher gave me a bit of advice. Next, can you give me some clay please, थोड़ा सा क्ले दे सकते हो, उसके लिए वर्ड यूज कर सकते हो लंप ऑफ क्ले, थोड़ा सा क्ले का टुकड़ा।
The information you gave was very useful, very useful को बोल सकते हो आप, bit of information you gave was very useful, यानी कि थोड़ी सी जो आप इन्फॉर्मेशन दी वो बहुत काम की थी। Because of these smoke hangs over the city, तो लिख सकते हो because of these a cloud of smoke, जैसे थोड़ा सा डस्ट मतलब बहुत सारा डस्ट, वैसे ही बहुत सारी smoke, so cloud of smoke, clear? Okay. Next है two stones rub together can produce sparks of fire. Two pieces of stone rub together can produce sparks of fire ही लिख सकते हो, बिकॉज यहाँ पर स्टोन्स हैं, ठीक है, तो आप बोलो या तो दो पत्थर या बोलिए दो टुकड़े पत्थर के, ठीक है, तो two pieces of stones. He gave me some flowers on my birthday. कुछ फूलों को बंच कहा जाता है और अगर वो गुलदस्ता होता है तो बुके कहते हैं, तो यहाँ करोगे bunch of flowers. Easy, okay. लिखी किसने है, right? So the poem Fog is written by Carl Sandburg. किसने लिखी है? कार्ल सैंडबर्ग है कवि इस पर्टिकुलर पोएम के। Fog is a very small poem, ये बहुत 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 छोटू सी पोएम है, एक पैराग्राफ, पैराग्राफ नहीं सॉरी, एक स्टैंजा इस पोएम का, बस उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। तो आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि बहुत सारा पढ़ना है डेफिनेटली, बट हाँ it would be something very different, कुछ अलग आपको पढ़ने को मिलने वाला है। Carl Sandburg has described the process of arrival of the fog into a city and the harbour. तो ये जो पोएट हैं कार्ल सैंडबर्ग, उन्होंने जब कोहरा एंटर करता है, जब फॉग एंटर करता है किसी भी शहर में या किसी भी जो बंदरगाह है, जो हार्बर है जहाँ शिप्स वगैरह रखी रहती हैं, शिप्स यानी जहाज, ठीक है, तो वो जो पूरा एरिया है वहाँ जब फॉग आता है, कोहरा आता है, उसके एंट्री को, उसके अराइवल को, उसका प्रोसेस जो है वो एक्सप्लेन किया है। He has very beautifully compared it to a cat. बहुत ही खूबसूरती से, बहुत ही अलग और बहुत ही प्यारे से तरीके से उन्होंने इस पोम को, फॉग को एक कैट से कंपेयर किया है। क्या वो कंपैरिजन है वो देखेंगे, पहले इसी को हिंदी में पढ़ लेते हैं। कविता फॉग कार्ल सैंडबर्ग द्वारा लिखी गई है। किसने लिखी है? कार्ल सैंडबर्ग ने। फॉग एक बहुत छोटू सी कविता है, बहुत ही छोटी छोटी सी कविता है। कार्ल सैंडबर्ग ने कोहरे के एक शहर और बंदरगाह में आने की प्रक्रिया का वर्णन किया है। तो कैसे जो कोहरा है, जो फॉग है, वो एक सिटी में, एक बंदरगाह में प्रवेश करता है, उस पे ये पूरी कविता है। उन्होंने बहुत ही खूबसूरती से इसकी तुलना एक बिल्ली से की है। तो वो क्या तुलना है, चलिए स्टैंजा पढ़ के समझते हैं। तो स्टैंजा है, the fog comes on little cat feet, it sits looking over harbour and city on high silent haunches and then moves on. बस इतनी सी कविता है, पोम के पोइट है भाई कार्ल सैंडबर्ग, बस इतना ही, ठीक है। So the fog comes on little cat feet. आपने कभी देखा होगा कि आपके घर में अगर सपोज ऐसा एरिया है ना जहाँ पर किचन में या फिर घर में एंटर करने के मतलब खुला सा एरिया है, कभी भी बिल्ली आ जाती है, अगर आपको पता भी नहीं चलता और बिल्ली पहुंच गई, अगर आपने एक्सपीरियंस किया है तो डेफिनेटली आप समझ रहे हैं पोइट क्या कह रहे हैं। देखिए अगर कोई डॉग एंटर करता है, कोई दूसरा एनिमल कहीं एंटर करता है ना, तो हमें दिख जाता है, हमारी नजर पड़ जाती है। बट ये बिल्ली का पता नहीं क्या सीन है, वो ऐसे आती है अपने छोटू छोटू से पैर पे इतनी धीरे धीरे साइलेंटली कि पता ही नहीं चलता कि बिल्ली कब आ गई।
तो इसी तरीके से जो कोहरा है ना, वो भी एक बिल्ली की तरह अपने छोटे छोटे पैरों पे, यानी कि बहुत ही शांति से आता है, जो भी सिटी है, जो भी यहाँ पर है वहाँ पर। It sits looking over harbour and city on silent haunches and then moves on. Haunches का मतलब होता है जब आप ना अपने घुटने के बल बैठ जाते हो ना, दैट इज व्हाट इज यहाँ पे जो पोजीशन है वो बताई गई है। तो ये बिल्ली जो है ना, आपने कभी देखा हो बिल्ली को, कैट को, मतलब एज इन ये नहीं बोल रही कैट देखी कि नहीं, मतलब ऐसे कभी उसको देखा है कि वो एक जगह बैठ जाते हैं, ये जो कैट होती है, और वो ना आसपास देखती रहती है, मतलब अपनी आंखों से, अपनी ये आंखों से आसपास वो देखती रहती है और फिर एकदम से वहां से चली जाती है। तो बिल्ली का आना, बिल्ली के बैठ कर you know सब कुछ देखना एंड देन बिल्ली का चला जाना, ये इतना जल्दी होता है कि बहुत कम होता है कि लोग ये नोटिस कर पाते हैं। वही चीज़ फॉग के साथ है कि जो फॉग है, कोहरा है, वो भी शांति से किसी भी सिटी में एंटर कर जाता है और फिर वो पूरी तरीके से हर जगह छा जाता है, कवर कर लेता है पूरी सिटी को, पूरे हार्बर को हर जगह कवर कर लेता है। तो ये वैसा ही हुआ जैसे कि एक कैट एक जगह बैठकर सब जगह देखती रहती है, वैसे ही जो फॉग है वो भी हर जगह मतलब फैल जाता है, यानी कि वो भी हर जगह हर एक चीज़ को देख रहे हैं। उसके बाद क्या होता है कि ये जो बिल्ली है वो शांति से बैठ के सब देख रही होती है, वैसे ही फॉग भी शांति से हर जगह होता है, क्योंकि फॉग में आवाज़ नहीं होती ना, जैसे रेन वगैरह गिरती है, बारिश होती है तो आपको पता चलता है, बिकॉज बाहर से आवाज़ आ रही होती है कि बारिश हो रही है, बट जब कोहरा आता है तो कोई आवाज़ आती है नहीं। एंड देन मूव्स ऑन, उसके बाद फॉग चला भी जाता है, कोहरा खुद ब खुद चला जाता है, जैसे कि बिल्ली खुद ब खुद डिसअपियर हो जाती है। तो यही चीज़ है जो पोइट ने कंपेयर किया यहाँ पे कि जैसे बिल्ली जो है उसका आना, उसका जाना, उसके बैठ के सब कुछ देखना, ये सब बहुत कम नोटिस कर पाता है कोई, उसी तरीके से कोहरा, एक फॉग भी शांति से एंटर होता है सिटी में, हर जगह फैल जाता है, यानी हर जगह सब कुछ देख रहा होता है, और उसके बाद वो डिसअपियर यानी गायब भी हो जाता है। बस इतनी ही पोएम है, क्लियर। चलिए अब वर्ड्स देखते हैं। Little cat feet, harbour, haunches, इन सबका यहाँ मतलब क्या है। लिटिल कैट फीट का मतलब है साइलेंटली, चुपचाप। मैं बोला ना अपने दबे दबे पाँव पे आती है तो मतलब शांति से आती है, तो वो शांत से, शांति से आना, चुपचाप आना, that is what is little cat feet. Harbour क्या है? Harbour is a sheltered body of water where ships, boats and barges can be docked. Docked मतलब वहाँ पर रख दिया जाता है, ठीक है। तो शिप्स वगैरह जहाँ रखी रहती है, जैसे कभी आप गए हो ऐसी जगह पे जहाँ नाव वगैरह ना बिल्कुल साइड में लगा देते हैं, वो जो जगह होती है ना उसको हार्बर कहते हैं, सो बंदरगाह। ऑन हॉन्चेस का मतलब है सिटिंग विथ नीज बेंड, घुटने मोड़ कर बैठ जाती है बिल्ली, कभी नोटिस किया हो तो। वैसे ही ये जो फॉग है उसको कंपेयर किया है कि वो भी बिल्कुल बैठ जाता है, नहीं हर जगह फैल जाता है सिटी में, और फिर ऐसा लगता है बिल्ली नहीं हर जगह बैठ के देखती रहती है साइलेंटली, चुपचाप, वही फॉग करता है। सो ऑन हॉन्चेस यानी घुटने मोड़ कर बैठना। डन, ओके। चलिए अब इसी का एक्सप्लेनेशन देखते हैं। The poet says that the fog comes silently like a cat who comes on its little feet.
पोइट कहता है कि ये जो फॉग है वो बहुत धीरे से आता है, साइलेंटली चुपचाप आता है, और जैसे कि एक बिल्ली नहीं होती कि वो अपने छोटे छोटे पैरों पर यानी शांति से एंटर करती कहीं पे भी, वैसे ही कोहरा जो फॉग है वो भी कहीं पे भी शांति से एंटर कर जाता है। Further, the poet says that just like a cat sits silently by folding her knees and look around the nearby places and things, the fog also sits over the harbor and the city, covering everything. क्या लिखा हुआ है यहाँ पे? आगे पोइट कहते हैं कि जैसे एक बिल्ली ना बिल्कुल ऐसे घुटने मोड़कर ऐसे बैठ जाती है और हर जगह देखती रहती है ना, वैसे ही कोहरा या फॉग जो है वो भी एकदम से एंटर होता है चुपचाप, पूरी सिटी, शहर, बंदरगाह, हर जगह जो है फैल जाता है और क्या करता है उस जगह को कवर कर लेता है। तो बिल्ली क्या करती है, एक जगह बैठ के पूरी नजरें उसकी हर जगह होती है, राइट। वैसे ही ये जो कोहरा है वो भी पूरी तरह फैल जाता है, तो ऐसा लगता है मानो कि वो भी हर जगह अपनी नजरें टिकाए बैठा हो, यानी हर जगह उसका ध्यान हो। क्लियर? चलिए इसी को हिंदी में पढ़ते हैं। कवि कहते हैं कि कोहरा चुपचाप उस बिल्ली की तरह आता है जो अपने नन्हे पैरों पर आती है। आगे कवि कहते हैं कि जिस प्रकार एक बिल्ली अपने घुटनों को मोड़कर चुपचाप बैठती है और आसपास के स्थानों और चीज़ों को देखती है, उसी तरह कोहरा भी बंदरगाह और शहर के ऊपर बैठता है और सब कुछ ढक लेता है। तो ये पूरी तरीके से कवर कर लेता है सिटी या हार्बर को। Clear? Okay. Then after some time, just like the cat moves on silently, the fog also disappears from the harbor and the city quietly. फिर थोड़ी देर तक you know बिल्ली वहीं पे बैठी रहती है, फिर धीरे धीरे वहां से भी आगे बढ़ जाती, कहाँ चली आती पता ही नहीं चलता कब आती कब चली आती, राइट। उसी तरीके से फॉग भी क्या होता है ना, थोड़ी देर तक तो कवर करके रखता है शहर को, जो भी जगह वहां पर, फिर फिर बाद में धीरे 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 वो वहां से गायब होने लगता है। In this poem the poet has compared the coming and disappearing of a fog to a cat. तो इस कविता में पोम ने, पोइट ने क्या किया है, उन्होंने फॉग का आना और फॉग का चले जाना एक बिल्ली से कंपेयर किया है। The cat visits a place silently and then disappear silently. जैसे एक बिल्ली आती भी बहुत चुपचाप है, पता ही नहीं चलता कब बिल्ली आई कब वो चली जाती है चुपचाप से, वो भी नहीं पता चलता। उसी तरीके से no one notices the cat, किसी को पता नहीं चलता, कोई नोटिस नहीं करता कैट को। Similarly no one notices the fog, किसी को कोहरे का भी पता नहीं चलता है कि वो कब आ जाता है, एंटर कर जाता है और कब वो डिसअपियर हो जाता है, आपको कभी पता नहीं चलता, बस आप फॉग जब होता है तब उसको देख पाते हो। क्लियर? ओके, इसी को हिंदी में पढ़ते हैं। फिर कुछ समय बाद जैसे बिल्ली चुपचाप चली जाती है, वैसे ही बंदरगाह और शहर से कोहरा भी चुपचाप गायब हो जाता है। इस कविता में कवि ने कोहरे के आने और जाने की तुलना बिल्ली से की है। बिल्ली चुपचाप एक जगह जाती है और फिर चुपचाप गायब हो जाती है। जैसे किसी को भी बिल्ली के आने की सूचना नहीं मिलती है, वैसे ही कोहरे के आने पर भी किसी ने ध्यान नहीं दिया है। तो इस तरीके से कितना प्यारा सा कंपैरिजन है फॉग और कैट के बीच में। डेफिनेटली ये चीज़ जो है कोई नहीं सोच पाता है, बहुत अलग सोच है पोइट की कि एक बिल्ली और एक कोहरा सेम है, ठीक है। और आपको प्रूफ भी मिल रहा है कि हाँ भाई ये बात तो है। डन, ओके। तो समरी जो है वो यहाँ से स्टार्ट करेंगे, जो होगा आपका बेसिक सा introduction, which is the poem Fog is written by Carl Sandburg. किसने लिखी है कवि, कविता?
कवि कार्ल सैंडबर्ग द्वारा लिखी गई है ये कविता, यानी कि fog. In the poem the poet has talked about the arrival of fog. तो इस कविता में जो कवि हैं, जो पोएट हैं, वो कोहरे के आने का यानी फॉग के आने की बातचीत कर रहे हैं। He has compared the fog with a little cat. उन्होंने कोहरे को, फॉग को एक छोटी सी बिल्ली से कंपेयर किया है। The poet says just like the cat comes silently on its small feet such that no one notices its arrival, the fog also arrives in the same way. तो जो पोइट जो है वो कहते हैं कि जैसे कि जो बिल्ली होती है ना, वो जैसे बहुत ही छोड़ you know दबे हुए पाँव पे अपने छोटे छोटे कदमों पे आती है। अब यहाँ स्मॉल फीट का मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि आप जो है ये बता रहे हो कि भाई जो कैट के पैर हैं वो छोटे होते हैं, नहीं, आप यहाँ पे बता रहे हो इसे इनडायरेक्टली साइलेंटली आने की बात को कि कैसे एक जब कैट आती है तो पता भी नहीं चलता। कई बार ऐसा होता है भैया कैट आके बेचारी बढ़िया, बेचारी नहीं, बहुत ही बढ़िया तरीके से दूध दूध पी रही होती है, अपना एंजॉय कर रही होती है वो, और हम एकदम से आ जाते हैं और उसको हमें पता चलता है हाँ बिल्ली, फिर हम उसको भगाते हैं। तो ये चीज़ बहुत बार होती है कि हमें पता नहीं चलता कब बिल्ली जी की एंट्री हो जाती है। वही चीज़ फॉग के साथ है कि कब कोहरा कहाँ शहर में किधर आ जाए हमें पहले से नहीं पता चलता है, बस एकदम से कोहरा आ जाता है एंड वी आर लाइक अच्छा ठीक है, okay fog has come, clear. Such that no one notices its arrival, the fog also arrives in the same way. तो ये बिल्ली इतनी शांति से आती है, वो इतनी शांति से चली जाती है कि किसी को उसके ना आने का ना उसके जाने का कुछ पता चलता है, ठीक है। ऐसा नहीं हमेशा होता है ये, बट जनरली आपको यानी कि मोस्ट केसेस में यही दिखेगा कि बिल्ली इतनी शांति से आती है कि ना तो पता चलता है कब आई और ना ही पता चलता है कि वो कब चली गई, और इस तरीके से कोई भी उसके आने को नोटिस नहीं कर पाता है। The fog also arrives in the same way. इसी तरीके से जो कोहरा है वो भी किसी भी शहर में या किसी भी जगह पे जब आता है, जब एंटर करता है तो पता नहीं चलता कि वो कब आया। बस जब फॉग आ जाता है तब हमको देखने को मिलता है, बट हमें पता नहीं चलता है कि भैया फॉग की एंट्री हो चुकी है, अराइवल हो चुका है। क्लियर? ओके। अब हिंदी में इसका ट्रांसलेशन देखेंगे। फॉग कविता कार्ल सैंडबर्ग द्वारा लिखी गई है। कविता में कवि ने कोहरे के आगमन की बात की है, यानी कोहरा कैसे आता है उसकी बात की है। उन्होंने कोहरे की तुलना छोटी बिल्ली से की है। ये बहुत ही अलग टाइप की तुलना है, बिकॉज कहाँ कोहरा कहाँ बिल्ली, बट वो जो तुलना है वो यहाँ प्रूफ भी करेंगे कि किन बातों पे बेस्ड उन्होंने की है। कवि कहते हैं जैसे बिल्ली चुपचाप अपनी छोटे पैरों पर आ जाती है, उसके आने की भनक किसी को नहीं लगती, उसी तरह कोहरा भी आ जाता है और किसी को भी इसके आने का पता नहीं चलता है। पहला पॉइंट ऑफ कंपैरिजन कि भाई जो बिल्ली है ना वो बहुत ही छो बिल्कुल छोटे छोटे कदम पे चुपचाप आती है और किसी को पता नहीं चलता वो कब आ गई। उसी तरीके से कोहरा भी बिल्कुल शांति से एंटर करता है, कोई आवाज़ वाज नहीं होता, तूफान टाइप नहीं होता ना कि आवाज़ें आई या बारिश नहीं है जो आवाज़ आए। तो इस तरीके से बड़े शांति से कोहरा एंटर करता है और पूरी तरीके से फैल जाता है और उसके पहले किसी को पता तक नहीं चलता कि कोहरा आ चुका है। बाद में सब नोटिस करते हैं जैसे बिल्ली को करते हैं। क्लियर? ओके।
The fog enters the city very slowly and thus no one can predict its arrival. The fog covers the entire city and watches it in the same way as the cat sits silently and watches the whole city. तो फॉग जो है ना वो बहुत ही धीरे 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 फैलता है, शहर में एंटर करता है और इसीलिए ना किसी को पता नहीं चलता कि कोहरा आ चुका है, क्योंकि बड़े धीरे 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 फैलता है एंड then finally जब वो कवर कर लेता है ना पूरी सिटी को, पूरे हार्बर एरिया को, देन फिर लोग प्रिडिक्ट कर पाते हैं कि अच्छा ठीक है, ओके ओके कोहरा आ गया है। The fog covers the entire city and watches it. अब क्या होता है, कोहरा पूरे शहर पे छा चुका है, पूरा कवर कर चुका है, तो ऐसा लगता है पूरा कोहरा ना हर जगह शहर में जाके शहर को देख रहा है, सबको हर जगह उसका ध्यान है। वैसे ही जैसे कि कैट जो है वो भी चुपचाप से बैठी रहती है और उसका हर जगह नजर होती है, हर जगह ध्यान होता है। The fog sits over the harbor and the whole city silently and looks around in the same way a cat does. तो बिल्कुल जैसे बिल्ली जो है वो शांति से बैठ के सब देखती रहती है, उसी तरीके से जो कोहरा है वो भी हार्बर यानी बंदरगाह और जो सिटी है, जो शहर है, उसे पूरी तरीके से कवर कर लेता है, यानी कि पूरी तरीके से उसकी, अ, यू नो ध्यान रहता है या उसकी नजरें रहती हैं, हर जगह वो देखता रहता है। क्लियर? ओके, अब इसी का हिंदी में देखते हैं ट्रांसलेशन। कोहरा शहर में बहुत धीरे धीरे प्रवेश करता है और इस प्रकार कोई भी इसके आगमन की भविष्यवाणी नहीं कर सकता है। कोहरा पूरे शहर को ढक लेता है और चारों तरफ देखता रहता है, ठीक उसी प्रकार जैसे बिल्ली चुपचाप बैठी रहती है और पूरे शहर को देखती रहती है। अब पूरे शहर का मतलब ये नहीं कि उस वक्त वो पूरे शहर देख पाती, नहीं, जो कुछ भी हो रहा है ना वहां पे वो सब देखती रहती है, इसीलिए हमने पूरा शहर बोल दिया, ठीक है। कोहरा बंदरगाह और उस पूरे शहर पर चुपचाप बैठता है और चारों ओर देखता है जैसे एक बिल्ली करती है। तो जैसे कि एक बिल्ली करती है कि भाई वो भी चुपचाप बैठ के हर जगह देखती रहती है, उसी तरीके से कोहरा भी हर जगह छा जाता है, वो शहर हो या बंदरगाह हो, सिटी हो या हार्बर हो, और वो पूरी तरीके से उसको कवर कर लेता है। डन? ओके, आगे बढ़ते हैं। After some time, the fog leaves the city and moves on. The poet wants to say that the fog does not stay in a place for a long time. It disappears and does not get noticed by anyone in the same way as a cat. तो जैसे कि एक बिल्ली आती है किसी भी जगह पे, आपने नहीं देखा होगा कि बिल्ली एक जगह बहुत देर तक बैठ जाए, ठीक है, वो थोड़ी देर आती है फिर वहां से फिर चली जाती है। वो कब आती है कब जाती है पता नहीं चलता, बट हाँ जब वहां पे बैठी रहती है तब शायद आपका ध्यान चला जाए, बट आप देखेंगे वो थोड़ी देर बैठती है फिर वहां से भाग जाएगी। उसी तरीके से ये जो कोहरा है वो भी शहर में एंटर करता है, थोड़ी देर के लिए रहता है, फिर उसके बाद वो वहां से गायब हो जाता है। तो पोइट कह रहे हैं कि फॉग जो है, जो कोहरा है, वो भी एक जगह पे बहुत देर तक नहीं फैला हुआ होता है या बैठा हुआ होता है, जैसे कि एक बिल्ली करती है, आती है चुपचाप, फिर वहां पे बैठती है थोड़ी देर और उसके बाद चुपचाप चली जाती है। क्लियर? चलिए इसी को हिंदी में देखते हैं। कुछ समय बाद कोहरा शहर छोड़ देता है और आगे बढ़ जाता है। कवि कहना चाहते हैं कि कोहरा एक स्थान पर अधिक समय तक नहीं रहता है, यह गायब हो जाता है और जैसे बिल्ली के आने को कोई नहीं देख पाता, उसी तरह किसी के द्वारा कोहरे का आना भी नहीं देखा जाता है। डन? ओके, वो आपको इस तरीके से पार्ट्स में दिया हुआ है। पहला क्वेश्चन का पहला क्वेश्चन समझ रहे हो, यानी फर्स्ट जो मेन क्वेश्चन है उसके तीन या चार सब पार्ट्स हैं आई गेस, वो पूछे गए।
पहला है what does Sandburg think the fog is like. Sandburg कौन है भाई? तो सैंडबर्ग यानी कि कार्ल सैंडबर्ग हैं, जो कि इस पोएम के क्या है भाई, पोएट हैं। तो आई होप आपको ये क्लियर है कि Carl Sandburg is the poet of the poem fog, और इनके हिसाब से फॉग क्या है, एक बिल्ली की तरह। सो द सैंडबर्ग थिंक्स, द नहीं सॉरी, सिर्फ Sandburg thinks the fog is like a cat. So easy, a cat जोड़ना था बस। नेक्स्ट है how does the fog come. Fog कैसे आता है? तो फॉग बहुत ही शांति से चुपचाप अपने छोटे छोटे पैरों पे आता है, यानी कि बहुत शांति तरीके से आता है। So the fog comes silently like a cat on its small feet. जैसे कि एक कैट अपने छोटे छोटे पैरों के बल जो है चुपचाप शांति से आती है, उसी तरीके से फॉग जो है वो भी चुपचाप से एंटर करता है। What does it in the third line refers to? तो आप अपनी बुक जो है वो ओपन कर सकते हैं, उसमें पूछा गया है कि थर्ड लाइन में इट क्या है, तो उसमें इट जो है वो फॉग की बात कर रहा है, right. So it refers to fog. Easy है, बहुत इजी है। इसी का जो सब पार्ट फोर्थ है वो देख लो। Does the poet actually say that the fog is like a cat? Find three things that tell us that the fog is like a cat. क्या वो ऐसा बोल रहे हैं कि सच में कोहरा बिल्ली है? मतलब आप कोहरा देखोगे तो आपको बिल्ली दिखेगी? नहीं, वो फॉग को कैट की तरह एक्चुअली एक्चुअली नहीं बोल रहे हैं, तो आप नो लिखेंगे। बट आपको कई चीजें जो बताई कि मतलब इसकी तरह वो चीजें हैं, वो आदतें हैं, समझ रहे हो? So no the poet has not actually said that the fog is like a cat. तो आपने पहले तो मना कर दिया, no the poet has not. अब तीन चीजें बताओ जहां पर आप बोलेंगे कि ये सही है, मतलब बिल्कुल कंपैरिजन है। तो इसके पहले कि आगे बढ़े, दो शब्द हैं वो सीख लीजिए, पहले भी बात की है फिर से बात करेंगे। आपके पास आती हैं दो पोएटिक डिवाइसेस, एक होता है सिमिली, एक होता है मेटाफर। अब यहां हम पढ़ने वाले हैं इसमें सिमिलैरिटी को और इसमें डिफरेंस को, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, कई बार प्रश्न जो है ना उसमें डायरेक्ट वर्ड आ जाता है, बताओ उसमें सिमिली क्या यूज किया है, बताओ उसमें मेटाफर यूज क्या किया है, तो उसको ध्यान से समझना है। यहां पर बात हो रही है कि फॉग जो है वो एक कैट की तरह है, ठीक है। सिमिली ऐसी पोएटिक डिवाइस है जिसमें आप कंपैरिजन दिखाते हो, तुलना करते हो, और वही इसमें भी होता है, यानी मेटाफर भी तुलना करता है, ठीक है। तो सिमिलर क्या है दोनों में, एक जैसी चीज, समानता क्या है, दोनों के दोनों कंपैरिजंस के लिए यूज होते हैं। बट डिफरेंस की अगर हम बात करें, दोनों के दोनों में ये डिफरेंस है कि एज और लाइक वर्ड का उपयोग जो है वो होता है सिमिली के अंतर्गत, बट एज और लाइक वर्ड का उपयोग मेटाफर में नहीं होता है, समझे?
यानी कहीं ऐसा बोला है कि fog is as cat, fog is like a cat, ऐसे ही पोएम में दिया हो अगर लाइक एज यूज करके तो आप बोलते हो सिमिली है, बट आपको ऐसे बोला नहीं है, आपको इनडायरेक्ट कंपैरिजन दिया है बिना एज और लाइक के इस्तेमाल किए, इसीलिए उसे मेटाफर कह देते हैं। समझ आ गया, क्लियर है? चलिए, तो अक्सर आप देखेंगे कई चैप्टर्स में, कई पोएम्स में मेटाफर का बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है, बिकॉज वो एक बहुत ही हटके टच देता है, बहुत हटके वो उस पोएम को बना देता है। और उसी तरीके से यहाँ भी कहा गया है फॉग जो है कैट की तरह है, बट लाइक एज इस तरीके से वर्ड्स नहीं यूज किए हैं, तो ये एक मेटाफर है। क्लियर है? चलिए, तो ये लास्ट नेक्स्ट लाइन समझने के लिए मुझे बताना था। He has used a metaphor of cat for comparison. Similarity में मैंने बोला ना दोनों कंपैरिजन के लिए यूज किए जाते हैं, तो बिल्ली जो है, बिल्ली कैट का इस्तेमाल वो एक मेटाफर है जो यहाँ यूज किया गया है कंपैरिजन दिखाने के लिए। तो ये जो पर्टिकुलर फॉग कैट जैसा है, इसका मतलब ये तुलना की गई है कि ये एक, अ, मेटाफर है। ठीक है, the three things that tell us that fog is like a cat, यानी कि आपको ये लिखने की जरूरत क्यों है, क्योंकि बोला है कि क्या एक्चुअली एक्चुअली फॉग कैट की तरह है? नहीं, बस एक मेटाफर है। समझ आया? चलो तीन चीजें देखो जो कि प्रूव करेंगे कि हाँ बिल्कुल फॉग जो है कैट की तरह है। जैसे it comes silently like a cat on its small feet, जैसे कि एक बिल्ली अपने छोटे छोटे पंजों पे चुपचाप शांति से आती है, वैसे फॉग भी शांति से आता है। It looks over the harbour and city like a cat, जैसे कि पूरी तरीके से, आ, जो कैट है वो जहां भी बैठती है पूरी जगह उसका ध्यान होता है, उसी तरीके से फॉग भी हर जगह फैल जाता है और उसका ध्यान पूरी सिटी पूरे हार्बर पे होता है। And it sits on its haunches like a cat, जैसे कि बिल्ली अपने पैरों पे बैठ के, आ, देखती रहती है हर एक चीज़ को, उसी तरीके से फॉग भी चुपचाप एक जगह ठहर जाता है और वो सारी चीज़ों को देखता रहता है। ऑल्सो एक और कंपैरिजन है कि कैट जो है वो ज़्यादा समय तक एक जगह पे नहीं रहती है, उसी तरह से फॉग भी बहुत ज़्यादा समय तक एक जगह पे नहीं रहता, जल्दी से डिसअपियर हो जाता है। ईजी है, ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। Do you know that a metaphor compares two things by transferring a feature of one thing to another? Metaphor दो चीजों को कंपेयर करता है, तुलना करता है, हमें पता है। और वो क्या करेगा, एक चीज की जो फीचर है, जो क्वालिटी है, जो भी बात है, वो दूसरे के ऊपर डाल देगा या दूसरे को उसी से कंपेयर करेगा। ठीक है, find metaphors for the following words and complete the table below. आपको इन सब शब्दों का मेटाफर ढूंढना है और टेबल खत्म करना है। Also try to say how they are alike, ये भी बताना है हमको कि एक जैसे कैसे हैं। The first is done for you, पहला कर दिया गया है। पहला दिया हुआ है ट्रेन, सॉरी स्टॉर्म टाइगर। क्या दिया हुआ है? स्टॉर्म और टाइगर। तो स्टॉर्म क्या होता है? तूफान टाइप्स। टाइगर सबको पता है। So pounced over the fields growls, एकदम से आता है, दहाड़ता है, शोर शराबा होता है। उसी तरीके से जो स्टॉर्म है उसमें भी एकदम से वो आता है और पूरी तरीके से सब चीजें तहस नहस हो जाती हैं और बहुत शोर होता है। दूसरा है ट्रेन और स्नेक।
तो ट्रेन और स्नेक को कंपेयर क्यों किया गया है? लॉन्ग रोप लाइक बॉडी, जैसे कि ट्रेन एक लंबी सी उसकी बॉडी होती है ना, राइट, बहुत लंबी सी होती है ट्रेन, उसी तरीके से सांप की भी लंबी सी रस्सी जैसी बिल्कुल होती है बॉडी, इसीलिए कहा जाता है ट्रेन और स्नेक एक तरीके के मेटाफर हो सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं फायर, स्कूल और होम को। तो नेक्स्ट है फायर और सन। फायर आग, सन सूरज, सिंबल ऑफ पावर, दोनों को शक्ति का प्रतीक माना जाता है, अग्नि को भी और सूर्य को भी। स्कूल और टेम्पल, ठीक है ना, स्कूल क्या है भाई, मंदिर है, कहते हैं ना कि एक विद्यालय एक मंदिर होता है, बिकॉज आप स्कूल में भी बहुत अच्छी चीज़ें सीखते हो और आप स्कूल में क्या चीज़ें सीख रहे थे बचपन से, आपने क्या वैल्यूज़ you know गेन की हैं, वो आगे जाके आपको डेफिनेटली हेल्प करती हैं। एज लाइक इन 10th स्टैंडर्ड भी आप रियलाइज़ करते होगे कि आपने बचपन में अगर कुछ बहुत अच्छा सीखा है आपको अभी काम आता होगा। तो टीचर्स मॉरल वैल्यूज़, मंदिर में भी आपको अच्छी चीज़ें सीखने को मिलती हैं और स्कूल में भी, तो दोनों के दोनों आपको अच्छी चीज़ें सिखाते हैं, वर्च्यू सिखाते हैं, मॉरल वैल्यू सिखाते हैं। होम शेल्टर, होम मतलब घर और कोई भी रहवास होता है शेल्टर, यानी सेफ्टी, वार्मथ, यानी आपको अपने घर पे, um, you know घर जैसा फील होता है, आप सेफ फील करते हो, वैसे ही शेल्टर के अंदर भी आप सेफ फील करते हो। तो इस तरीके से ये कुछ कंपैरिजन्स हैं, वैसे बहुत सारे मिल जाएंगे आपको, तो कोशिश कीजिएगा आपको क्या लगता है और क्या हो सकता है जो ट्रेन जैसा होता है, जो फायर जैसा, स्टॉर्म जैसा, स्कूल जैसा, होम जैसा। डन, ओके। नेक्स्ट है, does this poem have a rhyme scheme? क्या इस पोएम में राइम स्कीम है? Poetry that does not have an obvious rhythm और rhyme is called free verse. Rhyme scheme जो है मैंने शायद आपको कंप्लीट चैप्टर में सिखाई हुई है कैसे देखते हैं। तो राइम स्कीम में क्या होता है ना, जो भी आखिरी का वर्ड होता है उसके साउंड को मैच करते हैं। जैसे कि हमने लिखा फॉग, डॉग, मॉप, ठीक है, क्या है ये फॉग, डॉग, मॉप। तो आप पढ़ोगे और आखिरी का साउंड मैच करोगे, साउंड, वर्ड नहीं, फॉग, ऑग, ठीक है, ये आ रहा है साउंड लास्ट में। डॉग, इसमें आपको लास्ट में साउंड क्या सुनाई दे रहा है, ऑग। तो फॉग और डॉग का लास्ट साउंड क्या है, सेम, तो ये दोनों एक जैसे हैं तो राइम कर रहे हैं। वहीं अगर आप बात करो मॉप की, तो अभी तक हमको ऑग साउंड चाहिए था, अब हमको ऑप साउंड सुनाई दे रहा है, प हो गया वो, तो ये साउंड बिल्कुल भी राइम नहीं कर रहा है। तो अगर आपको कोई बोलेगा इसकी राइम स्कीम बताओ तो पता कैसे बताओगे, फॉग को ए से स्टार्ट करोगे हमेशा, दूसरा प्यार क्या पढ़ रहे हो, डॉग। अभी फॉग और डॉग सेम साउंड कर रहे हैं, राइट, ऑग ऑग साउंड आ रहा है लास्ट में, तो ये भी वही हो जाएगा ए। बट जैसे ही हम मॉप पे आए ये थोड़ा हटके चला गया, ये फॉग डॉग दोनों से ऑब्वियसली किसी से भी सेम साउंड नहीं कर रहा है, इसलिए इसको नेक्स्ट बोल दोगे यानी बी बोल दोगे। तो पता है इसकी राइम स्कीम क्या हो जाएगी, ए ए बी। बट कभी कभी राइम स्कीम होती नहीं है, ऐसा हो जाता है A B C D E F G, मतलब चलता ही रहता है, कुछ भी सेम नहीं होता, उसे फ्री वर्स कहा जाता है, यानी बिल्कुल फ्री पोइट्री है, कोई राइम रिदम कुछ नहीं है। क्लियर? चलिए, तो ये पोएम आप पढ़ोगे तो इसमें बिल्कुल भी राइम स्कीम नहीं है। So this poem does not have a rhyme scheme, इसमें राइम स्कीम नहीं है।
As the sentences do not end with like sounds, क्योंकि सेंटेंसेस एक जैसे साउंड से एंड नहीं कर रहे हैं। There is no rhythm in the ending words of any of the sentences, कोई भी रिदम नहीं है किसी भी सेंटेंस के खत्म होने पर। And so the poem is written in free verse, इसीलिए फ्री वर्स में है, यानी कोई राइम नहीं है, कोई रिदम नहीं है, कोई लय नहीं है, सेम साउंड नहीं है, इसी को फ्री वर्स कहा जाता है। डन, ओके। तो इसी तरीके से हम इस छोटू सी पोएम के छोटे छोटे से क्वेश्चन आंसर्स को कंप्लीट कर चुके हैं। वैसे ये I think अभी तक की सबसे छोटी सी पोएम थी इस पूरे 10th के अभी तक के चैप्टर तक। आगे जाके भी इतनी छोटी पोएम आई डोंट थिंक आपके चैप्टर में, आपकी बुक में गिवन है। So I hope you enjoyed it. आपको क्लियर हो गया कि क्या सही तुलना की है, मेटाफर है फॉग और कैट का। और इसी तरीके से आपको अब रेडी हो जाना है अगले चैप्टर के लिए, जिसके साथ हम बहुत जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में। बट उसके पहले फटाफट से वेबसाइट का मैं डिस्कशन कर लेती हूँ ताकि हम इस वीडियो को एंड कर सके। तो देखिए, आपको मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया कि आपके सामने कई कोर्सेज हैं जो आप प्रिपेयर कर सकते हो मैग्नेट ब्रेन से, और आपको ना वेट नहीं करना है कि अगले साल स्टार्ट करूंगा पढ़ना या थोड़े टाइम बाद करूंगा, बिकॉज अभी नया सेशन है, अभी बहुत वक्त है, अभी बड़े पैशनेट हो 10th को लेकर, तो कोशिश करो छोटी-छोटी चीज़ें धीरे-धीरे प्रिपेयर करते चलो ताकि आपको पता भी चले कि आप कहाँ स्टैंड करते हो, आपके दिमाग में क्या चल रहा है, आप क्या प्रिपेयर करना चाहते हो, एक्चुअली आपका गोल क्या है, ड्रीम क्या है, क्योंकि अभी वो धीरे-धीरे और क्लियर होता जाता है। ठीक है, तो वो सारी चीज़ें आपको कैसे भाई घर बैठे ही बिल्कुल डिसाइड करने को मिल जाएंगी, क्योंकि आपके पास टीचर्स का पूरा गाइडेंस है मैग्नेट ब्रेन्स पे, जिनकी वीडियोस देखकर आप डेफिनेटली घर पे बैठ के सारे सब्जेक्ट्स को बहुत प्यार से समझ सकते हो और आपको लगेगा कि मतलब अब क्लियर हो रहा है, बड़ा ईजी बनता जा रहा है सब्जेक्ट मेरे लिए। तो इसी तरीके से आपको क्या करना है ना, कोई भी कोर्स हो, सिर्फ कॉम्पिटेटिव की बात नहीं कर रही हूँ, बाकी कोर्सेज की भी बता देती हूँ। तो आपको बस गूगल पे जाके magnet brains dot com type करना है ताकि आप वेबसाइट पे पहुंच के बहुत आसानी से वीडियोस तक पहुंच जाएं। तो जैसी ही वेबसाइट ओपन करोगे आपकी आंखों के सामने ये पेज आ जाएगा और इस पेज पे आपके सामने कई ऑप्शंस आएंगे जो कि आप पढ़ सकते हैं। जैसे कि आपके पास यहाँ पर ऑप्शंस, चलिए यहीं देख लेते हैं। क्लास के टू ट्वेल्व है आपके पास इंग्लिश मीडियम का करिकुलम, क्लिक करेंगे आपको क्लासेस मिल जाती हैं, वीडियोस मिल जाते हैं। Same goes with Hindi medium का करिकुलम, क्लिक करके आप क्लास चूज करके सब्जेक्ट देन टॉपिक पे आ सकते हो। स्पोकन इंग्लिश आ जाता है। इंग्लिश बेहतर करने का अगर थोड़ा भी आपको लगता है ना कि काश मेरी भी इंग्लिश बड़ी अच्छी होती, मैं कॉन्फिडेंटली बात कर पाता, रीड कर पाता, बुक्स पढ़ने की आदत डाल पाता या नए वर्ड सीख पाता, तो प्लीज़ आप स्पोकन इंग्लिश का कोर्स देखिए, बिकॉज ये आपके लिए बड़ा इंटरेस्टिंग बना देता है वीडियोस को देखना और समझना, और इंग्लिश को आप फिर रटते नहीं हो, आपको ऑटोमेटिकली दिमाग में फीड हो जाती है। तो ये कोर्स देख लेना। एनटीएसई ओलंपियाड पे क्लिक करोगे आपको कई वीडियोस मिलेंगे जिनसे आपका ज्ञान बहुत बढ़ेगा, तो वो क्लिक कर सकते हो। और इसी तरीके से बाकी के एग्जाम्स हैं। सपोज आज के लिए मान लेते हैं आपको इंग्लिश मीडियम का कोई टॉपिक पढ़ना है, क्लिक करो। जैसे क्लिक करोगे क्लासेस आएंगी, आप क्लास चूज करोगे, डेफिनेटली सब्जेक्ट देखना है तो, तो आपने सपोज क्लास 10th पे क्लिक किया और आपको क्लास 10th के सारे सब्जेक्ट्स मिलेंगे। अब आपको पढ़ना है, मान लेते हैं इंग्लिश, तो यहाँ तो दिख नहीं रहा, स्क्रॉल करो। जैसे स्क्रॉल करोगे आपको अंग्रेजी भाषा मिल जाएगी, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए ताकि आपको वीडियोस मिल जाए। तो आपने सपोज क्लिक किया First Flight पे, जैसे ही क्लिक करोगे आपको मिलेंगे बहुत सारे चैप्टर्स, उस चैप्टर पे क्लिक करो जिसका वीडियो मिलेगा। सपोज आपने यूनिट 1 पे क्लिक किया, वीडियो प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। सो इस तरीके से बहुत आसान होता है आपके लिए कोई भी कोर्स, कोई भी चीज़ को पढ़ना मैग्नेट ब्रेन से, क्योंकि सब कुछ आपके लिए बहुत अच्छे से अरेंज करके रखा है। आपको मेहनत कुछ नहीं करनी ज़्यादा, क्लिक क्लिक करना है और अपनी पढ़ाई करो, बस अपना समय दो और डिटर्मिनेशन से पढ़ते रहो। क्लियर? ओके।
तो इस तरीके से हम आ चुके हैं आज की वीडियो के अंत में। आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। आई होप आप रेडी हो अब नेक्स्ट चैप्टर के लिए, और उसी के साथ अब हम बहुत जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में। दैट वुड बी आवर अगला टॉपिक। बट तब तक खुद का सबका ध्यान रखो। Thank you so much for watching. Bye.